हेलो बच्चा लोग, कैसे हो आप सब? उम्मीद है आप लोग एकदम मस्त होंगे। सो, मैं हूं तान्या मुंजाल। सो, मेरे प्यारे प्यारे बच्चा लोग, आज हम एक नए चैप्टर की शुरुआत करने वाले हैं और इस चैप्टर का जो नेम है वो है आपका employment एंड अनएम्प्लॉयमेंट चैप्टर। बहुत से बच्चे डिमांड कर रहे थे कि मैम ये वाला चैप्टर कब आएगा, ये वाला चैप्टर कब आएगा, तो लो जी ये वाला चैप्टर भी आ गया है आपके सामने। सो, मेरे बच्चों शुरुआत करते हैं, फटाफट से देख लेते हैं कि आज इस क्लास में, इस चैप्टर में हम कौन कौन से टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हम समझेंगे वर्कर्स क्या होता है। कलर चेंज कर लेते हैं एक बार। चलिए जी, तो आज हम समझेंगे वर्कर्स क्या होता है, employment क्या होता है, अनएम्प्लॉयमेंट क्या है, टाइप्स ऑफ वर्कर्स क्या है, लेबर सप्लाई क्या होता है, लेबर फोर्स क्या होता है, वर्क फोर्स क्या होता है, size of work force in India, कुछ फॉर्मूलेज है वो हम आपके सामने डिस्कस करेंगे। एक एक चीज, हर एक चीज, मतलब हर एक टॉपिक को बड़े अच्छे तरीके से, डिटेल तरीके से पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए जी, नेक्स्ट है why rate of participation of workforce in rural areas more than the urban areas, इस तरीके के कुछ क्वेश्चंस पढ़ेंगे। Why percentage of female workers is still lower in urban areas, इस तरीके के क्वेश्चंस पढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बनता है female of rural areas in workforce is more than the female of female of urban areas in workforce, इस तरीके का क्वेश्चन आएगा आपका, ठीक है। Rural areas contribute more G D P as compare to urban areas, पता नहीं क्या क्या टॉपिक्स है, इतने सारे टॉपिक्स है, हाँ हर एक टॉपिक को अच्छे समझेंगे। डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वर्कफोर्स क्या है, jobless growth, casualisation, informalisation, different types of unemployment, causes of unemployment क्या है, आपकी किताब का हर एक टॉपिक लेंगे हम, ठीक है। उसके बाद गवर्नमेंट एंड एम्प्लॉयमेंट जनरेशन का some recent initiatives taken by the government, make in India क्या है, स्टार्टअप इंडिया क्या है, सारी चीजों को अच्छे से समझेंगे। Make in India, startup India topic important भी है आपके लिए। चलिए जी, सो शुरुआत करें, सो let's begin, करें शुरुआत, आरंभ करें। चलिए जी, सो सबसे पहले बेटा हम समझेंगे वर्कर क्या होता है। Who are the workers? Workers कौन होते हैं? वर्कर्स वो इंसान है जो वर्क कर रहा है, जो काम कर रहा है, यानी जो सर्विस प्रोवाइड कर रहा है, और उसके बदले में वो क्या लेगा, वेजेस वगैरह देगा। वर्कर क्या है, जो सर्विसेज दे रहे हैं, जो प्रोडक्शन में कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, जो जी डी पी में कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, जो अपनी सर्विसेज दे रहे हैं, वो क्या होता है आपका वर्कर। अब वो काम कर रहा है तो उसके बदले में उसको क्या मिलेगी, वेजेस मिलेगी, दिहाड़ी मिलेगी, पता है ना, बस भाई। तो this is worker. तो वर्कर एक ऐसा इंसान, एक ऐसा individual who is engaged in some production activity, जो किसी प्रोडक्शन एक्टिविटी में क्या है, एंगेज्ड है, जो अपनी सर्विसेज दे रहा है, किसी प्रोडक्शन एक्टिविटी में कंट्रीब्यूशन दे रहा है अपना, ठीक है। And contributes to the process of G D P. अगर वो प्रोडक्शन कर रहा है तो इसका मतलब वो है कि वो जी डी पी भी में क्या कर रहा है, कंट्रीब्यूट कर रहा है, सीधी सी बात है।
वर्कर एक ऐसा इंसान जो देश में जो प्रोडक्शन हो रही है उसमें कंट्रीब्यूट कर रहा है और देश की जी डी पी भी कंट्रीब्यूट कर रहा है। सीधी सी बात, क्योंकि जितनी ज्यादा प्रोडक्शन बढ़ती है उतनी ज्यादा देश की जी डी पी बढ़ती है, तो आपको पता ही। चल जी, बाय रेंडरिंग his services, अपनी सर्विसेज देके, तो एक वर्कर वो इंसान है जो सर्विसेज दे रहा है, यानी प्रोडक्शन में कंट्रीब्यूट कर रहा है, जी डी पी में कंट्रीब्यूट कर रहा है, और उसके बदले में उसको क्या मिलती है, वेजेस मिलती है। चलिए जी, नेक्स्ट क्या है, employment. क्या है मेरे बच्चों, employment. employment क्या होता है? What is employment? What is employment? Employment का मतलब होता है बेटा एक ऐसा पर्सन, एक ऐसा इंसान जो क्या है, जो विलिंग है काम करने। अगर मैं यहाँ पे बात करूं, एक ऐसा इंसान, एक ऐसा इंसान जो काम करने के लिए विलिंग है, यानी वो काम करना चाहता है। employment का मतलब है एक ऐसा इंसान जो काम करना चाहता है, उसको काम आता भी है, यानी वो एबल भी है, उसको काम आता भी है और उसको पास काम है भी सही, वो काम कर भी रहा है, तो वो क्या होती है, employment. employment का मतलब क्या है कि एक इंसान जो काम करना चाहता है, उसको काम आता है और उसके पास काम है भी सही, उसको हम क्या कहते हैं, employment कहते हैं। तो employment का मतलब क्या है, एक ऐसी सिचुएशन, एक ऐसी situation when people are willing to work, वो काम करना चाहता है। विलिंग टू वर्क का मतलब वो काम करना चाहता है, इच्छा है उसकी काम करने की। Able to work, able to work का मतलब है उसको काम आता भी है और वो किसी भी वेज रेट पे करने के लिए तैयार है, यानी जो मार्केट में वेज रेट रख रही है उस रेट पे करने के लिए तैयार है। एबल है to work at existing wage rate, जो भी मार्केट में वेज रेट चल रही है उस रेट पे वो करने के लिए तैयार भी है, उसको आता भी है वो काम, ठीक है जी। And are also getting work, and are also getting work, उसके पास काम है भी सही, वो क्या होती है, employment. तो employment का मतलब तीन चीज आपको ध्यान रखनी है, विलिंग टू वर्क यानी काम करना चाहता है, एबल टू वर्क काम आता भी है, एंड are getting work काम है भी सही उसके पास, that is your employment. चलिए नेक्स्ट क्या है बेटा आपका, नेक्स्ट है बेटा आपका अनएम्प्लॉयमेंट। क्या है मेरे बच्चों, अनएम्प्लॉयमेंट। अनएम्प्लॉयमेंट क्या होता है, what is unemployment? Unemployment मतलब बेरोजगार। अनएम्प्लॉयमेंट मतलब बेरोजगार, यानी कि ऐसा इंसान जो काम तो करना चाहता है और उसको काम आता भी है और किसी भी वेज रेट पे काम करने के लिए तैयार है, जो मार्केट में वेज रेट चल रही है उस वेज रेट पे करने के लिए भी तैयार है, बट the problem is उसको काम मिल नहीं रहा, मिल नहीं रहा काम, बेरोजगार है, काम करना चाहता है, काम आता भी है, बट प्रॉब्लम is काम मिल नहीं रहा। वो क्या होता है आपकी अनएम्प्लॉयमेंट। कोरोना के टाइम में कितना हुआ था, लोग काम करना चाहते थे, काम आता भी था और वो ये भी कह रहे थे कि भाई कोई नहीं, थोड़े दो चार पैसे कम दे दियो बट लगा ले नौकरी पे, बट प्रॉब्लम is लोगों को काम मिल नहीं रहा था क्योंकि इंडस्ट्रीज, फैक्ट्रीज, कंपनी सब बंद हो गई थी। कितने लोग थे जो बेरोजगार हो गए थे, निकाल दिए गए थे। जो काम करना चाहते थे उनको काम आता भी है, ऐसा नहीं कि उनको काम करना नहीं आता, आता है काम करना, किसी भी वेज रेट पे करने के लिए तैयार थे, बट the problem is उनको काम मिल नहीं रहा था। वही होता है अनएम्प्लॉयमेंट, बेरोजगारी, यानी it refers to a situation, एक ऐसी situation when people are willing to work, काम करना चाहता है, एबल टू वर्क, काम आता भी है करना, एट एग्जिस्टिंग वेज रेट, जो वेज रेट पे तुम काम दोगे उस वेज रेट पे करने के लिए तैयार भी है, but are not getting work, but काम मिल नहीं रहा है, वो सिचुएशन क्या आती है? अनएम्प्लॉयमेंट, यानी बेरोजगारी। चलिए जी, अब आगे चलते बेटा। अब कुछ टाइप्स ऑफ वर्कर्स का हम अगला टॉपिक पढ़ने वाले हैं कि टाइप्स ऑफ वर्कर्स क्या होते हैं। वर्कर्स के कुछ टाइप्स है। एक होता है बेटा आपका सेल्फ एम्प्लॉयड वर्कर्स और एक होता है बेटा आपका हायर्ड वर्कर्स। एक क्या होता है आपका सेल्फ एम्प्लॉयड वर्कर्स, दूसरा होता है आपका हायर्ड वर्कर्स। हायर्ड वर्कर्स दो प्रकार के होते हैं, एक होता है कैजुअल वर्कर्स और दूसरा क्या होता है रेगुलर वर्कर्स। एक एक करके पढ़ते हैं कि सेल्फ एम्प्लॉयड वर्कर्स कौन से होते हैं, हायर्ड वर्कर्स कौन से होते हैं, कैजुअल वर्कर्स कौन से होते हैं, रेगुलर वर्कर्स कौन से होते हैं, समझते हैं। चलिए जी, तो सबसे पहले समझते हैं self employed workers. Self employed self employed worker समझते हैं सबसे पहले। सेल्फ एम्प्लॉयड वर्कर्स यानी ऐसे वर्कर जो सेल्फ एम्प्लॉयड है, यानी वो अपने खुद के बिजनेस में काम कर रहे हैं। सेल्फ एम्प्लॉयड वर्कर्स का मतलब होता है ऐसे वर्कर्स जो खुद के, सेल्फ मतलब खुद के, खुद के बिजनेस में काम कर रहे हैं। जैसे मान लो मेरी खुद की फैक्ट्री, मैं खुद की फैक्ट्री में काम कर रही हूँ, तो वो मैं क्या हूँ, सेल्फ एम्प्लॉयड है। मेरा खुद का कोई बिजनेस है, मैं खुद के बिजनेस चला रही हूँ, तो मैं क्या हूँ, सेल्फ एम्प्लॉयड हूँ। समझ रहे? फार्मर है, उसका खुद का खेत है, वो अपने खेत में काम कर रहे हैं, तो वो क्या है, सेल्फ एम्प्लॉयड। सेल्फ एम्प्लॉयड का मतलब है जो खुद के बिजनेस में काम कर रहा हो, किसी के अंडर काम नहीं कर रहे हो, किसी और को सर्विस नहीं दे रहे, वो खुद के बिजनेस में काम कर रहे हो, उसको क्या कहते हैं, सेल्फ एम्प्लॉयड वर्कर्स कहते हैं। अब वो किसी और के अंडर तो काम नहीं कर रहे कि उनको सैलरी या वेजेस मिले, खुद के बिजनेस में काम कर रहे तो क्या कमाएंगे, प्रॉफिट कमाएंगे। आप लोगों के माँ बाप भी होंगे, है ना, किसी ना किसी के माँ बाप जरूर होंगे जो जिनका खुद का बिजनेस होगा, बिजनेसमैन है। कोई कन्फेक्शनरी की शॉप होगी तो किसी की स्टेशनरी की शॉप होगी, किसी किस किसी भी चीज की दुकान हो सकती है। तो वो क्या सेल्फ एम्प्लॉयड है, खुद के बिजनेस में काम कर रहे, किसी और के अंडर काम नहीं कर रहे, प्रॉफिट कमा रहे, ठीक है जी। तो वही क्या होता है सेल्फ एम्प्लॉयड वर्कर, यानी कि ऐसे person, a person who is working in his own business और प्रोफेशन, जो अपने खुद के बिजनेस में काम कर रहा है, खुद का प्रोफेशन है। मतलब मेरा मान लो मैं डॉक्टर हूँ तो मेरा खुद का क्लिनिक है, मैं किसी और के अंडर काम नहीं कर रही, मेरा खुद का क्लिनिक है। मैं सी ए हूँ तो मेरा खुद का एक एक फर्म है, मेरी खुद की फर्म है, ठीक है। और लॉयर हूँ तो मेरी खुद की है, मैं खुद का काम कर रही हूँ, मैं किसी और के अंडर काम नहीं कर रही। तो अगर प्रोफेशन भी ले लो, मैं टीचर हूँ मान लो, तो मेरा खुद का इंस्टीट्यूट है, मेरा खुद मैं मेरा खुद का इंस्टीट्यूट है, मैं जहाँ पे काम कर रही हूँ, ठीक है जी। तो ये क्या होते हैं सेल्फ एम्प्लॉयड वर्कर, यानी आप खुद के बिजनेस या खुद के प्रोफेशन में काम कर रहे हो, आप किसी और के अंडर काम नहीं कर रहे हो, ठीक है जी। वो क्या कमाते हैं, क्या कमाते हैं बेटा, प्रॉफिट कमाते हैं। क्या कमाते हैं मेरे बच्चों, प्रॉफिट कमाते हैं। एग्जाम्पल, एक फार्मर है जो खुद के फार्म में काम कर रहा है तो सेल्फ एम्प्लॉयड है। दूसरा एक एंटरप्रेन्योर, एंटरप्रेन्योर का मतलब एक बिजनेसमैन, वो खुद की फैक्ट्री में काम कर रहा है तो वो भी क्या है, सेल्फ एम्प्लॉयड है। चलिए नेक्स्ट क्या है बेटा, हायर्ड वर्कर्स। क्या है? Hired workers. Hired workers वो वर्कर्स होते हैं जो किसी के अंडर काम कर रहे हैं या किसी को सर्विसेज दे रहे हो। इसके बदले में वो क्या कमाएंगे, वेजेस कमाएंगे या सैलरी वगैरह कमाएंगे। हायर्ड, हायर्ड का मतलब है उनको हायर किया गया, यानी वो किसी को सर्विसेज दे रहे या किसी के अंडर काम कर रहे, ठीक है। कोई भी कंपनियां उठा लो, सबको हायर करती है ना, कंपनियां हायर करती है, ठीक है। अब let's say मैं अपना एग्जांपल देती हूँ, मान लो मेरा खुद का इंस्टीट्यूट है, मैं खुद के इंस्टीट्यूट में पढ़ा रही हूँ, तो मैं क्या हूँ, सेल्फ एम्प्लॉयड। दूसरा, मैं पढ़ा रही हूँ फिजिक्स वाला में, तो फिजिक्स वाला ने मुझे हायर किया, राइट, कॉमर्स वाला ने मतलब फिजिक्स वाला ने, अलग सर ने मुझे हायर किया, एग्जांपल ले रही हूँ मैं, ठीक है जी। तो मैं क्या हूँ, हायर्ड वर्कर हूँ, इसके बदले में मुझे क्या मिल रही है, सैलरी मिलेगी। सेल्फ एम्प्लॉयड है, मेरा खुद का बिजनेस, तो वहां मैं क्या कमाऊंगी, प्रॉफिट कमाऊंगी। क्लियर हुआ? तो वही है। सो हायर्ड वर्कर्स वो वर्कर्स होते हैं who work for other, जो दूसरों के लिए काम करते हैं, and provide his services to other, जो दूसरों को सर्विसेज वगैरह प्रोवाइड करते हैं, किसी और के अंडर काम करते हैं, किसी और के लिए काम करते हैं, ठीक है। एंड इन रिटर्न उनको क्या मिलता है, वेजेस मिलते हैं या फिर सैलरी मिलती है एज अ रिवॉर्ड। एग्जाम्पल जैसे देख लो, एक टीचर है, वो स्कूल के लिए वर्क कर रहा है, ठीक है, सेल्फ एम्प्लॉयड नहीं है, ठीक है, समझ रहे हो, खुद का इंस्टीट्यूट नहीं है, स्कूल उसका खुद का नहीं है, वो स्कूल के लिए काम कर रहा है, तो स्कूल ने उसको हायर किया, ठीक है, तो वो स्कूल को सर्विसेज दे रहा है, ठीक है, एम आई क्लियर? तो उसके बदले में उसको सैलरी मिलेगी। और भी आप एग्जाम्पल ले सकते हो यहाँ पे, जितने भी आपके दिमाग में एग्जाम्पल है आप कुछ भी लिख सकते हो। चलिए नेक्स्ट क्या बेटा आपका, अब हमने ये बात करी, हमने ये बात करी टाइप्स ऑफ वर्कर्स दो प्रकार के होते हैं, एक होता है सेल्फ एम्प्लॉयड और एक होता है आपका हायर्ड वर्कर्स। दोनों बात कर ले, सेल्फ एम्प्लॉयड मतलब जो खुद के बिजनेस में काम कर रहे हैं, हायर्ड मतलब जो किसी के अंडर काम कर रहे हैं, यानी किसी और को सर्विसेज दे रहे हैं, किसी और के लिए, किसी और के लिए काम कर रहे हैं, वर्क फॉर अदर्स। अब हायर्ड वर्कर्स बेटा आपके दो प्रकार के होते हैं, एक होता है कैजुअल वर्कर्स और दूसरा होता है रेगुलर वर्कर्स। एक होता है कैजुअल वर्कर, दूसरा क्या होता है रेगुलर वर्कर। तो सबसे पहले हम कैजुअल वर्कर्स पे समझते हैं, फिर हम रेगुलर पे चलते हैं। तो कैजुअल वर्कर्स कौन से होते हैं? कैजुअल वर्कर्स, तो कैजुअल वर्कर्स वो वर्कर्स होते हैं जिनकी कोई परमानेंट टाइप ऑफ जॉब नहीं होती। ये वर्कर्स बहुत ज्यादा पढ़े लिखे नहीं होते, मजदूर मिस्त्री लोग ये होगी, डेली वेजेस है, आज काम है तो आज तन आज दिहाड़ी मिल रही है, कल को काम नहीं है तो कोई दिहाड़ी नहीं है, ठीक है, डेली वेजेस है, इरेगुलर पेमेंट्स होती है, इनको कोई सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट्स नहीं मिलते, कोई पी एफ में या कोई भी पेंशन वगैरह, उनको ये सारी फैसिलिटीज नहीं मिलती। तो एक एक करके समझते हैं। तो कैजुअली हायर्ड वर्कर या कैजुअल वर्कर्स कौन से होते हैं? <coughs> सॉरी <coughs> कैजुअल वर्कर्स वो वर्कर्स होते हैं जो डेली वेजेस होते हैं। डेली वेजेस मतलब आज काम है तो वो, आपने देखा होगा मिस्त्री मजदूर लोग क्या है, आज काम है तो वो आज उनकी दिहाड़ी होती है, हर दिन की दिहाड़ी होती है उनको। आज काम है तो उनको दिहाड़ी मिली, कल काम नहीं है, कल छुट्टी पे थे तो उनकी कोई दिहाड़ी नहीं, तो वो डेली वेजर्स होते हैं, कोई रेगुलर इनकम नहीं है उनकी। अनस्किल्ड वर्कर्स होते हैं generally, not hired by their employer on regular basis. Regular basis पे उनको हायर नहीं किया जाता। एक बात बताओ, आपका घर बन रहा है, आपने मिस्त्री को बुलाया, तो क्या आप पूरे साल हमेशा उसको मिस्त्री को अपने घर ही वाड़े रखोगे, मतलब घर में रखोगे? नहीं, काम खत्म, चलो भैया अपने रास्ते, सीधी सी बात है। मान लो आपने आ, एक बेड बनवाना था, कारपेंटर को बुलाया, कुछ भी ले लो, तो बेड बना, चलो भाई अपने रास्ते, सीधी सी बात है। घर बन गया, चलो अपने रास्ते, जो भी ले लो। तो ये आप रेगुलर बेसिस पे इनको हायर नहीं करते। तो वही आज काम है तो पैसा है, कल काम नहीं है तो कोई पैसा नहीं है, ठीक है। वही not hired by the employer, जो भी मालिक है उसको रेगुलर बेसिस पे हायर नहीं करता। They are not given social security benefits like P F, gratuity, pension, उनको ये सब नहीं मिलता। पी एफ मिलना, प्रोविडेंट फंड, कोई ग्रेचुटी देना या कोई पेंशन वगैरह देना, वो सब नहीं मिलता उनको, ठीक है। समझ रहे हो, समझ गए ना? चल जी नेक्स्ट, कोई पेड लीव नहीं है। पेड लीव का मतलब क्या है? नो पेड लीव का मतलब है कि आज मान लो मजदूर आया नहीं छुट्टी पे, तो उसकी तनख्वाह नहीं मिलेगी उसको, उसको कोई दिहाड़ी नहीं मिलेगी उस दिन। जिस दिन आएगा उसी की दिहाड़ी मिलती है, जिस दिन नहीं आएगा तो उस दिन की दिहाड़ी नहीं। तो नो पेड लीव यानी छुट्टी लेने पर भी उसको पे नहीं किया जाता। समझ गए क्या कहना चाह रही हूँ? कंपनियों में तो ये होता है ना, या कोई भी ले लो कि आप दो छुट्टी लेते हो तो आपकी सैलरी नहीं कटती, होता है ना, दो छुट्टी लेने पर सैलरी नहीं कटती। लेकिन वहां पे क्या है कि ये जो मिस्त्री मजदूर लोग हैं कि अगर आज नहीं आए तो उसकी कोई तनख्वाह नहीं मिलेगी उनको, कोई दिहाड़ी नहीं मिलेगी उनको। तो no paid leave, no paid leave मतलब लीव लेने पर उनको कुछ भी पे नहीं किया जाता, कोई ट्रेनिंग वगैरह उनको नहीं दी जाती। तो ये क्या होते हैं, कैजुअली हायर्ड वर्कर्स होते हैं, ठीक है। अनस्किल्ड वर्कर्स है, कोई रेगुलर उनकी जॉब नहीं है, कोई जॉब सिक्योरिटी नहीं है, रेगुलर बेसिस पर उनको हायर नहीं किया जाता, काम हो गया उनको निकाल दिया जाता है, कोई सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट जैसे कि पी एफ, ग्रेचुटी, पेंशन वगैरह नहीं दी जाती उन्हें। चलिए जी नेक्स्ट क्या है बेटा, रेगुलर वर्कर्स कौन से होते हैं? रेगुलर वर्कर्स ऐसे workers, these are the permanent payroll of their employers, यानी एक तरह से इनकी परमानेंट टाइप ऑफ जॉब होती है। ये क्या होते हैं, रेगुलर वर्कर्स होते हैं जिनकी थोड़ी परमानेंट जॉब होती है, ठीक है। ये जनरली स्किल्ड होते हैं, वो अनस्किल्ड होते हैं, जनरली क्या होते हैं, स्किल्ड होते हैं, पढ़े लिखे होते हैं, और उनको सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट्स जैसे कि पेंशन, पी एफ, ग्रेचुटी वगैरह मिलती है। बच्चों के दिमाग में आएगा कि मैम ग्रेचुटी क्या है। ग्रेचुटी का मतलब क्या होता है बेटा, अगर एक एम्प्लॉय अगर एक एम्प्लॉय अपनी कंपनी को कंपनी के लिए वफादार है, मान लो एक एम्प्लॉय जो कंपनी में पांच साल तक टिका रहा, कंपनी के लिए वफादार है, बारी बारी स्विच नहीं कर रहा, कंपनी के लिए वफादार है, अच्छे से काम कर रहा है, तो उस टाइम पे जो कंपनी वाली होती है, यानी जो एम्प्लॉयर है, यानी जो कंपनी का मालिक है, उसको ग्रेचुटी देते हैं, कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट देते हैं, ठीक है, कुछ एक्स्ट्रा पैसे वगैरह देते हैं कि आप कंपनी के लिए वफादार रहे हो, पाँच साल से हमारी कंपनी के लिए काम कर रहे हो, पाँच साल से हमारी कंपनी को सर्विसेज वगैरह दे रहे हो, तो इसके बदले में उनको रिवॉर्ड मिलता है, तो उसको हम कहते हैं ग्रेचुटी वगैरह। चलिए जी, तो एम आई क्लियर?
Am I clear? यहाँ पे पेड लीव भी होती है, यहाँ पे पेड लीव का होता है, यहाँ पे पेड लीव नहीं होता। अगर यहाँ पे छुट्टी लेते हैं तो उनको पे किया जाता है, दो दिन की छुट्टी अगर लेते हैं वो तो उनको पे किया जाता है। उससे ज्यादा कोई भी छुट्टी जहाँ पे भी ले गए वो तो सैलरी कटेगी, तनख्वाहें कटेगी। चलिए नेक्स्ट है बेटा आपका बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, टॉपिक है आपका लेबर सप्लाई क्या होती है, लेबर फोर्स क्या होती है एंड वर्क फोर्स क्या होती है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पेपर में ये क्वेश्चन आ जाता है, what is the difference between labour supply and labour force. Labour supply और लेबर फोर्स के बीच में डिफरेंस क्या है, या क्वेश्चन आ जाता है how labour supply is different from labour force. तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लेबर फोर्स और वर्क फोर्स के बीच में भी आ जाता है क्वेश्चन कि लेबर फोर्स क्या होता है, वर्क वर्क फोर्स क्या होता है। एक एक नंबर की कई बार डेफिनेशन भी आ जाती है, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फॉर एग्जाम। ठीक है, चले आगे। चलिए जी, तो बड़े ध्यान से समझना, लेबर सप्लाई क्या होता है, ठीक है, यहाँ लेबर है, एस नहीं है। एक लेबर सप्लाई क्या होता है, लेबर फोर्स क्या होता है। लेबर सप्लाई जो है वो दो चीजों पे रिलेटेड है, दो फैक्टर्स पे रिलेटेड है। वो कौन से दो चीजें हैं जिसपे वो रिलेट करती है? पहला है वो रिलेटेड है वेज रेट पे। क्या होता है वेज रेट, मतलब कितनी दिहाड़ी मिलेगी उस पर डिपेंड है, समझाऊंगी, टेंशन मत लो। दूसरा रिलेटेड है man days of work, man days of work जिसको मैं वर्किंग आवर्स भी बोल देती हूँ, वर्किंग आवर्स बोल देती हूँ उसको मैं। पेपर में आप वर्किंग आवर्स मत लिख के आना, लिख के मैन डेज ऑफ वर्क ही आना, पर मैं समझाती हूँ क्या है। चलो मान लो बेटा आपका घर बन रहा है, ठीक है, let's say आपका एक घर बन रहा है, ठीक है जी। अब घर बना रहे हैं तो लेबर की रिक्वायरमेंट है, मिस्त्री मजदूर चाहिए ना, लेबर चाहिए जो काम करेंगे, ठीक है। तो आपने मान लो मिस्त्री को बुलाया, ठीक है, तो आपके घर में वो मिस्त्री काम करने कब आएगा, वो दो चीजें सबसे पहले पूछेगा कि भाई मेरी दिहाड़ी कितनी दोगे तुम, मेरी वेज रेट कितनी है, वेज रेट मतलब मेरी दिहाड़ी कितनी है। मैंने कहा कि भाई मैं आपको एक दिन के आठ सौ रुपये दे दूंगी, तो उसको उसको सही लगा रेट, तो उसने फिक्स कर दिया कि ठीक है एक दिन का आठ सौ रुपये, ठीक है ठीक है। पहला किस पे डिपेंड होगा, वेज रेट पे, कि उसको दिहाड़ी कितनी देंगे उसके हिसाब से वो आएगा। अगर उसको दिहाड़ी कम लगेगी तो वो काम नहीं करेगा, उसको दिहाड़ी सही लगेगी तो वो काम करेगा। लेबर की सप्लाई कब होगी, लेबर कब काम करने आएगा आपके घर, लेबर की सप्लाई कब होगी, तो पहला कौन सा फैक्टर है, कौन सा फैक्टर है, वेज रेट पे रिलेटेड है कि उसको कितनी वेज देंगे, उसको कितनी दिहाड़ी देंगे। दूसरा किस पे डिपेंड है, man days of work. Man days of work का मतलब क्या है कि एक आदमी, एक लेबर एक दिन में कितने घंटे काम कर रहा है, यानी कितने वर्किंग आवर्स है उसके। मान लो बेटा मैंने बोला कि मैं आठ सौ रुपए दूंगी आपको आठ घंटे के, एट आवर्स के, बिल्कुल सही आवर्स है, आठ घंटे तो काम लेंगे हम उनसे, तो उसके हिसाब से बिल्कुल सही है। उसने कहा कि ठीक है मुझे दिहाड़ी भी सही लगी, वेज रेट भी आप सही दे रहे हो, और मैन डेज ऑफ वर्क भी उसके उसके अकॉर्डिंग था कि एक तरह से वर्किंग आवर्स भी उसको सही लगे कि आठ घंटे के हिसाब से मुझे आठ सौ रुपये मिल रहे हैं, सही है। तो वो लेबर की सप्लाई हो जाएगी, यानी लेबर उस टाइम पे आपके घर में काम करने आएगी, ठीक है जी। लेकिन भाई दूसरी तरफ अगर मैं बोलूँ, अब आप खुद सोचो, दूसरी तरफ मैं ये बोलती हूँ कि ठीक है मैं तुझे आठ सौ रुपये दूंगी, लेकिन मैं आठ सौ रुपये तेरे को पंद्रह घंटे काम करने के लिए दूंगी, यानी आपको एक दिन में मेरे घर में पंद्रह घंटे काम करने होंगे। तो वो कहेगी ना जी ना, हमसे ना होता पंद्रह घंटे, आठ घंटे के आठ सौ रुपए, इसके बाद आप जितना ज्यादा काम कराओगे हम उससे ज्यादा पैसे चार्ज करते जाएंगे आपसे, ठीक है। ये होता है अपने घर में, अपने घर वाले से पूछो, कि इतने घंटे के इतने ही पैसे लेते हैं। उसके बाद अगर हम उनसे उनसे थोड़ा ओवर टाइम काम कराते हैं तो ओवर टाइम के वो अलग पैसे लेते हैं, समझ रहे हो। तो एक लेबर वो उसको आठ घंटे ठीक लगे, लेकिन वो कह रहे कि पंद्रह घंटे के आठ सौ रुपए, ना जी ना, हम आपके घर में काम नहीं करेंगे। तो वही एक लेबर की कब सप्लाई होती है, किस पे डिपेंड है, वेज रेट पे कि आप उसको कितनी दिहाड़ी दे रहे हो। दूसरा मैन डेज ऑफ वर्क, मतलब एक दिन में आप उससे कितने घंटे काम करा रहे हो, इन दो फैक्टर्स पे डिपेंड है, तो ही एक लेबर काम करने आती है अगर उसको सही लग रही है। दूसरा एग्जांपल लेती हूँ मैंने, मैन डेज ऑफ वर्क तो उसके अकॉर्डिंग थे, मान लो मैंने उसको बोला मैं आठ घंटे काम कराऊंगी लेकिन मैं तुझे जो तनख्वाह है वो सिर्फ चार सौ रुपए दूंगी। वो कहेगा वो कहेगा अरे भाई आपके घर नहीं काम करते, आप तो बहुत कम दे रहे हो यार, आप तो बहुत कम दिहाड़ी दे रहे हो, सामने वाला घर है उनका घर बन रहा है, वो मुझे आठ सौ रुपये दे रहे हैं, मैं वहां जाके काम कर लूंगा, आपके घर काम नहीं करूंगा। तो एक्चुअल में लेबर कब काम करने आता है वो दो चीजों पे डिपेंड है, आप उसको कितनी वेज रेट दे रहे हो यानी कितनी दिहाड़ी दे रहे हो, दूसरा कितने घंटों के लिए आप उससे काम करा रहे हो, ये दो चीजों पे डिपेंड है। उसी को हम कहते हैं लेबर की सप्लाई कब होगी, लेबर कब काम करेगी, लेबर सप्लाई दो चीजों पे डिपेंड है। किस किस पे डिपेंड है, पहला वेज रेट यानी कितनी दिहाड़ी दे रहे हैं, दूसरा मैन डेज ऑफ वर्क यानी उससे एक दिन में कितने घंटे हम काम करवा रहे हैं। ठीक है जी। दूसरा बेटा लेबर फोर्स क्या होता है, ध्यान समझिए। दूसरा क्या है बेटा आपका लेबर फोर्स क्या होता है। लेबर फोर्स का मतलब क्या है, बड़े ध्यान से, लेबर सप्लाई समझ आ गया, दो चीजों पे डिपेंड है। फटाफट से बताओ कौन सी दो चीजें, वेज रेट, दूसरा man days of work. Clear है? पेपर में मैन डेज ऑफ वर्क ही लिखना, लेकिन आसान भाषा में मैंने आपको क्या बता दिया, एक तरह से वर्किंग आवर्स होते हैं। चलिए जी, दूसरा क्या बेटा आपका लेबर फोर्स। लेबर फोर्स का मतलब क्या है, बट ध्यान से समझना। लेबर फोर्स में एक तरह से वाइडर टर्म है। लेबर फोर्स में पता क्या आता है, ऐसे लोग जो काम कर रहे हैं यानी एम्प्लॉयड है, ठीक है, ऐसे लोग जो काम कर नहीं रहे, काम करना चाहते हैं यानी अनएम्प्लॉयड है, काम नहीं कर रहे, काम करना चाहते हैं, not working but willing to do work यानी अनएम्प्लॉयड। लेबर फोर्स में दोनों आते हैं आपके। लेबर फोर्स में कौन कौन आते हैं, ऐसी लेबर जो काम कर रही है, दूसरा ऐसे लोग, ऐसे पर्सन्स जो काम कर नहीं रहे, काम करना चाहते हैं यानी अनएम्प्लॉयड, यानी एम्प्लॉयड प्लस अनएम्प्लॉयड दोनों को हम क्या बोलते हैं, लेबर फोर्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं, लेबर फोर्स। बहुत अलग है। लेबर सप्लाई मतलब लेबर की कब सप्लाई होगी वो दो फैक्टर्स पे डिपेंड है। लेबर फोर्स का मतलब अलग है। लेबर फोर्स का मतलब क्या है, एम्प्लॉयड प्लस अनएम्प्लॉयड दोनों को हम लेते हैं, उसी को हम कहते हैं लेबर फोर्स, यानी ऐसे लोग जो काम कर रहे हैं, दूसरा ऐसे लोग जो काम नहीं कर रहे but they are willing to do work. Clear है, यानी अनएम्प्लॉयड, दोनों को लेते हैं, दोनों को लेते हैं हम इसमें। ये क्या होती है आपकी लेबर फोर्स। तो लेबर फोर्स में क्या होता है, it refers to the it refers to the number of person, ऐसे पर्सन्स जो एक्चुअली में काम कर रहे हैं, एक्चुअली में वर्किंग है यानी एम्प्लॉयड है। दूसरा विलिंग टू वर्क, एम्प्लॉयड नहीं है बट काम करना चाहते हैं यानी अनएम्प्लॉयड, दोनों लेते हैं हम इसमें, दोनों लेते हैं, ऐसे लोग जो काम ऐसे लोग जो काम कर रहे हैं यानी एम्प्लॉयड, ऐसे लोग जो काम नहीं कर रहे but they are willing to do work यानी अनएम्प्लॉयड, दोनों को लेते हैं हम इसमें। ये क्या होती है आपकी लेबर फोर्स, और ये वेज रेट पे डिपेंड नहीं है, जो भी दिहाड़ी ये वेज रेट पे डिपेंड नहीं होती, ये वेज रेट पे डिपेंड होती है, ये बेटा वेज रेट पे डिपेंड नहीं होती। और जो लोग काम नहीं कर रहे वो तो ऐसे होते हैं कि किसी भी वेज रेट पे तुम मुझे लगा लो, बस मुझे काम दे दो, ठीक है। तो ये वेज रेट पे डिपेंड नहीं है। क्लियर है इतना? लेबर फोर्स क्लियर हो गया। अब लेबर फोर्स और वर्क फोर्स क्या है, बड़े ध्यान से समझना। लेबर फोर्स क्लियर हो गया, लेबर फोर्स में दोनों आते हैं, ऐसे एम्प्लॉयड और अनएम्प्लॉयड दोनों आते हैं, जो काम कर रहे हैं और जो काम करना चाहते हैं दोनों आते हैं। वर्क फोर्स क्या होती है? वर्क फोर्स में वो लोग आते हैं, वो पर्सन आते हैं जो एक्चुअल में वर्किंग है, जो एक्चुअल में वर्किंग है, एक्चुअल में वर्किंग मतलब जो एक्चुअल में एम्प्लॉयड लोग हैं, एम्प्लॉयड लोग आते हैं। वर्क फोर्स में सिर्फ वो लोग आते हैं जो एक्चुअल में वर्किंग है, वो लोग नहीं आते जो काम करना चाहते हैं, यानी अनएम्प्लॉयड लोग नहीं आते, ठीक है। वर्क फोर्स में सिर्फ वो लोग आते हैं जो क्या है, जो क्या है एक्चुअल में वर्किंग है, जो एक्चुअल में एम्प्लॉयड है, एम्प्लॉयड पर्सन आते हैं। चलिए जी, so it refers to number of person, ऐसे person who are actually working, जो काम कर रहे हैं, not who are willing to work. सिर्फ वो लोग आते हैं जो एक्चुअल में काम कर रहे हैं, यानी एम्प्लॉयड लोग आते हैं, अनएम्प्लॉयड लोग नहीं आते जो काम नहीं कर रहे बट काम करना चाहते हैं। तो याद रखना, लेबर फोर्स में दोनों आते हैं, एम्प्लॉयड और अनएम्प्लॉयड। वर्क फोर्स में सिर्फ एम्प्लॉयड लोग आते हैं, यानी ऐसे लोग जो एक्चुअल में वर्किंग है। वर्क फोर्स मतलब जो एक्चुअल में वर्किंग, वो लोग नहीं आते जो वर्किंग नहीं है, जो काम करना चाहते हैं, अनएम्प्लॉयड लोग नहीं आते, ठीक है। चलिए जी, तो ये कुछ डेफिनेशन थी। अब इसके बाद बस फॉर्मुलेज, अब आप खुद ही फॉर्मुलेज बना लोगे, आपको कुछ याद नहीं करना, कुछ रट्टा नहीं मारना, खुद से फॉर्मुलेज बनाते हैं। चलिए जी, तो सबसे पहले फॉर्मूला बनाते हैं वर्क फोर्स। वर्क फोर्स का मतलब क्या होता है? जो एक्चुअल में वर्किंग है, यानी एक्चुअल में क्या है, एम्प्लॉयड है। तो कैसे आएगा, कैसे बनाओगे फॉर्मूला? तो टोटल में यानी लेबर फोर्स, देखो सीधी बात है, वर्क फोर्स मतलब जो एक्चुअल में वर्किंग है यानी एम्प्लॉयड। तो टोटल में लेबर फोर्स में दोनों आते हैं, जो वर्किंग है और जो नहीं वर्किंग है, दोनों आते हैं ना इसमें। तो जो एक्चुअल में वर्किंग है और दूसरा जो काम नहीं कर रहे बट विलिंग है, एम्प्लॉयड और अनएम्प्लॉयड दोनों लोग आते हैं। अगर मैं दोनों में से दोनों में से अनएम्प्लॉयड लोग हटा दूं, यानी ऐसे लोग जो काम करना चाहते हैं बट नहीं है उनके पास, तो मेरे पास क्या आ जाएंगे, वर्कफोर्स आ जाएगी। यानी ऐसे लोग जो काम कर रहे हैं, तो मुझे वर्कफोर्स का फॉर्मूला निकालना है, यानी ऐसे लोग जो एम्प्लॉयड है, तो लेबर फोर्स, लेबर फोर्स यानी जिसमें दोनों आते हैं, एम्प्लॉयड प्लस अनएम्प्लॉयड दोनों आते हैं, जो एक्चुअल में वर्किंग है, जो वर्किंग नहीं है बट काम करना चाहते हैं, उसमें से वो लोग हटा दूं जो अनएम्प्लॉयड है। Number of person who are not working, जो काम नहीं कर रहे but are willing to work, यानी अनएम्प्लॉयड लोगों को हटा दूं, तो मेरे पास क्या आ जाएगा, एम्प्लॉयड लोग आ जाएगा। सिंपल है, फॉर्मूला हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है बेटा नंबर ऑफ अनएम्प्लॉयड पर्सन। ये फॉर्मूला कैसे बनेगा, तो आप खुद सोचो, अनएम्प्लॉयड अनएम्प्लॉयड पर्सन निकालना आपको। अगर मैं टोटल में से वो लोग हटा दूं जो एम्प्लॉयड है, तो बचा हुआ क्या हो गया, अनएम्प्लॉयड हो गया। टोटल में से यानी लेबर फोर्स में से वो लोग हटा दूं जो एक्चुअल में वर्किंग है, यानी जो एक्चुअल में एम्प्लॉयड है, तो मेरे पास क्या आ जाएगा, अनएम्प्लॉयड पर्सन आ जाएगा। क्लियर है? फॉर्मूला कुछ भी नहीं है, दिमाग लगाओ, खुद बना सकते हो फॉर्मूले अगर मतलब पता है।
चलिए नेक्स्ट है बेटा आपको रेट ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट निकालना है। रेट ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट निकालने का मतलब क्या है, पहले यहाँ पे नंबर ऑफ अनएम्प्लॉयड निकाल रहे थे। रेट ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट का मतलब है कि रेट का मतलब होता है कि परसेंटेज की फॉर्म में निकालो अनएम्प्लॉयमेंट, कि देश में कितने लोग बेरोजगार है। तो कैसे निकालेंगे, नंबर ऑफ पर्सन जो क्या है अनएम्प्लॉयड है, ये वाला नंबर ऑफ पर्सन जो अनएम्प्लॉयमेंट डिवाइडेड बाय में लेबर फोर्स, जिसमें दोनों आ गई, वर्किंग प्लस नॉन वर्किंग, जिसमें एम्प्लॉयड प्लस अनएम्प्लॉयड दोनों आ गए, ठीक है। ऐसे लोग जो बेरोजगार है डिवाइडेड बाय में टोटल, यानी एम्प्लॉयड प्लस अनएम्प्लॉयड दोनों, यानी लेबर फोर्स, इनटू में हंड्रेड क्यों किया, क्योंकि हम रेट निकाल रहे हैं परसेंटेज की फॉर्म में निकाल रहे हैं, तो ये आपका फॉर्मूला हो गया, हो जाएगा। चल जी नेक्स्ट क्या बेटा, rate of participation. Rate of participation का मतलब है कितने लोग वर्किंग है, पार्टिसिपेट कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, कितने लोग वर्किंग है वो निकालना। रेट ऑफ पार्टिसिपेशन मतलब कितने लोग वर्किंग है, कितने लोग एम्प्लॉयड है, कितने लोग काम कर रहे हैं। तो वर्कफोर्स आएगा, टोटल वर्कफोर्स, वर्कफोर्स मतलब जो एक्चुअल में काम कर रहे हैं, जो एक्चुअल में क्या है वर्किंग है, जो एम्प्लॉयड है तो वो ले ले, डिवाइडेड बाय में टोटल पॉपुलेशन, हमारे देश की जनसंख्या कितनी है, रेट है, रेट है तो इनटू में क्या आ जाएगा, हंड्रेड आ जाएगा। क्लियर है इतना? तो टोटल वर्कफोर्स यानी कितने लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं, कितने लोग काम कर रहे हैं, डिवाइडेड बाय में जितनी देश की जनसंख्या है इनटू में हंड्रेड, क्योंकि रेट है तो इनटू में हंड्रेड। तो बेटा ये कुछ फॉर्मुलेज है, याद कर लेना, इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी, एम सी क्यू में भी आ जाते हैं क्वेश्चन, ठीक है, तो अच्छे से कर लेना। चलिए जी अब अगला जो टॉपिक है वो क्या है, क्या है, size of workforce in India. Size of workforce, workforce का मतलब क्या है, कितने लोग एम्प्लॉयड है हमारे देश में, यानी कितने लोग एक्चुअल में वर्किंग है, एक्चुअल वर्किंग कितनी है हमारे देश में, कितने लोग वर्किंग है, कितने लोग एम्प्लॉयड है, कितने लोग वर्किंग है। Size of workforce in India का मतलब है हमारे भारत में, हमारे भारत में कितने लोग हैं जो काम कर रहे हैं यानी एम्प्लॉयड है, वो हमें बताना। तो अगर आपको पता है हमारे देश में जनसंख्या कितनी है, कितनी जनसंख्या है, एक सौ बयालीस करोड़ के आसपास हमारे देश में पॉपुलेशन है, मानते हो एक सौ चालीस से ऊपर है, एक सौ बयालीस के आसपास अगर आप देखोगे तो हमारे देश में पॉपुलेशन है एक सौ बयालीस करोड़, एक सौ बयालीस मतलब एक सौ बयालीस नहीं मतलब एक सौ बयालीस करोड़ हमारे देश में पॉपुलेशन है, जनसंख्या है। उसमें से एक्चुअल वर्किंग कितनी है, तो अगर मैं एक्चुअल वर्किंग बताऊं, India has a workforce of nearly four seventy one crore, लगभग सैंतालीस पॉइंट एक करोड़ जो पर्सन है हमारे देश के, सिर्फ इतने लोग ही क्या है एम्प्लॉयड है। एक सौ बयालीस करोड़ के आसपास हमारे देश में पॉपुलेशन है, उसमें से सिर्फ लगभग सैंतालीस करोड़ लोग जो है काम धंधे, बाकी के लोग बेरोजगार बैठे। देख रहे हो कितनी ज्यादा हमारे देश में अनएम्प्लॉयमेंट, सिर्फ सैंतालीस, सैंतालीस पॉइंट एक यानी लगभग सैंतालीस ही हो गया, लगभग सैंतालीस करोड़ लोग जो है काम धंधे यानी एम्प्लॉयड कर रहे हैं और बाकी लोग क्या है बेरोजगार। चलिए अब आगे क्या है, जो यहाँ से आपके कुछ क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है जी, जो हम बात करेंगे। एक बार डेटा देख लो, फिर इस डेटा के हिसाब से कुछ क्वेश्चंस आते हैं आपके पास। चलिए पहला डेटा ये है कि हमारे देश में जितनी भी पॉपुलेशन काम कर रही है, यानी टोटल वर्कफोर्स मतलब लगभग सैंतालीस पॉइंट एक करोड़, यही हुआ ना टोटल वर्कफोर्स मतलब जितने लोग एक्चुअल में काम कर रहे हैं हमारे देश में, उसमें से जो मेल है वो सतहत्तर परसेंट काम कर रहे हैं और फीमेल जो है तेईस परसेंट काम कर रहे हैं। तो यहाँ से हम देख पा रहे हैं कि हमारे देश में जो मेल है ठीक है, वो ज्यादा वर्किंग है एज कंपेयर टू फीमेल्स, पहली चीज। दूसरी चीज, अगर मैं यहाँ पे चलूं, जितने भी हमारे देश में लोग काम कर रहे हैं यानी एम्प्लॉयड है, उसमें से पचहत्तर परसेंट जो लोग हैं वो गांवों में से काम कर रहे हैं और पच्चीस परसेंट जो लोग हैं शहरों में से काम कर रहे हैं। तो अगर मैं यहाँ देख पा रही हूँ गांवों के लोग ज्यादा वर्किंग है एज कंपेयर टू शहरों के लोग। ये क्यों है ऐसी सिचुएशन जो हम आगे बात करेंगे, ठीक है। तीसरी, टोटल फीमेल वर्कफोर्स, यानी हमारे देश में जितनी भी औरतें काम कर रही है, कितनी औरतें काम कर रही है, लगभग तेईस परसेंट, मतलब जो औरतें, जितनी भी औरतें काम कर रही है हमारे देश में, ठीक है, वो औरतें, जितनी भी औरतें काम कर रही है उसका पच्चीस परसेंट जो है वो गांवों से औरतें ज्यादा काम कर रही है और शहरों से बीस परसेंट। तो हम देख पा रहे हैं गांवों की औरतें ज्यादा वर्किंग है एज कंपेयर टू शहरों की औरतें, ये डेटा है, ठीक है। अब बात ही करते हैं कि कुछ क्वेश्चन अराइज होते हैं। क्वेश्चन क्या अराइज होते हैं? पहला, why rate of participation in workforce in rural area is more than the urban area। पहला क्वेश्चन क्या राइज होता है कि क्यों गांवों में जो लोग हैं वो ज्यादा वर्किंग है, वर्कफोर्स मतलब जो एक्चुअल में एम्प्लॉयड है, गांवों के लोग ज्यादा एम्प्लॉयड है एज कंपेयर टू अर्बन के लोग, गांवों के लोग ज्यादा एम्प्लॉयड है, ज्यादा एम्प्लॉयड है एज कंपेयर टू अर्बन के लोग। तो हमने बात करी ना कि गांवों के लोग ज्यादा एम्प्लॉयड है एज कंपेयर टू अर्बन के लोग, तो क्या कारण है कि गांवों में लोग ज्यादा एम्प्लॉयड है? तो कुछ रीजंस है जो मैं आपके सामने लाई हूँ, बहुत बढ़िया नोट्स है यार, बना लेना, I request everybody please बना लेना, ठीक है। चलिए, तो क्यों गांवों के लोग ज्यादा एम्प्लॉयड है एज कंपेयर टू शहरों के लोग? क्योंकि देखो गांवों के लोग क्या है, सबसे पहला गांवों के लोग क्या है, अनएजुकेटेड है। अगर मैं यहीं पे बना दूं, ये गांवों वाला ले लेते हैं, एक, एक तरफ मैं शहरों का ले लेती हूँ, ये रूरल का है मान लो, ठीक है। पहला रीजन ये अर्बन का, बेसिकली तीन रीजन आपके सामने लाई हूँ, एक पहला रीजन, दूसरा रीजन और तीसरा रीजन, ठीक है। पहला रीजन ये है कि जो गांवों के लोग हैं वो ज्यादा पढ़े लिखे नहीं है, ठीक है जी। अब पढ़े लिखे नहीं है तो प्रोडक्शन में कॉन्ट्रीब्यूट कम करेंगे, पढ़े लिखे नहीं है, स्किल्स नहीं है इतनी, तो प्रोडक्शन में कंट्रीब्यूट कम करेंगे। जब प्रोडक्शन में कंट्रीब्यूट कम करेंगे तो जो उनको दिहाड़ियां वगैरह मिलेगी वो कम मिलेगी, दिहाड़ियां कम मिलेगी तो पैसा कम है, पैसा कम है तो गरीबी ज्यादा है गाँवों में। यही रीजन है कि गाँवों में बहुत ज्यादा गरीबी है। अब गरीबी ज्यादा है इसलिए क्या है, रेट ऑफ पार्टिसिपेशन ज्यादा है, इसलिए क्या है, सारा खानदान काम कर रहा होता है, बच्चे भी काम कर रहे होते हैं, छोटे छोटे बच्चे भी काम कर रहे होते हैं, उनको पढ़ा लिखा नहीं रहे होते। होता है ना गाँवों में, आपने देखा होगा, मम्मियाँ भी काम कर रही है, आंटियां, दादियां, चाचियां, मौसियां, सारे काम कर रहे होते हैं, सारे घर के हर मेंबर काम कर रहे होते हैं, बच्चों को भी खेतों में भेज देते हैं, बच्चे भी काम कर रहे होते हैं कि चलो ये भी थोड़े परिवार की गरीबी मिटा लेगा, अरे भाई पढ़ाओ लिखाओ उनको। तो इसलिए गांवों में जो रेट ऑफ पार्टिसिपेशन है वो ज्यादा है, ज्यादा लोग काम कर रहे हैं गांवों में as compare to urban. Urban में क्या है, लोग एजुकेटेड है, एजुकेटेड है, पढ़े लिखे हैं, तो ज्यादा प्रोडक्शन में कॉन्ट्रीब्यूट कर पाते हैं, ज्यादा पैसे कमा पाते हैं, ज्यादा वेजेस, ज्यादा सैलरीज मिलती है तो ज्यादा इनकम कमा पाते हैं, ज्यादा पैसा होता है तो शहरों में जो गरीबी है वो एज कंपेयर टू गांव कम होती है, गरीबी कम होती है तो रेट ऑफ पार्टिसिपेशन भी है, रेट ऑफ पार्टिसिपेशन जो है गांव अर्बन में यानी शहरों में पार्टिसिपेशन पार्टिसिपेशन जो है शहरों में क्या होता है, कम होता है, क्योंकि गरीबी कम है, तो रेट ऑफ पार्टिसिपेशन थोड़ा कम होता है, क्योंकि घर का एक मर्द काम कर लेता है तो बीवी कई बार काम भी नहीं करती, हाउसवाइफ होती है, चल जाता है, हो जाता है, क्योंकि अच्छा खासा कमा रहा होता है तो घर चल जाता है, बच्चों को वो पढ़ाते लिखाते, काम नहीं कराते, तो रेट ऑफ पार्टिसिपेशन जो शहरों में है वो क्या होता है, कम होता है, गांवों में ज़्यादा होता है, सारा खानदान को भेज देते हैं कामों के लिए, गरीबी बहुत है ना परिवार में, पढ़े लिखे नहीं है, गरीबी ज़्यादा है, गरीबी ज़्यादा है तो सबको भेज देते हैं, इसलिए रेट ऑफ पार्टिसिपेशन ज़्यादा है। शहरों में पढ़े लिखे लोग हैं, पैसा अच्छा कमा रहे हैं, गरीबी कम है, इस चक्कर में रेट ऑफ पार्टिसिपेशन क्या है, कम है, पहला। चलिए जी, दूसरा रीजन क्या है कि गांवों में rate of rate of participation ज्यादा है और शहरों में कम है। दूसरा रीजन, रूरल एरियाज में जो है लेबर इंटेंसिव टेक्नोलॉजी फोकस करी जाती है, लेबर इंटेंसिव टेक्नोलॉजी का यूज किया जाता है, यानी लेबर का यूज किया जाता है कुछ भी काम करने के लिए। अब लेबर का यूज कर रहे हैं इसलिए EMPLOYMENT अपॉर्चुनिटीज बढ़ेगी, ठीक है, इसलिए गांवों में जो लोग हैं वो ज्यादा वर्किंग है, ठीक है जी। और शहरों में क्या है, कैपिटल इंटेंसिव टेक्नोलॉजी है, मशीनों का यूज किया जाता है प्रोडक्शन करते वक्त, लेबर का कम किया जाता है, इसलिए शहरों में रेट ऑफ पार्टिसिपेशन कम है एज कंपेयर टू गांव में। गांव में ज्यादा है क्योंकि गांव में लेबर का यूज किया जाता है काम करते वक्त, शहरों में मशीनों का यूज किया जाता है काम करते वक्त ज्यादा, स्पेशली इंडस्ट्रीज में, फैक्ट्रीज वगैरह में मशीनों का यूज किया जाता है काम करते वक्त, इसलिए रेट ऑफ पार्टिसिपेशन जो शहरों में क्या है वो कम है। तीसरा, रूरल एरियाज में डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज्यादा है, जरूरत से ज्यादा लोग काम कर रहे हैं, जरूरत से ज्यादा लोग काम कर रहे हैं। अगर एक खेत है मान लो, स्पेशली रूरल एरियाज में क्या खेती बाड़ी होती है, अगर खेत में सिर्फ दस लोगों की रिक्वायरमेंट है, काम पंद्रह लोग कर रहे हैं, सारा खानदान इस पे, चाचा चाचा, चाचा के बच्चे, ताऊ, ताऊ के बच्चे, दादा, सारे खानदान इसी में, जरूरत से ज्यादा लोग काम कर रहे हैं, इसलिए रेट ऑफ पार्टिसिपेशन जो है गाँवों में क्या है, ज्यादा है as compare to urban areas. तो आप ये लिख सकते हो इन चीजें, ठीक है, सिंपल सी बात है। पहला, पढ़े लिखे नहीं है तो गरीबी बहुत ज्यादा, पैसा ज्यादा नहीं कमा रहे, ये रीजन आप दे सकते हो। दूसरा, लेबर इंटेंसिव टेक्नोलॉजी और कैपिटल इंटेंसिव टेक्नोलॉजी वाला पॉइंट डाल सकते हो। तीसरा, डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट। ये आपके लिए आपके लिए कुछ पॉइंट्स है, आप इसको एक्सप्लेन कर सकते हो, ठीक है, की वर्ड्स आपके लिए लेके आई हूं मैं इसलिए। चलिए जी, नेक्स्ट क्वेश्चन ये राइज होता है, why the percentage of female workforce, ठीक है, low and lower still in urban areas. क्यों हमारे देश में शहरों में भी आज औरतें इतनी ज्यादा वर्किंग नहीं है, क्यों, क्या कारण है कि फीमेल वर्कफोर्स कम और कम होती जा रही है, क्यों औरतें काम नहीं कर रही, इवन शहरों में भी औरतें ज्यादा काम नहीं कर रही, तो क्या कारण है? तो सबसे पहले ये कुछ रीजंस है जो बताते हैं कि आज भी शहरों में जो औरतें हैं वो ज्यादा काम नहीं कर पा रही। तो सबसे पहला reason, lack of proper education for female. आज भी लोगों की सोच बेकार है, लड़कियों को क्या करना है पढ़ा लिखा के, लड़कियों की तो शादी कर देनी है, करना क्या इन्होंने, परिवार ही तो चलाना है, बच्चे ही तो पालने, खाना ही खाना ही तो बनाना है, बर्तन ही तो मांजने, करना क्या है इनको, तो उनको पढ़ाया लिखाया नहीं जाता। अब पढ़ाया लिखाया नहीं जाता तो वो अच्छी नौकरियां नहीं कर पाती और घर पे बैठी रह जाती है, तो घर के कामों में रह जाती है। तो वही है, आज भी ये रीजन है कि उनको अच्छी शिक्षा नहीं दी जाती, औरतों का जो अधिकार है उनको, बच्चों लड़कियों को पढ़ाया लिखाया नहीं जाता, आज भी होता है। दूसरा, लैक ऑफ जॉब अपॉर्चुनिटी। दूसरा रीजन है कि आज भी हमारे देश में बहुत सी नौकरियां हैं जो लड़कियों के लिए बनी ही नहीं है।
भेदभाव होता है कि ये तो लड़के ही कर सकते हैं, लड़कियों को नहीं डालते उसमें। जैसे कि आ, बहुत लोगों की सोच है, अरे पायलट नहीं नहीं लड़कियों का काम नहीं, अरे कैब ड्राइविंग अरे लड़कियों का काम नहीं, बल्कि आज तो वैसे बन रहे हैं, मैं ये बात नहीं कर रही, बट बहुत लोगों की सोच है कि वो क्या कर रहे हैं, लैक ऑफ जॉब अपॉर्चुनिटी, मतलब आज भी बहुत सारी नौकरियां ऐसी है जो लड़कियों के लिए नहीं बनी, वो सिर्फ सिर्फ लड़कों के लिए बनी है। आर्मीज में ज्यादातर लड़के हम देखते हैं, लड़कियां कम देखते हैं। पायलट में ऐसी चीजों में हम लड़कियां कम देखते हैं, लड़के ज्यादा होते हैं वहां पे, ठीक है। और अगर मैं बात करूं कैब ड्राइविंग, रात की जो कैब ड्राइवर्स होते हैं ये सब, तो वहाँ पे लड़कियां कम देखी जाती है, लड़के ज़्यादा देखते हैं। तो लैक ऑफ जॉब अपॉर्चुनिटी, बहुत सारी नौकरियां ऐसी है जो सिर्फ लड़कों के लिए बने, लड़कियों के लिए नहीं बनी, और यही कारण है कि लड़कियों की पार्टिसिपेशन जो है वो कम है। Next, inequality between male and female in some job, बहुत ज्यादा भेदभाव किया जाता है, बहुत ज्यादा भेदभाव किया जाता है लड़कों और लड़कियों के बीच में कुछ जॉब्स में। अरे कैब ड्राइविंग लड़कियां नहीं करेंगी, लड़के ही कर सकते हैं। अरे एरोप्लेन लड़कियां चलाएंगी, ये उनके बस की बात नहीं। अरे फौज में लड़कियां को ना जाती है, मतलब बहुत ज्यादा भेदभाव किया जाता है। अरे भाई लड़कियां किसी लड़के से कम कौन है, हमारी छोरियां के लड़कों से कम है के? वो बोले बहुत ज्यादा भेदभाव किया जाता है लड़की और लड़कों में इन टर्म्स ऑफ जॉब, कि लड़ ये जॉब लड़कियों के लिए नहीं बनी, ये सिर्फ लड़के करेंगे, बहुत ज्यादा भेदभाव किया जाता है और यही कारण है रेट ऑफ पार्टिसिपेशन जो है फीमेल्स की क्या है, कम है। Next, lack of migration in search of job by females, बहुत सारी जो औरतें हैं वो माइग्रेट ही नहीं कर पाती, बहुत सारी, क्योंकि मान लो मैं छोटे शहर में रहती हूँ, शहर में रह रही हूँ बट छोटा शहर है, और कुछ जॉब्स ऐसी हैं जैसे मुझे कंपनियों में काम करना है, वो तो बड़े बड़े शहर जाना पड़ेगा मुझे, दिल्ली, गुड़गांव, नोएडा, पुणे, बैंगलोर, बड़े बड़े शहर जाना पड़ेगा। लेकिन लड़कियों को माइग्रेट ही नहीं करना करने दिया जाता परिवार के द्वारा। अरे नहीं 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 नहीं, जो जहां बैठी हो वहीं काम कर लो, कोई नहीं तुम टीचर बन जाओ। मैं टीचर बनी हूँ ना तो वो मेरा पैशन है पढ़ाना, इसलिए मैं टीचर बनी हूँ। लेकिन कुछ औरतें हैं कुछ जो मजबूरी में कोई प्रोफेशन फॉलो कर रही होती क्योंकि उनको मौका ही नहीं मिलता कि वो माइग्रेट कर सके जॉब के लिए, कहीं जा सके, बड़े शहरों में जा सके। आपने खुद देखा होगा बहुत सी औरतें हैं जो पढ़ना चाह रही है या वो नौकरी करना चाह रही है बाहर के शहरों में आके, बट उनको घर वाले अलाउ ही नहीं करते, वो जा ही नहीं पाते। तो वही लैक ऑफ माइग्रेशन, यानी बहुत सी औरतें जो माइग्रेट ही नहीं कर पाती, जा ही नहीं पाती बड़े बड़े शहरों में नौकरियां वगैरह करने के लिए, वो घर पर बैठी रह जाती है इस चक्कर में, और घर में बैठी रह जाती है तो बेरोजगार होती है। बहुत सारी औरतें होती हैं, बहुत सारी फीमेल्स हैं जो मुंबई जाना चाहती है, एक एक्ट्रेस बनना चाहती है, पर घर वाले अलाउ नहीं करते, बेचारी घर बैठी रह जाती है। वो एग्जाम्पल ले सकते हो। फैमिली इंटरफेरेंस बहुत ज्यादा होती है, फैमिली इंटरफेरेंस। अरे मेरा बच्चा तो यही करेगा, मेरी बेटी तो बस टीचिंग में जाएगी, बहुत गंदी मेंटेलिटी है। अरे लड़कियां सिर्फ टीचिंग ही करेंगी, मैं टीचिंग कर रही हूँ तो वो मेरा प्रोफेशन है, मुझे मेरे घर वालों ने मुझे फोर्स नहीं किया कि तू टीचिंग कर या जो, मेरे घर वालों ने मुझे फुल आज़ादी दी थी, बेटा जो तूने करना वो कर, चाहे टीचिंग में जाना है या किसी भी फील्ड में जाना है वहां जा। लेकिन एक्चुअल में घर में होता है औरतों के लिए स्पेशली पाबंदियां होती है कि बस घर फैमिली इंटरफेरेंस होती है कि तू बस यही नौकरी कर, यही कर ले, टीचिंग कर ले या वो कर ले, बस।
इस चक्कर में बेचारी बेरोजगार रह जाती क्योंकि उनको करना ही नहीं होता, मजबूरी में कर रही होती है, एक टाइम के बाद इरिटेट हो जाती है, घर बैठ जाती है। तो बहुत ज्यादा होता है, फैमिली इंटरफेरेंस बहुत ज्यादा होती है। नेक्स्ट, ऑर्थोडॉक्स थिंकिंग, पुरानी थिंकिंग, पुरानी थिंकिंग घर वालों की, अरे बेटियां क्या करेगी, अरे बेटियां को क्या है, पराये धन, पराये धन जाना, पराये घर जाना, उसने पराये घर जाना है, है ना, उसने क्या घर जाके शादी तो करनी है उसकी, बच्चे तो सामने उसने घर के काम ही तो करने, क्या करना है पढ़ा लिखा के, क्या करेगी नौकरी करके, छोड़ना, घर बैठे घर बैठा देते। अरे लड़कियां घर की काम नहीं करती हमारी, बाहर जाके घर घर के काम ही करेगी। पुरानी सोच, उनको बाहर जा एक मौका ही नहीं दिया जाता कि वो घर से बाहर निकल पाए, नौकरी कर पाए, उनको घर के कामों में बांध के रख देते। पुरानी सोच भी है बहुत ज्यादा। तो बस बेसिक चीजें हैं जो आपको मैंने करा दी है। चलिए जी नेक्स्ट क्या है बेटा, फटाफट से देखिए। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, female in rural areas in workforce ज्यादा है as compare to female in urban areas in workforce. कि क्यों क्यों गांवों में औरतें ज्यादा वर्किंग है एज कंपेयर टू शहरों की औरतें से, क्यों शहरों में औरतें कम वर्किंग है एज कंपेयर टू गांवों की औरतें क्यों ज्यादा वर्किंग है, रूरल एरियाज में क्यों औरतें ज्यादा वर्किंग है। तो सबसे पहला रीजन मैं आपको बता देती हूँ क्या है इसमें, ठीक है, रुको चलिए यहाँ पे सबसे पहला रीजन ये है कि यह ये रूरल एरियाज का है, ये अर्बन एरियाज में। एक तो गांवों में जो लोग हैं वो ज्यादा पढ़े लिखे नहीं, अब पढ़े लिखे नहीं तो प्रोडक्शन कम, पैसा कम, पैसा कम, गरीबी ज्यादा है, तो गांवों में गरीबी ज्यादा है। अब गरीबी ज्यादा होने के चक्कर में औरतें भी काम करने लग जाती है अपने पति का हाथ बटाने में, है ना। आपने देखा होगा औरतें खेतों में जाती है, खेती बाड़ी करने लग जाती है, सारी औरतें, दादियाँ, चाचियाँ, सारे सारे लग जाते हैं, मामियाँ, सारे लग जाते हैं। तो इसलिए रेट ऑफ पार्टिसिपेशन जो है औरतों का गांवों में ज्यादा है एज कम्पेयर टू शहर। शहर में क्या है, पढ़े लिखे लोग ज्यादा है, तनख्वाहें ज़्यादा अच्छी है, पैसा है, गरीबी इतनी नहीं है, घर का एक मर्द काम कर लेता है, मतलब अगर पति ने काम कर लिया, औरत नहीं कर रही, घर घर चला रही है, चल जाता है, बच्चों को नहीं भेजती वो, ठीक है, काम करने के लिए उनको पढ़ाती हैं, ठीक है, सीधी सी बात है। औरत अगर घर बैठ जाती है तो कोई दिक्कत नहीं। इसलिए जो शहरों में जो औरतें हैं वो कम वर्किंग है। अगर घर का पति काम कर रहा है ना तो चल जाता है उनका घर, क्योंकि पैसा है। गाँवों में प्रॉब्लम ये है कि गरीबी ज्यादा है, तो इस चक्कर में रेट ऑफ पार्टिसिपेशन ज्यादा है, औरतें भी बहुत ज्यादा काम करती है। शहरों में क्या है, गरीबी इतनी नहीं है एज कम्पेयर टू गाँव, तो पैसा आ रहा है, घर में सोर्स ऑफ इनकम है, ठीक है, तो घर चल पाता है, अच्छे से घर चल पा रहा है, तो इसलिए औरतें कम जाती है काम पे, ठीक है। और यही रीजन है बेटा, वही हम बात कर रहे हैं कि शहरों में पढ़े लिखे लोग हैं, प्रोडक्शन ज्यादा कर पा रहे हैं, ज्यादा पैसा कमा पा रहे हैं, गरीबी कम है, इसलिए रेट ऑफ पार्टिसिपेशन जो है शहरों में जो है औरतों का कम है और गाँवों में जो औरतों का रेट ऑफ पार्टिसिपेशन क्या है, ज्यादा है। क्लियर है इतना? चलिए जी, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या राइज होता है, ये सारे क्वेश्चंस हैं और पेपर में इंपॉर्टेंट है, आ जाते हैं। पहले इसको पहराज में लिखना, उसके बाद ऐसे फ्लो चार्ट बनाना, कोई नंबर नहीं काट सकता आपके, लेकिन ऐसे नहीं कि खाली ये बना जाओ, पहरा में लिखना मतलब अच्छे से लिखना उसको, ठीक है, थ्योरी अच्छे से लिखना, then उसको डायग्राम ऐसे फ्लो चार्ट बनाना, बढ़िया नंबर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, rural areas contribute more G D P as compare to urban areas. कि क्यों रूरल एरियाज, अब देखो हम ये बात कर रहे हैं कि गांवों में जो है रेट ऑफ पार्टिसिपेशन ज्यादा है, गांवों में लोग ज्यादा काम कर रहे हैं, ठीक है, और शहरों में जो लोग हैं वो कम काम कर रहे हैं। तो आप ये कह सकते हो क्या कि रूरल एरियाज जो गांव है वो ज्यादा कंट्रीब्यूट कर रहा है जी डी पी में एज कंपेयर टू शहर? तो इसका रीजन है नो, गांव ज्यादा कंट्रीब्यूट नहीं करता जी डी पी में जितने अर्बन एरिया ज्यादा कंट्रीब्यूट करते हैं जी डी पी में। क्या रीजन है? तो कुछ रीजन है। सबसे पहला रीजन ये है, दूसरा रीजन, तीसरा रीजन, तीन रीजन आपके लिए लेके आई। सबसे पहला रीजन, गांवों में लोग जो है ज्यादा पढ़े लिखे नहीं है, ज्यादा, एक बात बताओ, जी डी पी का मतलब सबसे पहले बताओ, जी डी पी का मतलब क्या? जितनी ज्यादा देश में प्रोडक्शन बढ़ेगी उतनी ज्यादा देश की जी डी पी बढ़ेगी, मानते हो? तो कहने का मतलब ये है कि क्या गांव ज्यादा कंट्रीब्यूट कर रहे हैं जी डी पी में, यानी क्या गांवों में ज्यादा प्रोडक्शन हो रही है, ज्यादा जी डी पी बढ़ रही है एज कंपेयर टू शहर के, शहरों में शहरों में कम प्रोडक्शन हो रही है। क्वेश्चन ये कि बताओ गांवों में ज्यादा प्रोडक्शन हो रही है कि शहरों में ज्यादा प्रोडक्शन हो रही है, गांव ज्यादा कंट्रीब्यूट कर रहे हैं जी डी पी में कि शहर ज्यादा कंट्रीब्यूट कर रहे हैं? तो आप आपके लिए क्वेश्चन, तो क्वेश्चन ये दिया है कि गांव जो है ज्यादा जी डी पी में कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, ज्यादा प्रोडक्शन में कंट्रीब्यूट कर रहे हैं एज कंपेयर टू शहर। तो इसका रीजन है नो, कि नहीं, गांव ज्यादा कंट्रीब्यूट नहीं कर रहे प्रोडक्शन में, जी डी पी में, शहर ज्यादा प्रोडक्शन और जी डी पी में कंट्रीब्यूट करते हैं। तो रीजन क्या है? तो सबसे पहले गांवों में लोग ज्यादा पढ़े लिखे नहीं है, प्रोडक्शन कम कर रहे हैं, प्रोडक्शन में जो कंट्रीब्यूशन है वो कम है। आप सीधा इसके बाद लिख सकते हो प्रोडक्शन में कंट्रीब्यूशन कम है तो यानी जी डी पी में कंट्रीब्यूशन उनका क्या है, कम है। सीधा, चाहे आप उसको ये चीजें ना भी लिखो चल जाएगा कि पढ़े लिखे नहीं है, प्रोडक्शन कम, पैसा कम, गरीबी ज्यादा है और जी डी पी में कंट्रीब्यूशन कम, ये रहने दो, ठीक है, इतना पॉइंट रहने दो, आप सीधा रखो, क्योंकि जितनी ज्यादा प्रोडक्शन बढ़ेगी उतना ज्यादा देश का जी डी पी। तो गांव के लोग ज्यादा पढ़े लिखे नहीं है तो प्रोडक्शन में कम कंट्रीब्यूट कर पा रहे, प्रोडक्शन में कम कंट्रीब्यूट कर पा रहे तो यानी जी डी पी में कम कंट्रीब्यूट कर पा रहे, बस इतना रहने देना। मतलब शहर की तरफ चलते हैं, पढ़े लिखे ज्यादा है तो ज्यादा प्रोडक्शन में कंट्रीब्यूट कर पा रहे, प्रोडक्शन में ज्यादा कंट्रीब्यूट कर पा रहे तो यानी जी डी पी में भी वो क्या कर पा रहे हैं, ज्यादा कंट्रीब्यूट कर पा रहे हैं। पहला रीजन समझ आया कि क्यों शहरों के लोग ज्यादा कंट्रीब्यूट कर पा रहे हैं जी डी पी में एज कंपेयर टू गांवों के, ठीक है, क्योंकि शहरों के लोग पढ़े लिखे तो ज्यादा प्रोडक्शन कर पा रहे हैं और ज्यादा जी डी पी में कंट्रीब्यूट कर पा रहे हैं। दूसरा रीजन क्या है, जो गांव है बेटा, गांवों में क्या हो रही है, डिस्गाइज और सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज्यादा, डिस्गाइज और सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज्यादा, जरूरत से ज्यादा लोग काम धंधों पे लगे हुए हैं, रेट ऑफ पार्टिसिपेशन गांवों में जरूरत से ज्यादा हो रखी है, जरूरत से ज्यादा लोग काम धंधों में, प्रोडक्शन नहीं बढ़ रही। एक खेत है जिसमें मैं सौ किलो अनाज उगा सकती हूँ, चाहे दस लोग काम कर रहे हैं उस पर, चाहे बीस लोग काम कर रहे हैं, चाहे पचास लोग काम कर रहे हैं, उपजाऊ तो उतनी हो सकती है, उग तो इतना ही सकता है, प्रोडक्शन तो उतनी होएगी, प्रोडक्शन तो नहीं बढ़ रही ना। डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज्यादा है, जरूरत से ज्यादा लोग काम कर रहे हैं, प्रोडक्शन इतनी नहीं बढ़ रही।
प्रोडक्शन कम हो रही है और इस चक्कर में जी डी पी में जो कंट्रीब्यूशन है वो क्या हो रहा है, कम हो रहा है, ठीक है। ये रहने देना, ये पॉइंट रहने देना, ठीक है। उसके बाद ये ला देना और शहरों से कंपेयर करना, सिंपल है कि ये रीजन देना, यही कारण है कि गांवों जो है जी डी पी में कंट्रीब्यूशन क्या कर रहे हैं, कम। तीसरा तीसरा पॉइंट क्या है, क्वेश्चन पता ये है कि गांव में लोग ज्यादा काम कर रहे हैं बट स्टिल गांव के लोग ज्यादा जी डी पी में कंट्रीब्यूट नहीं कर रहे। तो पहला रीजन क्या है कि पढ़े लिखे नहीं है, इसलिए रेट ऑफ पार्टिसिपेशन, पढ़े लिखे नहीं है और ऊपर से गरीबी ज्यादा है, रेट ऑफ पार्टिसिपेशन ज्यादा है फिर भी, लेकिन प्रोडक्शन इतनी नहीं करे, पढ़े लिखे नहीं है तो प्रोडक्शन इतना कंट्रीब्यूट नहीं करे। पहला रीजन ये डाल देना। दूसरा रीजन ये लिखना कि डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज्यादा है, जरूरत से ज्यादा लोग काम कर रहे हैं, सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट है, सीजन के टाइम पे काम है, ऑफ सीजन कोई काम ही नहीं है, वो प्रॉब्लम है। तो इस चक्कर में प्रोडक्शन कम हो रही है, प्रोडक्शन कम हो रही है तो जी डी पी में कंट्रीब्यूशन कम, ठीक है। तीसरा रीजन तीसरा रीजन क्या है कि जो गांव है ना, रूरल एरिया जो है, रूरल एरिया जो है, रूरल एरियाज में लेबर इंटेंसिव टेक्नोलॉजी है, लेबर इंटेंसिव टेक्नोलॉजी का यूज किया जाता है, ठीक है, इसलिए रेट ऑफ पार्टिसिपेशन ज्यादा है। रूरल एरियाज में लेबर का यूज किया जाता है प्रोडक्शन को करते वक्त, इस चक्कर में प्रोडक्शन क्या होती है, कम होती है। प्रोडक्शन कम होती है तो जी डी पी में कंट्रीब्यूशन क्या होता है, कम होता है, सिंपल सी बात है। और जो शहर है, शहर में मशीनों का यूज किया जाता है, कैपिटल इंटेंसिव टेक्नोलॉजी है, अब ज्यादा प्रोडक्शन होगी तो इसलिए ज्यादा जी डी पी में कंट्रीब्यूशन होगा। क्लियर हो गया? ये तीन रीजन लिख देना। पहला रीजन वो पढ़ने लिखने वाला लिख देना, दूसरा रीजन ये लिख देना कि गांवों में डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट, जरूर से ज्यादा लोग काम कर रहे हैं, सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट है, लेकिन प्रोडक्शन ज्यादा नहीं हो रही, इसलिए जी डी पी में कंट्रीब्यूशन कम। तीसरा रीजन ये लिख देना कि गांवों में लेबर इंटेंसिव टेक्नोलॉजी है, इस चक्कर में और शहरों में कैपिटल इंटेंसिव टेक्नोलॉजी है। लेबर इंटेंसिव टेक्नोलॉजी है तो लेबर का यूज किया जाता है प्रोडक्शन करते वक्त, इसलिए प्रोडक्शन कम, प्रोडक्शन कम तो जी डी पी में कंट्रीब्यूशन कम। शहरों में क्या है, कैपिटल इंटेंसिव टेक्नोलॉजी यानी मशीनों का यूज किया जाता है, नई नई टेक्नोलॉजी का यूज किया जाता है प्रोडक्शन को करते हुए, इसलिए प्रोडक्शन ज्यादा होती है, प्रोडक्शन ज्यादा होती है तो जी डी पी में कंट्रीब्यूशन क्या होता है, ज्यादा। तो ये तीन रीजन आप लिख देना, आपके कोई नंबर नहीं काट सकता। चलिए डन है, एम आई क्लियर? एक क्वेश्चन ये भी आ जाता है, एक क्वेश्चन पता क्या आ जाता है कई बार कि बताओ भाई आ, क्या कारण है कि रूरल एरियाज में जो है सैलरी सैलरी या वेजेस जो भी ले लो, सैलरी या वेजेस जो भी, वेजेस मान लो दिहाड़ी कम होती है as compare to urban area, as compare to urban area. Question कई बार ये भी आ जाता है as compare to urban area कि अर्बन एरियाज के लोगों की सैलरीज वगैरह या वेजेस वगैरह क्या होती है, ज्यादा होती है। क्यों, क्या रीजन है, क्या रीजन है? दो तीन रीजन बताना। सबसे पहला रीजन, शहरों के लोग एजुकेटेड है, एजुकेटेड है, पढ़े लिखे हैं, पढ़े लिखे हैं, स्किल्ड है, स्किल्ड है, पढ़े लिखे हैं तो ज्यादा तनख्वाहें मिलेगी। जो लोग अनपढ़ है और जो लोग पढ़े लिखे हैं उनको ज्यादा सैलरी मिलेगी ना, तो वही है। तो शहरों के लोग क्या है, ज्यादा एजुकेटेड है, गांवों के लोग ज्यादा एजुकेटेड नहीं है। पहला तो पॉइंट ये डाल देना। दूसरा पॉइंट ये लिख देना कि जो शहर है उसमें एम एन सीज वगैरह, मल्टीनेशनल कंपनीज वगैरह हैं, तो लोगों को अच्छी नौकरियां वगैरह मिल जाती है, इस चक्कर में उनकी तनख्वाहें सैलरीज वगैरह ज्यादा है। तीसरा, गवर्नमेंट जॉब्स जो है ऑलमोस्ट शहरों में है। गवर्नमेंट ऑफिसेज वगैरह जो हैं, गवर्नमेंट ऑफिसेज वगैरह जो हो गए वो ज़्यादातर शहरों में, इसलिए लोगों की शहरों में जो लोगों को तनख्वाहें वगैरह अच्छी मिल जाती है। इंफ्रास्ट्रक्चर जो डेवलप हो रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर जो डेवलप हो रहा है, road, railway, dam, school, bridges बन रहे हैं, इस चक्कर में कितने लोगों को काम मिलता है शहरों में। गांवों में इतना इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है जितना कि शहरों में बिल्डिंग बड़ी बड़ी, डैम बन रहे हैं, ब्रिजेस बन रहे हैं, कितने लोगों को काम मिलता है। तो इस चक्कर में लोगों के पास पैसा जो है ज़्यादा है, सैलरीज वगैरह इस फॉर्म में, वेजेस की फॉर्म में उनको पैसा ज़्यादा मिलता है। तो ये कुछ रीजंस, आप इसमें कुछ भी रीजंस लिख सकते हो, ठीक है। चलिए जी, बस ये डन हो गया हमारा। अब आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्या है आपका? अच्छा चलिए जी, नेक्स्ट क्या है फटाफट से देखिए, टॉपिक क्या है। इतना डन कर दिया हमने, अच्छे से कर दिया, कोई दिक्कत नहीं होगी, मुझे लग रहा है कोई दिक्कत नहीं होगी, अच्छे से पढ़ लेना, बढ़िया तरीके से, बेहतरीन तरीके से, अच्छे से क्लियर होगा। बस कुछ पॉइंट्स का ध्यान रखना है, बस पॉइंट्स ध्यान रखते हो अपने आप बना लेना। चलिए नेक्स्ट क्या है बेटा, ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर, जिसको मैं बोलती हूँ distribution of workforce. Occupational structure का मतलब है distribution of workforce. Distribution of workforce का मतलब है, वर्कफोर्स क्या होता है, जितने लोग काम कर रहे हैं हमारे देश में, जो वर्किंग लोग हैं, एक्चुअल में जो वर्किंग लोग हैं, जो हमारे देश के वर्किंग लोग हैं वो डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स में काम कर रहे हैं, यानी distribution of workforce among various sector, different different sectors में कितने परसेंट लोग काम कर रहे हैं। तो अगर मैं बात करूं प्राइमरी सेक्टर में, हमारे देश में जितने भी लोग काम कर रहे हैं ना, जितने भी पॉपुलेशन वर्किंग है हमारे देश में, प्राइमरी सेक्टर में चौवालीस पॉइंट छह परसेंट जो लोग हैं वो प्राइमरी सेक्टर पे डिपेंड है, यानी एग्रीकल्चर सेक्टर पे डिपेंड है। एग्रीकल्चर सेक्टर पे जो हमारे देश की पॉपुलेशन कितनी डिपेंड है, चौवालीस पॉइंट छह परसेंट। आगे सेकेंडरी सेक्टर में चौवालीस पॉइंट छह चौवालीस पॉइंट चार परसेंट ही पॉपुलेशन डिपेंड है, सबसे कम डिपेंड है। सेकेंडरी मतलब इंडस्ट्रियल सेक्टर। अच्छा, प्राइमरी में एग्रीकल्चर भी आती है, खेती बाड़ी भी आती है, और इसके अलावा माइनिंग वगैरह। क्वेश्चन आ जाता है कई बार, माइनिंग किस में आती है, बच्चे कई बार इंडस्ट्रीज में लिख देते हैं सेकेंडरी सेक्टर में। माइनिंग जो है बेटा वो आपकी प्राइमरी सेक्टर में आती है, एग्रीकल्चर सेक्टर में आता है, ठीक है जी। सेकेंडरी सेक्टर यानी इंडस्ट्रीज वगैरह, टर्शरी सेक्टर यानी जो सर्विस सेक्टर होता है आपका। क्लियर है? चलिए जी, तो देश की चौवालीस पॉइंट छह परसेंट पॉपुलेशन किस पे डिपेंड है, प्राइमरी सेक्टर खेती बाड़ी पे डिपेंड है। चौवालीस पॉइंट चार परसेंट जो पॉपुलेशन है वो सेकेंडरी सेक्टर यानी इंडस्ट्रीज वगैरह पे डिपेंड है, काम को लेकर, रोजगार को लेकर। और इकतीस परसेंट जो पॉपुलेशन है देश की वो किस पे डिपेंड है, किस पे डिपेंड है बेटा, टर्शरी सेक्टर पे डिपेंड है। किस पे डिपेंड है बेटा, टर्शरी सेक्टर यानी सर्विस सेक्टर। यानी जितने भी लोग काम कर रहे हैं हमारे देश में उसमें से चौवालीस पॉइंट छह परसेंट जो है गांवों में काम कर रहे हैं, जितने भी लोग काम कर रहे हैं, ठीक है। और चौवालीस पॉइंट चार परसेंट किस पे डिपेंड है, इंडस्ट्री सेक्टर में काम कर रहे हैं। और तीसरा क्या है, इकतीस परसेंट जो है सर्विस सेक्टर यानी टर्शरी सेक्टर में काम कर रहे हैं। जितने भी वर्क फोर्स, जितने भी लोग काम कर रहे हैं वो ऐसे ऐसे बटी हुई है। कितने परसेंट लोग गाँवों में काम, मतलब एग्रीकल्चर में काम कर रहे हैं, इतने परसेंट लोग इंडस्ट्रीज में और इतने परसेंट लोग टर्शरी सेक्टर में काम कर रहे हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन ये राइज होते हैं यहाँ से क्वेश्चन ये अराइज होता है बेटा कि क्यों गांवों में ज्यादा लोग काम कर रहे हैं, क्यों वर्कफोर्स जो है प्राइमरी सेक्टर में सबसे ज्यादा है, क्यों गांवों में लोग ज्यादा काम कर रहे हैं, क्यों रेट ऑफ पार्टिसिपेशन जो है, जो लोग काम कर रहे हैं, जो लोग वर्किंग है, क्यों rate of participation primary sector का सबसे ज्यादा है, यानी एग्रीकल्चर सेक्टर का क्यों सबसे ज्यादा है, और क्यों rate of participation secondary sector का सबसे कम है। अगर आप देख रहे हो सेकेंडरी सेक्टर तीनों सेक्टर में से सबसे कम है। दो क्वेश्चन ये राइज होते हैं, क्यों rate of participation primary sector में सबसे ज्यादा है और क्यों rate of participation secondary sector यानी इंडस्ट्रियल सेक्टर का सबसे कम है। चलिए जी, तो पहला क्वेश्चन ये आता है आपका कि क्यों प्राइमरी सेक्टर का जो रेट ऑफ पार्टिसिपेशन है, अगर आप देखोगे हायर वर्कफोर्स मतलब हायर रेट ऑफ पार्टिसिपेशन, अगर आप देखो सबसे ज्यादा रेट ऑफ पार्टिसिपेशन जो है प्राइमरी सेक्टर में, तो क्वेश्चन ये राइज होता है कि क्यों हायर रेट ऑफ पार्टिसिपेशन जो है हमारा प्राइमरी सेक्टर का, सबसे ज्यादा लोग प्राइमरी सेक्टर पे क्यों काम करें, एग्रीकल्चर सेक्टर पे क्यों काम करें। तो सब ये कुछ रीजंस है। सबसे पहला रीजन, एक बात बताऊं, ये एग्रीकल्चर सेक्टर होता है गाँवों में होता है एग्रीकल्चर, खेती बाड़ी कहाँ होती है, गाँवों में होती है, रूरल एरियाज में होती है। और रूरल एरियाज के लोग जो फार्मर्स वगैरह लोग होते हैं वो ज्यादा पढ़े लिखे नहीं, ज्यादा पढ़े लिखे नहीं तो ज्यादा प्रोडक्शन नहीं कर पा रहे, ज्यादा पैसा वगैरह नहीं कमा पा रहे, गरीबी बहुत है वहाँ पे एग्रीकल्चर सेक्टर में, यानी खेती बाड़ी जो लोग कर रहे हैं, जो रूरल एरियाज में लोग हैं, वो गरीबी बहुत है। अब गरीबी बहुत है तो इस चक्कर में रेट ऑफ पार्टिसिपेशन वहाँ पे क्या है, ज्यादा है, ज्यादा पढ़े लिखे नहीं है, ज्यादा पैसा नहीं है, गरीबी ज्यादा है, इसलिए वहाँ के लोग ज्यादा काम कर रहे हैं, रेट ऑफ पार्टिसिपेशन ज्यादा है, ज्यादा लोग काम कर रहे हैं, बच्चों को भी भेज देते हैं, मम्मी यहाँ मतलब औरतें भी जा रही हैं, मर्द भी जा रहे हैं, सारे जा रहे हैं, रेट ऑफ पार्टिसिपेशन इसलिए ज्यादा है। दूसरा जो गाँव है यानी रूरल एरियाज में जो है स्पेशली एग्रीकल्चर में मतलब खेती बाड़ी में ज्यादा जो है लेबर इंटेंसिव टेक्नोलॉजी का यूज किया जाता है, इसलिए लेबर लेबर इंटेंसिव टेक्नोलॉजी का यूज करते हैं, यानी लेबर का यूज ज्यादा हो रहा है, इसलिए रेट ऑफ पार्टिसिपेशन जो है एग्रीकल्चर सेक्टर में क्या है, ज्यादा है। तीसरा, डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज्यादा है, जरूरत से ज्यादा लोग काम कर रहे हैं। एक खेत है जिसमें सिर्फ दस लोगों की रिक्वायरमेंट थी, लेकिन काम कितने लोग कर रहे हैं, पंद्रह, जो बाकी के पांच लोग हैं वो क्या है, डिस्गाइज्ड है, जिसको हम हिडन अनएम्प्लॉयमेंट भी कहते थे, छुपी हुई अनएम्प्लॉयमेंट। देखने में तो लग रहा है कि काम कर रहे हैं पंद्रह पांच लोग भी, बट एक्चुअल में they are not working, इसलिए रेट ऑफ पार्टिसिपेशन ज्यादा, डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट ज्यादा है, सारा खानदान एक बिजनेस में चला जाता है, सारे घर के लोग एक बिजनेस में यानी खेती बाड़ी में लग जाते हैं, ठीक है जी, सारे खानदान खेती बाड़ी में लग जाते हैं, जरूरत से ज्यादा लोग काम कर रहे होते हैं, तो रेट ऑफ पार्टिसिपेशन इसलिए जो है गाँवों में यानी एग्रीकल्चर में जो है वो ज्यादा है, प्राइमरी सेक्टर में ज्यादा है। लास्ट रीजन सबसे आपको पता ही है कि गाँवों में गरीबी बहुत ज्यादा है, एग्रीकल्चर में खेती बाड़ी जो लोग कर रहे हैं वहाँ गरीबी बहुत ज्यादा है, गरीबी ज्यादा है तो सारा खानदान चला जाता है, बच्चों को भी भेज देते हैं काम करने के लिए, तो इसलिए रेट ऑफ पार्टिसिपेशन क्या है, ज्यादा है। तो ये कुछ रीजंस है आपके सामने, बहुत ईजी रीजंस है, बस ये आपको करने हैं। चलिए जी, नेक्स्ट है बेटा सेकेंडरी सेक्टर, कि क्या कारण है कि सेकेंडरी सेक्टर में यानी जो इंडस्ट्रियल सेक्टर है वहां पे जो रेट ऑफ पार्टिसिपेशन है वो सबसे ज्यादा कम है, लोग बहुत ज्यादा काम कम काम कर रहे हैं, इंडस्ट्रियल सेक्टर में रेट ऑफ पार्टिसिपेशन सबसे ज्यादा कम क्यों है, क्या रीजन है? तो सबसे पहला सबसे पहला रीजन यही देखो, रेट ऑफ पार्टिसिपेशन यानी वर्कफोर्स जो है सेकेंडरी सेक्टर में सबसे ज्यादा कम है। क्या कारण है? क्योंकि इंडस्ट्रियल सेक्टर में, सेकेंडरी सेक्टर में मशीनों का यूज किया जाता है प्रोडक्शन को करते हुए, मशीनों से प्रोडक्शन कर रहे हैं, लेबर का यूज नहीं कर रहे, इसलिए रेट ऑफ पार्टिसिपेशन कम है। मशीनों से ज्यादा ज्यादा प्रोडक्शन कर रहे हैं, लेबर से नहीं कर रहे, इसलिए रेट ऑफ पार्टिसिपेशन क्या है, कम। दूसरा, जो बेसिकली ये इंडस्ट्रीज वगैरह ज्यादा होती कहाँ, शहरों में होती है, ठीक है, और शहरों के लोग थोड़े ज़्यादा पढ़े लिखे होते हैं, पढ़े लिखे होते हैं, ज़्यादा प्रोडक्शन कर में कंट्रीब्यूट कर पा रहे होते हैं, ज़्यादा पैसा कमा पा रहे होते हैं, गरीबी कम होती है यहाँ पे। शहरों में हम जानते हैं ना थोड़ी गरीबी कम होती है एज कम्पेयर टू गाँव, और यही कारण है कि रेट ऑफ पार्टिसिपेशन क्या होती है, कम होती है। आपने खुद देखा होगा शहरों में अगर घर का एक आदमी भी काम कर रहा है ना तो घर चला लेता है, अगर उसको अच्छी तनख्वाह मिल रही है, सोर्स ऑफ इनकम सही है, वो काम कर रहा है, अच्छा पैसा कमा रहा है, तो घर बीवी घर घर साम रही होती है, बच्चे स्कूल जा रहे होते हैं, तो घर का एक एक मेंबर भी काम कर लेता तो घर चल जाता है। इसलिए रेट ऑफ पार्टिसिपेशन जो है शहरों में क्या होती है, कम होती है थोड़ी। समझ रहे हो, एम आई क्लियर? तो वही आपको रीजन देना है कि शहरों के लोग, जो इंडस्ट्री सेक्टर के जो लोग होते हैं स्पेशली वहाँ पे पढ़े लिखे हैं, ज़्यादा प्रोडक्शन में कंट्रीब्यूट कर पा रहे हैं, ज़्यादा पैसा कमा रहे हैं, गरीबी कम है, तो रेट ऑफ पार्टिसिपेशन कम है। लास्ट रीजन ये है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रीजन ये है कि क्या कारण है कि रेट ऑफ पार्टिसिपेशन कम है। तो सबसे बड़ा रीजन है कि एमएनसीज आ गई हमारे देश में, मल्टीनेशनल कंपनीज आ गई, इस चक्कर में हमारे देश में कंपटीशन बढ़ गया। और ये जो एमएनसीज है वो मॉडर्न मशीनें, टेक्नोलॉजी का यूज करती है, लेबर वगैरह का यूज नहीं करती, लेबर का यूज नहीं कर रही, ठीक है। और इस चक्कर में एमएनसीज आ गई, कंपटीशन बढ़ गया, वो मशीनों से प्रोडक्शन कर रही है, लेबर का कम यूज कर रही है। इस चक्कर में जो डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज, हमारे देश की इंडस्ट्रीज है, उनको भी हो गया कि कॉम्पिटिट कॉम्पिटिट करना है, तो वो भी मशीनों का यूज करने लगे, लेबर का कम यूज कर रहे हैं, लेबर का कम यूज कर रहे हैं, इस चक्कर में रेट ऑफ पार्टिसिपेशन जो है कम है, ठीक है जी। इसलिए रेट ऑफ पार्टिसिपेशन जो है वो क्या है, कम है। यहाँ पे इंडस्ट्रीज में स्पेशली मशीनों से ज़्यादा प्रोडक्शन करी जा रही है as compare to labour, labour का यूज़ नहीं कर रहे, मशीनों से प्रोडक्शन कर रहे हैं, इस चक्कर में रेट ऑफ पार्टिसिपेशन जो है इंडस्ट्रियल सेक्टर में यानी सेकेंडरी सेक्टर में वो क्या है, कम है। तो ये कुछ बेटा आपके रीजंस थे। चलिए जी, नेक्स्ट टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टामा कर लीजिए इसको, जॉबलेस ग्रोथ बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Jobless growth, jobless growth, what is jobless growth? देखो जॉबलेस ग्रोथ को बड़े ध्यान से समझना। ग्रोथ का मतलब क्या है, जीडीपी का बढ़ना, ठीक है। और जीडीपी कब बढ़ती है हमारे देश की, जब हमारे देश में प्रोडक्शन बढ़ती है, जब हमारे देश में प्रोडक्शन बढ़ती है। इसका मतलब है कि हमारे देश में ग्रोथ तो हो रही है, मतलब जीडीपी तो बढ़ रहा है हमारे देश का, यानी हमारे देश में प्रोडक्शन तो बढ़ रही है। लेकिन ये जो प्रोडक्शन बढ़ रही है ना, ये जो प्रोडक्शन बढ़ रही है, अच्छा यहाँ देखो जॉबलेस, जॉबलेस मतलब लोगों के पास जॉब यानी नौकरियां, नौकरी, जॉब मतलब नौकरी, लेस मतलब नहीं है, नौकरियां नहीं है। इसका मतलब क्या हुआ कि हमारे देश में जो ग्रोथ तो हो रही है, यानी जीडीपी बढ़ रहा है हमारे देश का, जीडीपी बढ़ने का मतलब है हमारे देश में प्रोडक्शन तो बढ़ रही है, लेकिन ये जो प्रोडक्शन बढ़ रही है ना वो टेक्नोलॉजी का यूज करके बढ़ रही है, यानी हम मशीनों से, मशीनों का यूज करके, मशीनों मॉडर्न मशीनों का यूज करके प्रोडक्शन कर रहे हैं, ना कि लेबर का यूज करके प्रोडक्शन नहीं कर रहे। इस चक्कर में हमारे देश में जॉबलेस की सिचुएशन आ रही है, लोगों के पास नौकरियां नहीं है, अनएम्प्लॉयमेंट की सिचुएशन आ रही है। इसी को कहते हैं जॉबलेस ग्रोथ। यानी हमारा देश ग्रोथ तो कर रहा है, जी डी पी तो हमारा बढ़ रहा है हमारे देश का, यानी प्रोडक्शन तो बढ़ रही है, लेकिन प्रोडक्शन बढ़ने का रीजन ये है कि हम मशीनों का यूज कर रहे हैं, टेक्नोलॉजी का यूज कर रहे हैं प्रोडक्शन को करते वक्त, ना कि लेबर का यूज नहीं कर रहे, यानी जिससे अनएम्प्लॉयमेंट की सिचुएशन आ रही है हमारे देश में, जिसको हम कहते हैं जॉबलेस। लोगों के पास नौकरियां नहीं है फिर भी ग्रोथ हो रही है हमारे देश में, क्योंकि ग्रोथ किससे हो रही है, प्रोडक्शन क्यों बढ़ बढ़ पा रही है, क्योंकि हम मशीनों का यूज कर रहे हैं, हम लेबर का यूज नहीं कर रहे। जॉबलेस अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम बढ़ रही है लोगों में, ठीक है, तो उसी को कहते हैं हम जॉबलेस ग्रोथ। चलिए चीजें एक बार पढ़ लेते हैं मेरे साथ। तो जॉबलेस ग्रोथ एक ऐसी सिचुएशन है, is a situation when the level of output, output का मतलब हमारे देश में जो प्रोडक्शन है, when the level of output in the economy, यानी हमारे देश में जो प्रोडक्शन है टेंड्स टू राइज, बढ़ रही, हमारे देश में प्रोडक्शन तो बढ़ रही, क्योंकि ग्रोथ मतलब जी डी पी बढ़ रहा है, और जी डी पी बढ़ने का मतलब हमारे देश में प्रोडक्शन तो बढ़ रही है, ठीक है, without a proportionate rise in the opportunity of employment, यानी हमारे देश में प्रोडक्शन तो बढ़ रही है लेकिन EMPLOYMENT नहीं बढ़ रही, क्योंकि हम मशीनों से प्रोडक्शन कर रहे हैं, लेबर का यूज नहीं कर रहे प्रोडक्शन को करते हुए, ठीक है। Without and proportionate rise in the opportunities of employment, मतलब हमारे देश में EMPLOYMENT लेकिन नहीं बढ़ रही, सो that जिसकी वजह से हमारे देश में अनएम्प्लॉयमेंट क्या रहती है, कॉन्टिन्यूस टू एग्जिस्ट रहती है। Even when there is rise in G D P, हमारे देश का जी डी पी बढ़ रहा है, नो डाउट, जी डी पी बढ़ने का मतलब क्या है, rise in G D P. G D P क्यों बढ़ रहा है, क्योंकि जी डी पी बढ़ने का मतलब क्या है, हमारे देश में प्रोडक्शन बढ़ रही है, और जो प्रोडक्शन बढ़ रही है वो किसकी वजह से बढ़ रही है, इंप्रूवमेंट इन टेक्नोलॉजी, नई नई टेक्नोलॉजी का यूज कर रहे हैं, इसलिए हमारे देश में प्रोडक्शन बढ़ रही है। आप इसको अपनी आसान लैंग्वेज में लिख सकते हो। जॉबलेस ग्रोथ का मतलब क्या है कि हमारे देश में ग्रोथ तो आ रही है, यानी जी डी पी तो बढ़ रहा है, प्रोडक्शन तो बढ़ रही है, लेकिन जो प्रोडक्शन बढ़ने का रीजन है कि हम इंप्रूव टेक्नोलॉजी, नई नई टेक्नोलॉजी, मशीनों का यूज करके प्रोडक्शन कर रहे हैं, जिससे हमारे देश में प्रोडक्शन बढ़ रही है, ग्रोथ आ रही है, ग्रोथ हो रही है। लेकिन जॉबलेस क्यों आ रही है, क्योंकि हम एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज नहीं बढ़ा रहे, अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम बढ़ रही है हमारे देश में, और इसीलिए हम इसको बोलते हैं जॉबलेस ग्रोथ। अपनी आसान लैंग्वेज में लिख देना। चलिए नेक्स्ट है कि क्या कारण है, क्या कारण है कि हमारे देश में जॉबलेस ग्रोथ आ रही है। तो इसका सबसे बड़ा जो कारण है वो है एम एन सीज, मल्टीनेशनल कंपनीज के कारण हमारे देश में जॉबलेस ग्रोथ आ रही है, क्योंकि एम एन सीज आ गई, बड़ी बड़ी कंपनियां आ गई हमारे देश में, जो मशीनों का यूज कर रहे हैं प्रोडक्शन को करते वक्त, लेबर का यूज नहीं कर रहे, मशीनों से प्रोडक्शन कर रही है, और यही कारण है मशीनों का यूज कर रही है, टेक्नोलॉजी का यूज कर रही है, जिससे ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्शन तो कर पा रही है, ग्रोथ हो रही है हमारे देश में, लेकिन अनएम्प्लॉयमेंट भी बढ़ रही है। अब उनको देख के, एम एन सीज को देखते हुए कॉम्पिटिशन बढ़ गया हमारे देश में। हमारे देश की जो डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज है, हमारे भारत की जो इंडस्ट्रीज है, वो भी मशीनों का यूज करने लगी, टेक्नोलॉजी का यूज करने लगी, लेबर का यूज नहीं कर रही। अब लेबर का यूज नहीं कर रही तो अनएम्प्लॉयमेंट प्रॉब्लम हमारे देश में बहुत ज्यादा बढ़ गई है, और यही कारण है कि हमारे देश में जॉबलेस ग्रोथ आ रही है। तो बस आपको यही लिखना है कि ये क्यों आ रही है, because the growth process is being hijacked by the M N Cs, multinational companies के द्वारा हाईजैक कर दिया गया है। ये जो कंपनीज है वो स्पेशलाइज होती है इन अचीविंग ग्रोथ। ये जो ये जो कंपनीज है, ये जो एमएनसीज है, वो ग्रोथ तो लाती है देश में, यानी प्रोडक्शन तो बढ़ाती है, जीडीपी तो बढ़ाने में हेल्प करती है, ग्रोथ तो लाती है देश में through efficient use of technology, क्योंकि वो टेक्नोलॉजी मॉडर्न मॉडर्न मशीनों का यूज करती है प्रोडक्शन को करते वक्त, ना कि मैन पावर का यूज नहीं करती, यानी लेबर का यूज नहीं करती, EMPLOYMENT अपॉर्चुनिटीज को यूज नहीं करती, ठीक है, EMPLOYMENT क्रिएट नहीं करती। और यही रीजन है कि हमारे देश में ग्रोथ तो फास्टर रेट से हो रही है, लेकिन EMPLOYMENT अपॉर्चुनिटीज जनरेट नहीं हो पा रही, और इसीलिए जो जो देश में कौन सी सिचुएशन आ रही है, जॉबलेस ग्रोथ की सिचुएशन आ रही है। आप अपने आसान लैंग्वेज में लिख सकते हो, एमएनसीज वाला जो मैंने आपको स्टार्टिंग में समझाया उसको ईजी लैंग्वेज में लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। चलो जी, ये क्वेश्चन डन हो गया। अब अगला जो टॉपिक है वो आपका कैजुअलाइजेशन क्या होता है, इनफॉर्मलाइजेशन क्या होता है, इसको अच्छे से समझ लेते हैं। तो चलिए जी, what is casualisation, तो बड़े ध्यान से समझिए। कैजुअलाइजेशन, कैजुअलाइजेशन का मतलब क्या होता है? कैजुअलाइजेशन का मतलब है कैजुअली हायर्ड वर्कफोर्स का बढ़ जाना। अगर आपको याद हो, हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था कैजुअल वर्कर्स कौन से होते हैं, रेगुलर वर्कर्स कौन से होते हैं। कैजुअल वर्कर्स कौन कौन से होते हैं आपको बताया था, अनस्किल्ड है, डेली वेजेस है, कोई परमानेंट जॉब नहीं है, कोई पेड लीव नहीं होती, कोई सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट वगैरह नहीं मिलते उनको, वो सब, ठीक है। आपको पता है ना, डेली वेजेस, वही इरेगुलर इनकम होती है उनका, मतलब वही वाला सिस्टम वही होता है। तो कैजुअलाइजेशन का मतलब क्या होता है, कैजुअली हायर्ड वर्कर्स का बढ़ जाना देश में, कैजुअली हायर्ड वर्कफोर्स का बढ़ जाना देश में, जो कौन होते हैं वही बात कर रहे हैं। सो कैजुअलाइजेशन का मतलब क्या था, increase in the percentage of casually hired workers का हमारे देश में बढ़ जाना, उसी को हम क्या कहते हैं, कैजुअलाइजेशन। कैजुअली हायर्ड वर्कर्स कौन होते हैं? कैजुअली हायर्ड वर्कर्स वो होते हैं जो डेली वेजर्स होते हैं, कोई रेगुलर इनकम नहीं है, आज काम है तो पैसा है, कल नहीं काम है निकाल दिया गया, मतलब दिहाड़ी पे होते हैं, मिस्त्री मजदूर लोग हैं, कल काम नहीं है तो पैसा नहीं है, वो वाली सिचुएशन है। ज्यादातर अनस्किल्ड वर्कर्स होते हैं, कोई not hired by the employers और रेगुलर बेसिस पे उनको हायर नहीं किया जाता। ये सारी चीजें बता चुकी हूँ। जो मिस्त्री मजदूर होते हैं, देखो सीधी सी बात है, मेरा दो दिन का काम है तो मैं दो दिन के लिए उनको हायर करूंगी ना, रेगुलर परमानेंट तो मैं उनको हायर नहीं करूंगी ना, समझिए। तो उनको रेगुलर बेसिस पे हायर नहीं किया जाता, कोई इनको सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट्स नहीं दिए जाते, ठीक है, और कोई पेड लीव नहीं है, कोई ट्रेनिंग वगैरह नहीं दी जाती, ठीक है, कोई जॉब सिक्योरिटी नहीं है, मतलब वही सब सिस्टम है, समझ गए। तो कैजुअलाइजेशन का मतलब है कैजुअली हायर्ड वर्कर्स का हमारे देश में बढ़ जाना। कैजुअली हायर्ड वर्कर्स कौन होते हैं आपको पता है, बस वो लिख लेना। अब कारण क्या है, क्यों हमारे देश में कैजुअली हायर्ड वर्कर्स बढ़ रहे हैं, क्यों? तो सबसे पहले लैक ऑफ एजुकेशन, ज्यादा लोग पढ़े लिखे नहीं है, पढ़े लिखे नहीं तो अच्छी नौकरी नहीं मिल रही, परमानेंट जॉब नहीं मिल रही, तो इसलिए कैजुअल हायर्ड वर्कर्स हमारे देश में बढ़ रहे हैं। दूसरा, लैक ऑफ स्किल ट्रेनिंग, पढ़े लिखे ज्यादा नहीं है तो ज्यादा स्किल ट्रेन नहीं है अपने काम में, अपने काम एक्सपर्ट्स नहीं है ज्यादा ये लोग, ठीक है, और इस चक्कर में उनकी कोई परमानेंट जॉब नहीं मिल रही उनको, ठीक है, आज काम है कल काम नहीं है, वो वाली सिचुएशन है। पॉपुलेशन इतनी ज्यादा बढ़ रही है लेकिन नौकरियां इतनी नहीं, जनसंख्या कितनी है हमारे देश में, एक सौ बयालीस करोड़ के आसपास जनसंख्या, नौकरियां कितनी है हमारे देश में, बहुत कम।
इस चक्कर में बहुत सारे लोग हैं पढ़े लिखने होने के बाद भी उनको अच्छी नौकरी नहीं मिलती, आपको पता है। तो वही रीज़न है कि पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा है, नौकरियां इतनी हैं नहीं, इस चक्कर में उनको कोई परमानेंट जॉब नहीं मिल पाती, आज काम है कल काम नहीं है, वो वाली सिचुएशन आ जाती है। तो इसलिए कैजुअल हायर्ड वर्कर्स हमारे देश में बढ़ रहे हैं। इंक्रीज इन कॉम्पिटिशन, कॉम्पिटिशन कितना बढ़ रहा है यार हमारे देश में, आप मानते हो कितना कॉम्पिटिशन बढ़ रहा है? एक नौकरी के लिए लाखों लोग लाइनों में लगे हुए हैं, किसको मिल जाएगी? मिलेगी तो एक को, बाकी लोग तो वही है। इसलिए यही कारण है कि बहुत सारे लोग हैं जिनको एक अच्छी नौकरी नहीं मिल पाती, ठीक है, और रेगुलर बेसिस पे जॉब नहीं मिल पाती, परमानेंट जॉब नहीं मिल पाती, आज काम है कल काम नहीं है, ये वाली सिचुएशन हो रही है, ठीक है। चलिए जी, नेक्स्ट क्या है, limited job opportunities. Limited job opportunities मतलब आज हमारे देश में जो जॉब अपॉर्चुनिटीज बहुत कम है, लोग ज़्यादा है, जॉब अपॉर्चुनिटीज कम है हमारे देश में, नौकरियां कम है, लिमिटेड जॉब्स है, पॉपुलेशन ज़्यादा है, किसको मिलेगी? मिलेगी तो गिनती के लोगों को, बाकी लोग क्या रह जाते हैं। तो वही रीज़न है कि इस चक्कर में लोगों को कई बार नौकरी नहीं मिल पाती, एक परमानेंट जॉब नहीं मिल पाती, आज काम है कल काम नहीं है, डेली वेजेस रह गए हैं, ठीक है। तो वही आप इसमें कुछ रीजन्स है, ठीक है। तीन नंबर का क्वेश्चन आया तो आप बस मीनिंग और ये होते कौन है ये एक्सप्लेन कर देना, एक दो रीजंस लिख देना, बहुत है, ठीक है। चलिए जी, नेक्स्ट क्या है बेटा आपका इनफॉर्मलाइजेशन। इनफॉर्मलाइजेशन का मतलब क्या है? इनफॉर्मलाइजेशन को समझने के लिए देखो, कैजुअलाइजेशन मैं कब समझ पाई, जब मुझे कैजुअली हायर्ड वर्कर्स पता थे। वैसे ही इनफॉर्मलाइजेशन को समझने के लिए बेटा आपको दो सेक्टर्स के बारे में जानना जरूरी है कि फॉर्मल सॉरी दो वर्कर्स के बारे में जानना जरूरी है कि फॉर्मल वर्कर्स कौन होता है और इनफॉर्मल वर्कर्स क्या होते हैं। इनफॉर्मलाइजेशन को समझने से पहले आपको ये टॉपिक समझना जरूरी है कि फॉर्मल वर्कर्स क्या होते हैं और इनफॉर्मल वर्कर्स क्या होते हैं। तो सबसे पहले वो समझेंगे, फिर वहां चलेंगे, ठीक है। चलिए जी, तो फटाफट से समझते हैं फॉर्मल वर्कर्स कौन होते हैं और इनफॉर्मल वर्कर्स क्या होते हैं। देखो फॉर्मल वर्कर्स, फॉर्मल वर्कर्स क्या होते हैं? फॉर्मल वर्कर्स बेटा वो वर्कर्स होते हैं जो एक ऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करें। ऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करने का मतलब है कि एक तरह से इनके पास एक रेगुलर जॉब होती है, एक रेगुलर जॉब है, एक, एक तरह से परमानेंट जॉब रहती है इनके पास, ठीक है। और पेड लीव भी मिलती है, रेगुलर बेसिस पे इनको इनकम भी मिलती है, ठीक है। और सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट्स वगैरह भी मिलते हैं, पी एफ, ग्रेचुटी, पेंशन वगैरह, रिटायरमेंट पेंशन, ये सारी चीज़ें मिलती है उनको, ठीक है। और अगर मैं बात करूँ इनफॉर्मल वर्कर्स वो होते हैं जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम कर रहे हैं, यानी एक तरह से कैजुअल जॉब है इनके पास, कोई परमानेंट जॉब नहीं है, कैजुअली हायर्ड वर्कर्स है, ज़्यादातर आज काम है कल काम नहीं है, इरेगुलर जॉब्स है, मतलब इरेगुलर इनकम है, आज काम है कल काम नहीं है, आज काम है तो पैसा है, कल काम नहीं है तो कोई पैसा नहीं है, ठीक है, ये वाली सिचुएशन है। कोई पेड लीव नहीं मिलती, कोई जॉब सिक्योरिटी नहीं है, कभी भी निकाल दिया जा सकता है इनको, ठीक है। अच्छा, अब क्वेश्चन ये आता है कि मैम हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि फॉर्मल वर्कर्स क्या होते हैं और इनफॉर्मल वर्कर्स क्या होते हैं, तो बड़े ध्यान समझ समझ लेना।
It includes all the government departments, public enterprises या फिर प्राइवेट एंटरप्राइजेस जो हायर करते हैं दस या दस से ज्यादा वर्कर्स। ध्यान समझ लेना, फॉर्मल वर्कर्स वो वर्कर्स है जो ऑर्गेनाइज सेक्टर में काम कर रहे हैं। ऑर्गेनाइज सेक्टर का मतलब क्या है, कौन से सेक्टर्स, मैंने वो तो बात कर दी कि ऑर्गेनाइज है मतलब कि उनकी एक तरह से वर्कर्स की जॉब कैसी होती है वो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। ऑर्गेनाइज सेक्टर का मतलब है कि एक तरह से किसी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में काम कर रहे हैं, पब्लिक एंटरप्राइजेस मतलब किसी गवर्नमेंट कंपनी में काम कर रहे हैं, प्राइवेट एंटरप्राइजेस में भी काम कर रहे हैं, लेकिन वो हायर कर रहे हैं दस या दस से ज्यादा वर्कर्स को। ऐसी प्राइवेट एंटरप्राइजेस जो दस या दस से ज्यादा वर्कर्स को हायर कर रही है वो क्या होती है, फॉर्मल वर्कर्स होती है। फॉर्मल वर्कर्स जो एक ऑर्गेनाइज सेक्टर में काम कर रहे हैं, किसी गवर्नमेंट जॉब में है या अगर प्राइवेट जॉब में भी है तो वो दस से ज्यादा वर्कर्स को हायर कर रही है। एक तरह से उनको कोई सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट्स मिलते हैं, जॉब सिक्योरिटी रहती है इनकी, ठीक है, समझ गए ना, रेगुलर बेसिस पे इनकम होती है, एक तरह से रेगुलर जॉब होती है इनकी, ठीक है। इनफॉर्मल वर्कर्स क्या होते हैं, अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करते हैं। अनऑर्गेनाइज सेक्टर मतलब किसी ऐसे प्राइवेट एंटरप्राइजेस में काम करते हैं जो दस से कम वर्कर्स को हायर कर रही है, who hires less than ten workers, जो दस से कम वर्कर्स को हायर कर रही है, तो इनको कभी भी निकाल दिया जा सकता है, कोई जॉब सिक्योरिटी नहीं है, कोई रेगुलर बेसिस पे उनको हायर नहीं किया जाता, ठीक है, इरेगुलर पेमेंट्स है, एक तरह से डेली वेजेस है, कैजुअली हायर्ड वर्कर्स ज़्यादातर ही होते हैं, आज काम है कल काम नहीं है, वो वाली सिचुएशन है। तो कंफ्यूज मत होना। फॉर्मल सेक्टर ऐसे ऑर्गेनाइज सेक्टर, ठीक है, जिसके अंदर गवर्नमेंट गवर्नमेंट सेक्टर आ गया, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स वगैरह आ गया, प्राइवेट सेक्टर आ गया, जो दस से ज्यादा वर्कर्स को हायर करी, जो दस या दस से ज्यादा वर्कर्स को हायर करी, ये क्या होती है, which hires less than ten workers, जो दस से कम वर्कर्स को हायर करती है। अनऑर्गेनाइज सेक्टर है जो दस से कम वर्कर्स को हायर करती है। और बाकी मैंने आपको डिटेल दे दी, एक तरह से कैजुअल जॉब होती है, कभी भी निकाल दिया जा सकता है, वो ये एक तरह से परमानेंट जॉब होती है, ठीक है। इसके अलावा इनको सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट्स वगैरह दी जाते हैं, जैसे पी एफ की फैसिलिटी, ग्रेचुटी, पेंशन वगैरह दी जाती है। ग्रेचुटी आपको पता है, पेंशन आपको पता है, रिटायरमेंट पेंशन, पी एफ आपको पता है ये क्या होता है, तो ये बेनिफिट्स दिए जाते हैं। ये क्या है, कैजुअली हायर्ड वर्कर्स है, कभी भी इनको निकाला जा सकता है, इनफॉर्मल वर्कर्स है, ठीक है, कभी भी इनको निकाला जा सकता है, तो इनको कोई भी सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट्स वगैरह नहीं देते। तीसरा पॉइंट आप ये भी बना सकते हो कि यहाँ पे जॉब सिक्योरिटी रहती है, यहाँ पे कोई भी जॉब सिक्योरिटी नहीं रहती। तीसरा पॉइंट ये बना सकते हो। चौथा पॉइंट, जो फॉर्मल वर्कर्स है, जो एक ऑर्गेनाइज सेक्टर में काम कर रहे हैं, किसी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में, किसी पब्लिक एंटरप्राइज या प्राइवेट एंटरप्राइजेस में काम कर रहे हैं, जो दस से ज्यादा वर्कर्स को हायर कर रहे हैं, अगर एक बंदा यहाँ पे काम करता है तो वहां पे वो ट्रेड यूनियन बना सकता है। ट्रेड यूनियन का मतलब वो ग्रुप बना सकता है, ग्रुप ऑफ पीपल। अगर आपको याद हो, आपने एक मूवी बताती हूँ मैं आपको जिससे आपको समझ आएगा ट्रेड यूनियन क्या है। आपने वो मूवी देखी है लाडला, जिसमें अनिल कपूर और श्रीदेवी है। अनिल कपूर, श्रीदेवी मालिकिन मालकिन है और अनिल कपूर जो है वो उस फैक्ट्री में काम करता है, वो लीडर होता है, ट्रेड यूनियन का मतलब लीडर होता है। तो ट्रेड यूनियन का मतलब क्या होता है, जिसमें एक लीडर होता है और उसके पीछे जितने भी वर्कर्स होते हैं, ठीक है, सबको मान लो let's say उनकी सैलरी काट ली, उनकी तनख्वाहें काट ली, वेजेस वगैरह काट ली, तो ये सारी एक यूनियन बनाते, एक ग्रुप बनाते और खड़े रहते कि भाई हमारी तनख्वाहें बढ़ाओ, हम काम नहीं करेंगे जब तक तुम हमारी तनख्वाहें नहीं बढ़ाओगी तब तक यहाँ पे कोई नहीं खड़ा होगा, कोई यहाँ पे काम नहीं करेगा, कोई मशीन नहीं चलेगी, कोई काम नहीं होगा। ट्रेड यूनियन बना सकते हैं, समझ रहे हो, समझ गए? कहने का मतलब ट्रेड यूनियन बना सकते हैं, यानी एक ग्रुप बना सकते हैं जिसमें वो अपने अपने लिए लड़ सकते हैं कि भाई हमारी तनख्वाहें बढ़ाओ या जो भी उनको लड़ना है, ठीक है, समझ गए। ट्रेड यूनियन बना सकते हैं। यहाँ पे वो ट्रेड यूनियन नहीं बना सकते, उनको तो निकाल दिया जाएगा क्योंकि कोई रेगुलर जॉब नहीं है, कभी भी निकाल दिया जा सकता है, नहीं तो भाई निकाल दिया जाएगा। वो अगर एक इंसान खड़ा भी हो गया ना कि मेरी तनख्वाह बढ़ाओ, वो क्या चलो भाई दूसरी नौकरी देखो, कुछ भी मान लो एग्जाम्पल दे रही हूँ। तो यहाँ पे वो कोई भी ट्रेड यूनियन नहीं बना सकते, कोई भी ग्रुप नहीं बना सकते, ठीक है। यहाँ पे these are protected by various labour laws. देखो भाई, अगर मान लो किसी भी मजदूर के साथ, किसी भी लेबर के साथ मान लो ले लेती हूँ मैं, कुछ भी गलत हो गया तो गवर्नमेंट के द्वारा कुछ लॉज बने गए हैं, कोर्ट में उनके लिए कुछ लॉज बने हुए हैं, वो लेबर कोर्ट में जाके फाइल केस कर सकते हैं उनके खिलाफ कि भाई उन्होंने मेरी तनख्वाहें काटी या उन्होंने मेरे साथ ये किया या मुझे जो भी, अगर उनके साथ कुछ भी गलत हुआ, किसी भी लेबर के साथ अगर कुछ भी गलत हो तो वो कोर्ट में जाके अपने खिलाफ फाइल डाल सकते हैं, अपने खिलाफ उन अपने अपने लिए खड़े होके स्टैंड ले सकते हैं, उनके खिलाफ लड़ सकते हैं, ठीक है, क्योंकि एक तरह से रेगुलर जॉब है ये, ठीक है, समझ गए ना कहने का मतलब क्या है। यहाँ पे they are unprotected by labour laws, कि अगर कुछ गलत भी किया मालिक ने उसके साथ, लेबर के साथ गलत भी किया तो भी उनके लिए कोई लेबर लॉज नहीं है, कोर्ट में जाके वो कोई फाइल वगैरह केस फाइल नहीं कर पाते उनके खिलाफ, कोई प्रूफ नहीं होता उनके पास, तो वही है they are unprotected, उनको कोई भी प्रोटेक्ट नहीं किया जाता बाय the labour laws, उनके लिए कोई भी लॉज नहीं बने कोर्ट में, उनके लिए कोई भी लेबर लॉज नहीं बने कि वो अपने आप को प्रोटेक्ट करे, इसलिए वो अनप्रोटेक्टेड रहते, ये प्रोटेक्टेड रहते, they are protected, वो अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकते हैं बाय वेरियस लेबर लॉ। बहुत सारे लॉज बने, बहुत सारे कानून बने उनके लिए कोर्ट में, तो वो अपने लिए लड़ सकते हैं कि अगर उनके साथ कुछ भी गलत हुआ तो वो अपने लिए लड़ सकते हैं उनके खिलाफ, ठीक है, समझ गए। तो ये सारी चीजें फॉर्मल वर्कर्स होते हैं, ये आपके इनफॉर्मल वर्कर्स है। आसान भाषा में बात करूँ तो फॉर्मल वर्कर ऐसे वर्कर्स होते हैं जो इन इनमें काम कर रहे होते हैं जहाँ दस से ज्यादा वर्कर्स को हायर किया जाता है, एज ए प्राइवेट एंटरप्राइजेज जहाँ दस से ज्यादा वर्कर्स को हायर किया जाता है, किसी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट पब्लिक एंटरप्राइजेज में काम कर रहे होते हैं, एक तरह से इनकी रेगुलर जॉब होती है, जॉब सिक्योरिटी भी इनको मिलती है, सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट्स भी मिलते हैं, सब वो, समझ गए ना। चलिए जी, अब बेटा इनफॉर्मलाइजेशन का मतलब समझते हैं। इनफॉर्मलाइजेशन का मतलब क्या है कि फॉर्मल इन इनफॉर्मलाइजेशन का मतलब यह है कि इनफॉर्मल वर्कर्स का बढ़ जाना देश में और फॉर्मल वर्कर्स का कम हो जाना देश में, उसको हम कहते हैं इनफॉर्मलाइजेशन। इनफॉर्मलाइजेशन का मतलब क्या है? इनफॉर्मल वर्कर्स का बढ़ जाना और फॉर्मल वर्कर्स का कम हो जाना, उसी को हम क्या कहते हैं? इनफॉर्मलाइजेशन। तो informalization of workforce refers to a situation, ऐसी situation when percentage of workforce In the in the formal sector tends to decline. Formal sector की जो वर्कफोर्स है वो क्या हो रही है, कम हो रही है, डिक्लाइन हो रही है, और इनफॉर्मल वर्कर्स जो है बढ़ रहे हैं, ठीक है। And that in informal sector tends to rise, ठीक है। इनफॉर्मल सेक्टर की जो वर्कफोर्स है वो क्या हो रही है, बढ़ रही है। इसी को हम क्या कहते हैं, इनफॉर्मलाइजेशन, यानी फॉर्मल फॉर्मल वर्कर्स का कम हो जाना और इनफॉर्मल वर्कर्स का देश में बढ़ जाना। क्लियर है, समझ गए? अब क्वेश्चन कई बार ये आ जाता है कि आप कैसे आइडेंटिफाई करोगे कि फॉर्मल वर्कफोर्स है या इनफॉर्मल है, तो उसका सबसे बढ़िया रीजन ये है कि आपको आइडेंटिफाई करने का यही रीजन है कि अगर वो ऑर्गेनाइज सेक्टर में काम कर रहे हैं, ऑर्गेनाइज सेक्टर मतलब किसी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट्स में, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट से, पब्लिक एंटरप्राइजेज में, या किसी गवर्नमेंट कंपनी में, या किसी प्राइवेट एंटरप्राइजेज में भी अगर काम कर रहे हैं, किसी प्राइवेट कंपनी में भी काम कर रहे हैं जो दस से ज्यादा वर्कर्स को हायर करे, दस या दस से ज्यादा वर्कर्स को हायर करे, तो मतलब वो फॉर्मल। और वो दस या दस से कम वर्कर्स को हायर करे, यानी वो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करे। अनऑर्गेनाइज मतलब वो किसी प्राइवेट एंटरप्राइजेज में काम कर रहे हैं जो दस से कम वर्कर्स को हायर कर रही है, तो वो क्या है, इनफॉर्मल सेक्टर। ये आइडेंटिफाई करने का तरीका है। चलिए जी, अब क्या क्या प्रॉब्लम्स आती है ये तो आपको पता ही है, क्या क्या प्रॉब्लम्स आती है। ज्यादा पैसा नहीं मिलता, इनफॉर्मलाइजेशन में क्या है, आ, कोई रेगुलर जॉब नहीं है, कभी भी निकाल दिया जाता है, इरेगुलर पेमेंट्स होती है, इरेगुलर तनख्वाहें दी जाती है, आज काम है तो पैसा है, कल काम नहीं है तो कोई पैसा नहीं है, कोई जॉब सिक्योरिटी नहीं है, कोई सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट्स नहीं मिलते इनको, कोई ट्रेड यूनियन नहीं बना सकते खुद के लिए, कोई लेबर लॉज नहीं है इनको प्रोटेक्ट करने के लिए, वो सारी चीज़ें। तो ज़्यादा पैसा नहीं है, गरीबी ज़्यादा होती है इनमें, कोई सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट्स वगैरह नहीं है, ट्रेड यूनियन नहीं बना सकते, कोई लेबर लॉज नहीं है इनके लिए प्रोटेक्ट करने के लिए, कोई जॉब सिक्योरिटी नहीं है, कभी भी निकाल दिया जाता है उन्हें, इरेगुलर पेमेंट्स है, रेगुलर उनको तनख्वाहें भी नहीं है, कोई फिक्स वर्किंग आवर्स नहीं है कि आठ घंटे हैं, उससे ज़्यादा भी कई बार उनको काम करना पड़ता है, कोई फिक्स आवर्स नहीं है, कोई फिक्स वर्किंग आवर्स नहीं होती। तो ये कुछ प्रॉब्लम्स है जो इनफॉर्मलाइजेशन की है, जो आपको पता है, ठीक है। चलिए जी, नेक्स्ट क्या है, फटाफट से देख लीजिए, जल्दी जल्दी एक बार हम करते हैं आगे। नेक्स्ट क्या है बेटा, अनएम्प्लॉयमेंट क्या है? अनएम्प्लॉयमेंट, अनएम्प्लॉयमेंट का मतलब क्या होता है? अनएम्प्लॉयमेंट मतलब जो बेरोजगार होते हैं, यानी ऐसे पर्सन ऐसे पर्सन जो काम करना चाहते हैं, विलिंग, काम आता भी है, एबल भी, बट प्रॉब्लम है उनको काम मिल नहीं रहा, वो क्या होती है, अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम। क्लियर है? क्लियर है? तो ऐसी सिचुएशन जब एक इंसान काम करना चाहता है, एबल है, काम आता भी है, किसी भी वेज रेट पे काम करने के लिए तैयार है, बट the problem is उनको काम मिल नहीं रहा। अब टाइप्स ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट, कुछ टाइप्स है जो हम बात करेंगे, दो टाइप्स हम समझेंगे इस चैप्टर में। वैसे तो बहुत सारे टाइप्स होते हैं अनएम्प्लॉयमेंट की, ठीक है। अगर मैं बात करूँ वॉलेंट्री, इनवॉलेंट्री अनएम्प्लॉयमेंट भी होता है, फुल employment फुल employment भी एक चीज़ होती है, और structural unemployment, frictional unemployment, natural unemployment, बहुत सारी टाइप्स होती है अनएम्प्लॉयमेंट की। लेकिन इस चैप्टर में वो हमें नहीं पढ़ना, वो मैक्रो इकोनॉमिक्स का एक चैप्टर आता है आपका, ठीक है। एक्सेस डिमांड और डेफिशिट डिमांड वाला जो चैप्टर है वहां पे आप देखोगे, वहां पे आपको पढ़ना होता है कि नेचुरल अनएम्प्लॉयमेंट क्या है, फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट क्या है, वो वहां पे आते हैं, तो वहां पढ़ लेना उसको, ठीक है। यहाँ में सिर्फ दो ही टाइप पढ़ने, एक होता है आपका डिस्गाइज या फिर हिडन अनएम्प्लॉयमेंट, एक होता है आपका सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट। तीसरा अगर आप ज्यादा ही है तो आप ओपन अनएम्प्लॉयमेंट होता है, वो क्या होता है वो भी मैं समझा दूंगी, ठीक है। चलिए जी, तो सबसे पहले डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट यानी हिडन अनएम्प्लॉयमेंट क्या है ये आपको पता है। डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट या हिडन मतलब छुपी हुई अनएम्प्लॉयमेंट का मतलब क्या है कि जब जरूरत से ज्यादा लोग काम कर रहे हो, ये स्पेशली गांवों में होती है डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट, स्पेशली खेती बाड़ी में होती है। जरूरत से ज्यादा लोग काम कर रहे हैं, मान लो एक खेत है जिसमें सिर्फ दस लोगों की रिक्वायरमेंट थी काम करने के लिए, लेकिन काम कर रहे हैं पंद्रह लोग, तो बाकी के जो पांच लोग हैं वो क्या है, डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट यानी हिडन अनएम्प्लॉयमेंट, छुपी हुई अनएम्प्लॉयमेंट है। देखने में तो लग रहा है पंद्रह लोग काम कर रहे हैं, बट एक्चुअल में वर्किंग नीड कितनी थी दस की, पांच लोग तो बस हिडन है। ये हिडन अनएम्प्लॉयमेंट, डिस्गाइज, छुपी हुई अनएम्प्लॉयमेंट, बस लगे हुए हैं काम पे, कुछ काम नहीं हो रहा इनसे, ठीक है। तो ये कहते हैं डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट या फिर हिडन अनएम्प्लॉयमेंट। When ये क्या situation, when more than the required persons are working, जब जरूरत से ज्यादा लोग काम कर रहे हो उसको हम क्या कह देते हैं, डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट। ये जनरली गांवों में होती है, एग्रीकल्चर में होती है, प्राइमरी सेक्टर यानी गांवों में ये प्रॉब्लम होती है, स्पेशली खेती बाड़ी में डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट होती है। सारा खानदान उस पर उसी खेती बाड़ी में लग जाता है, जरूरत से ज्यादा लोग काम कर रहे होते हैं, ठीक है। यही पांच लोग कोई और काम धंधा ढूंढ ले, कुछ और काम कर ले, तो घर में सोर्स ऑफ इनकम बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? जब खेत में जरूरत दस लोगों की है और पंद्रह लोग काम कर रहे हैं, बाकी के पांच लोग कोई और काम धंधा ढूंढ ले तो घर में सोर्स ऑफ इनकम बढ़ेगा ना, सीधी सी बात है। मानते हो, मानते हो ना? क्योंकि देखो जितने भी आमदनी हुई वो दस लोगों में बटे, दूसरा पंद्रह लोगों में बटे, तो पता हो अगर पंद्रह लोगों में बटेगा तो पर पर्सन पैसा जो है कम आएगा, तो वही है, बाकी के पांच लोग क्या है, कोई और काम ढूंढ ले, कोई और धंधा ढूंढ ले, सोर्स ऑफ इनकम बढ़ेगा घर का, ठीक है। चलिए जी, तो वही है। सो डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट का मीनिंग लिख देना सबसे पहले, ये कहाँ पाई जाती है, रूरल एरियाज में। तीसरा इसका एग्जाम्पल लिख देना, एग्जाम्पल जो मैंने बताया ना, एग्जाम्पल जरूर लिख देना। अब बात ये होती है कि क्या कारण है कि हमारे देश में डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट आती है। तो सबसे पहला जॉइंट फैमिली सिस्टम है। जॉइंट फैमिली सिस्टम मतलब क्या है, स्पेशली डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट होती क्या है, गांवों में होती है, खेती बाड़ी में होती है, रूरल एरियाज में होती है। जॉइंट फैमिली सिस्टम मतलब सारा खानदान गांवों में क्या होता है, एक खेती बाड़ी पे लग जाता है, बच्चे भी लग जाते हैं, चाचा भी, ताऊ भी, दादा दादी, ठीक है, सारे पापा, सारे के सारे सारे सारा खानदान एक ही बिजनेस में लग गया। जरूरत से ज्यादा लोग काम कर रहे हैं, इसलिए डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट। जरूरत सिर्फ दस लोगों की थी, काम पंद्रह लोग कर रहे हैं, बाकी के पांच लोग बिना बात के काम कर रहे हैं, कोई नीड ही नहीं उनकी, जरूरत ही नहीं उनकी। वो क्या डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट, हिडन है, छुपी हुई अनएम्प्लॉयमेंट। देखने में तो एम्प्लॉयड लग रहे हैं कि भाई वो जा रहा है, रोज जा रहा है, सुबह से लेके काम कर रहे हैं, बट एक्चुअल में नीड ही नहीं है उनकी।
वही पांच लोग कोई और धंधा ढूंढ ले, कोई और बिजनेस ढूंढ ले, तो घर का सोर्स ऑफ इनकम बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? तो वही जॉइंट फैमिली सिस्टम, पूरा खानदान एक में लगा हुआ। Next, due to expansion of family size, family sizes बढ़ रहे हैं, स्पेशली गांवों में क्या होता है, अवेयरनेस नहीं होती, फैमिली बढ़ती रहती है, दो से ज्यादा बच्चे कर लेते हैं, फैमिली साइजेस बढ़ते जा रहे हैं, इसलिए पर पर्सन जो होल्डिंग साइज है वो क्या हो रहा है, कंटिन्यूस टू श्रिंक। सीधी सी बात है, खेत तो उतना ही है, इस खेत में पांच लोग काम कर रहे थे पहले, अब वही इस खेत में दस लोग काम कर रहे हैं, तो पर पर्सन जो होल्डिंग साइज है वो कम होता जाएगा। जो इनकम है पहले पांच लोगों में बढ़ रही थी, वही इनकम दस लोगों में बढ़ रही है, तो पैसा भी कम आ रहा है, तो ये डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट है। नेक्स्ट है lack of job opportunities outside agriculture for the people of rural areas. Specially गांवों में लोगों के पास एक ही सोर्स ऑफ इनकम है, एक ही सोर्स ऑफ, अगर मैं बात करूँ सोर्स ऑफ EMPLOYMENT, वो क्या है, खेती बाड़ी। लोग खेती बाड़ी में लगे हुए हैं, तो सारा खाना सारे लोग खेती बाड़ी में लग जाते हैं, डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट हो जाती है, इसलिए ज़रूरत से ज़्यादा लोग उसी में काम कर रहे होते हैं। Next, two ways of tackling disguise unemployment, कि दो तरीके बताओ जिससे हम डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट को थोड़ा कंट्रोल कर सकते हैं। कैसे कंट्रोल किया जा सकता है? तो सबसे पहले शिफ्ट करो from farming to non farming activities, की लोगों को मोटिवेट करो, अवेयर करो कि तुम खेती बाड़ी ना करो, नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज की तरफ तुम शिफ्ट हो, जैसे कि एनिमल हस्बेंड्री करो, पशुपालन कर दो, गाय भैंस चराओ, उसको दूध वगैरह निकालो, मार्केट में बेचो, डेयरी वगैरह में बेचो और पैसा कमाओ। पशुपालन करो, हॉर्टिकल्चर कि सिर्फ क्रॉप्स ना गाओ, वीट राइस ये ना गाते हो, फ्रूट वेजिटेबल इन सब की प्रोडक्शन करो ताकि ज्यादा प्रोडक्शन होगी, ज्यादा पैसा कमा पाओगे। तो उनको बोला गया कि तुम सिर्फ आ, क्या कहते हैं, सिर्फ खेती बाड़ी ना करो, सिर्फ फार्मिंग एक्टिविटीज ना करो, नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज की तरफ भी जाओ, ठीक है। जैसे कि पशुपालन हो गया, फिशरीज होगी, हॉर्टिकल्चर हो गया, यहाँ पे भी तुम शिफ्ट करो, ठीक है। ताकि जो अगर बात कर रही हूँ मैं, मान लो एक खेत में सिर्फ दस लोगों की रिक्वायरमेंट थी, काम पंद्रह लोग कर रहे हैं, तो बाकी के जो पांच लोग हैं वो कोई और धंधा ढूंढ ले, कोई और धंधा ढूंढ ले, मतलब जैसे कि खेती, जैसे कि पशु चरा ले या कुछ भी कर ले, फिशरीज वगैरह के थ्रू कर ले, या हॉर्टिकल्चर कर ले, हॉर्टिकल्चर फार्मिंग कर ले, ये कर ले, जिससे सोर्स ऑफ इनकम बढ़ेगा घर का, ठीक है। तो वही शिफ्ट करो फार्मिंग से नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज में, क्योंकि सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि आज के टाइम में एग्रीकल्चर बहुत ज़्यादा बर्डन हो चुकी है, मतलब बहुत ज़्यादा, बहुत सारे लोग एग्रीकल्चर खेती बाड़ी पे डिपेंड है। इसके अलावा नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज भी, नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज की तरफ भी शिफ्ट करो। दूसरा क्या कारण है कि हम डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट को कंट्रोल कर सकते हैं? दूसरा क्या है, development of industries in urban area, कि भाई शहरों में इंडस्ट्रीज वगैरह डेवलप करो ताकि जो गांवों के लोग हैं वो शहरों में जा सके एक नौकरी करने के लिए, क्योंकि गांवों में क्या खेत खेती बाड़ी है, खेती बाड़ी में इतने लोग, सारे खानदान उसी पे, तो शहरों में नई नई इंडस्ट्रीज वगैरह खुले, ठीक है जी, जहाँ पे उनको काम मिले, अच्छी तनख्वाहें मिले, तो गांवों के लोग कुछ लोग कहाँ जाएंगे, शहरों की तरफ जाएंगे नौकरी वगैरह करने के लिए। इस चक्कर में गांवों में जो खेती बाड़ी पे जो इतनी ज़्यादा डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट थी, ज़रूरत से ज़्यादा लोग जो काम कर रहे थे वो थोड़ा कम हो सके, क्योंकि लोग शहरों में जाएंगे, शहरों में नौकरियां करेंगे, ठीक है। तो भाई ये दो कारण है जिससे आप टैकल कर सकते हो डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट को।
चलिए नेक्स्ट क्या होता है बेटा, सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट। सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट का मतलब क्या है कि सीजन के टाइम पे काम है, एम्प्लॉयड है, ऑफ सीजन आते ही बेरोजगार हो गए, काम नहीं है, ऑफ सीजन आया काम नहीं है, काम नहीं है तो उनको निकाल दिया जाता है नौकरी से। बहुत ज्यादा होता है, मान लो ये रूरल एरियाज में भी होता है और अर्बन एरियाज में भी होता है, गांवों में भी होता है और शहरों में भी होता है। गांवों में कैसा होता है, गांवों में मान लो मैं कोई क्रॉप उगा रही हूँ, मैं क्रॉप उगा रही हूँ, एग्जाम्पल लेती हूँ, मैं क्रॉप उगा रही हूँ जो पाँच से छह महीने उगी, ठीक है, जो कोई भी फसल उगा रही हूँ जो पाँच से छह महीने में उग गई वगैरह वगैरह, बाकी की जो पाँच से छह महीने है वो मैं क्या हूँ, बेरोजगार हूँ, कुछ फसल ही नहीं उग रही, समझ रहे हो। तो सीजनल, सीजन के टाइम पे काम है, काम है तो मैं काम, काम है तो बेरोजगार हूँ, ऑफ सीजन आते हैं काम नहीं है, काम नहीं है तो बेरोजगार, ठीक है। और अगर शहरों की बात करूँ तो शहरों में एक एक आइस फैक्ट्रीज होती है बर्फ़ बनाने वाली, ठीक है, वो क्यूब्स बनाती है बर्फ़ की, जो भी है आपने देखा होगा, ठीक है। वो फैक्ट्रीज क्या है, गर्मियों में उनका काम होता है तो गर्मियों में लेबर को अपॉइंट कर लेती है, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करती है। थोड़ी सी सर्दी आने लगती है, काम धंधा थोड़ा कम होने लग जाता है, कमी हो जाता है सर्दियों में आके, तो कितने लेबरों को निकाल देती है, बहुत होता है। और एक शुगर केन क्रशिंग एक फैक्ट्री होती है, अगर मैं बात करूँ इंडस्ट्री ले लो, जो शुगर केन को क्रश करके जो भी है चीनी वगैरह बनाने में जो भी इनका काम होता है, ठीक है, मान लो, ठीक है, तो ये भी सीजनल है, सीजन में काम होता है तो लोगों को अपॉइंट करती है, ऑफ सीजन हो जाता है तो उनको निकाल देती है। तो एग्जाम्पल मैं दे रही हूँ जस्ट, ठीक है। तो वही है सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट का मतलब क्या है, seasonal unemployment when people are not able to find job during some months of the year. कुछ महीने उनके पास काम होता है, कुछ महीने उनके पास कोई काम नहीं होता और वो कोई नौकरी नहीं ढूंढ पा रही होती, ठीक है। ये रूरल और अर्बन दोनों में पाई जाती है। जैसे एग्रीकल्चर फार्मिंग, ये तो आपको पता ही है, गाँवों में एग्रीकल्चर फार्मिंग, खेती बाड़ी करते वक्त ये वाला एग्जाम्पल डाल देना, ये तीसरा आपका एग्जाम्पल है, कोई भी एग्जाम्पल डाल देना कि खेती बाड़ी करते हैं तो पाँच छः महीने काम होता है तो एम्प्लॉयड होता है, बाकी के पाँच छः महीने ऑफ सीजन होता है, कोई काम नहीं होता तो निकाल दिए जाते हैं। और शहरों की बात करें तो शहरों में इंडस्ट्रीज वगैरह जो होती है, शुगर केन क्रशिंग हो गया या आइस फैक्ट्रीज वगैरह होगी, या कोई भी एग्जाम्पल दिख देना, सिर्फ ये नहीं और भी बहुत सारे एग्जाम्पल डाल सकते हो, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं ये होता क्या है, ये जो वर्कर्स होते हैं इन कामों में एक्टिविटीज में क्या होते हैं, एंगेज होते हैं, remains occupied for few months, कुछ महीने इनके पास काम होता है। जैसे आइस फैक्ट्री है, गर्मियों के जितने टाइम गर्मी है, मान लो छह महीने अगर मैं बात करूँ, सात महीने मान लो गर्मी है, बाकी के महीने क्या है, बेरोजगार हो गए, ठीक है जी। तो क्यों कुछ महीने तक इनके पास काम होता है साल में, और बाकी के जो महीने हैं वो क्या रहते हैं, अनएम्प्लॉयड रहते हैं। यानी जब सीजन का टाइम है तो काम है, जब ऑफ सीजन आ जाए तो कोई काम नहीं है, अनएम्प्लॉयड हो जाते हैं। चलिए जी नेक्स्ट क्या है बेटा आपका, आ, ये आपको एक बॉक्स में मिलेगा, एक बॉक्स में मिल जाएगा आपकी किताब में, एक बॉक्स होगा, तीन एक पॉइंट याद कर लेना, चार पॉइंट्स है। डेटा सोर्स ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट, कि हमारे देश में कितनी बेरोजगारी है उसका डेटा कौन कलेक्ट करता है, कितने देश में बेरोजगारी है, कितने लोगों के पास काम है, कितने लोग बेरोजगार है, जो ये डेटा है वो डेटा कौन कलेक्ट करता है। तो सबसे पहला जो डेटा कलेक्ट किया जाता है वो report of census of India. Census of India वो है जो देश की जनगणना करती है कि देश में कितनी पॉपुलेशन है, तो ये डेटा भी कलेक्ट करती है कि देश में कितने लोग बेरोजगार है, कितने लोगों के पास काम है, अनएम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड डेटा कलेक्ट करती है। दूसरा एन एस ओ के द्वारा भी डेटा कलेक्ट किया जाता है। N S O national statistical office, N S O के द्वारा भी जो है डेटा कलेक्ट किया जाता है कि देश में कितनी EMPLOYMENT है, कितनी अनएम्प्लॉयमेंट है, तो ये भी डेटा कलेक्ट करती है अनएम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड। तीसरा, annual report of periodic labour force survey, ये भी डेटा कलेक्ट करती है। ये भी अगर मैं बात करूं, ये भी सर्वे करती है लेबर फोर्स, मतलब डेटा कलेक्ट करती है। लेबर फोर्स में दोनों आते हैं ना, कितने लोग एम्प्लॉयड है कितने लोग अनएम्प्लॉयमेंट एम्प्लॉयड है, दोनों से रिलेटेड डेटा कलेक्ट करती है कि देश में कितने लोग काम कर रहे हैं कितने लोग जो बेरोजगार है, इससे रिलेटेड डेटा कलेक्ट करती है। नेक्स्ट आपका Directorate General of Employment and Training data of registration with Employment Exchange, आप बस इतना लिख सकते हो इसको, डायरेक्ट जनरल ऑफ EMPLOYMENT इतना लिख सकते हो। तो ये भी जो है डेटा कलेक्ट करती है कि देश में कितने एम्प्लॉयड लोग हैं, कितने अनएम्प्लॉयड लोग हैं, तो इससे रिलेटेड वो डेटा कलेक्ट करती है। चारों में से कोई भी तीन याद कर लेना बस बहुत है, एनी थ्री जो आसान लगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या आपका causes of increasing unemployment in India, कि हमारे देश में इतनी ज्यादा जो बेरोजगारी बढ़ रही है, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रही है, तो उसके कारण क्या है, कितने ज्यादा बेरोजगारी बढ़ने के कारण क्या है? सबसे पहले स्लो इकोनॉमिक ग्रोथ, कि हमारे देश में ग्रोथ कम हो रही है। ग्रोथ कम होने का मतलब है जी डी पी कम हो रही है, जी डी पी कम होने का मतलब है प्रोडक्शन कम हो रही है। अगर देश में प्रोडक्शन ही कम हो रही है तो EMPLOYMENT अपॉर्चुनिटीज भी क्या होंगी, कम होगी। इस चक्कर में हमारे देश में बहुत ही ज्यादा अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम बढ़ रही है। क्लियर है। दूसरा, रैपिड ग्रोथ ऑफ पॉपुलेशन, देश में पॉपुलेशन बहुत ज्यादा बढ़ रही है, जनसंख्या बहुत बढ़ रही है, नौकरियां उतनी नहीं है, तो इस चक्कर में कितने लोग हैं जिनको नौकरियां नहीं मिल पाती, बेरोजगार रह जाते हैं, अनएम्प्लॉयड। यही कारण है कि बहुत ज्यादा अनएम्प्लॉयमेंट है, जनसंख्या ज्यादा है, नौकरियां इतनी नहीं है, और इस चक्कर में कितने लोगों को मिलेगी, कितने लोगों को मिल जाएगी, तो किस कितने लोग जो है बेरोजगार रह जाते हैं। नेक्स्ट है एग्रीकल्चर एक सीजनल ऑक्यूपेशन है। एग्रीकल्चर खेती बाड़ी एक सीजनल है। मान लो कोई भी फसल है वो पांच छह महीने उगती है, बाकी के पांच छह महीने जो है कोई फसल नहीं उग रही तो लोग बेरोजगार रह जाते हैं, कोई सोर्स नहीं है इनकम का उनके पास, ठीक है। लैक ऑफ इरिगेशन फैसिलिटीज, वो अभी भी गांवों में बहुत से एरियाज है जहाँ पे इरिगेशन फैसिलिटीज नहीं है, कोई कुआं नहीं है, ठीक है, और कोई ट्यूबवेल फैसिलिटीज नहीं। आज भी वो बरसों रे मेगा मेगा बारिश पे डिपेंड है, रेनफॉल पे डिपेंडेंसी आज भी, ठीक है जी, रेनफॉल पे डिपेंडेंसी है। तो भाई बारिश आ गई तो फसल उग गई, फसल उग गई तो मतलब एक तरह से तो सीधी सी बात है, बारिश आ गई तो फसल उगा पा रहे हैं, प्रोडक्शन कर पा रहे हैं, और प्रोडक्शन कर पा रहे हैं तो यानी बेरोजगार, मतलब काम है उनके पास, एम्प्लॉयड है। देखो बारिश है, बारिश है तो प्रोडक्शन हो रही है, प्रोडक्शन हो रही है तो एम्प्लॉयड है। अगर बारिश आई नहीं, सूखा पड़ गया, बारिश नहीं है, बारिश नहीं तो फसल नहीं उगा पा रहे, प्रोडक्शन नहीं कर पा रहे, प्रोडक्शन नहीं कर पा रहे तो कितने लोग बेरोजगार हो जाते हैं। तो वही है लैक ऑफ इरिगेशन फैसिलिटीज भी हमारे देश में, पानी की प्रॉब्लम है, रेनफॉल पे डिपेंड है बहुत सारे फार्मर्स, तो अगर रेनफॉल आ जाती है, बारिश आ जाती है तो फसल उगा पाते हैं और कितने लोग काम कर पाते हैं, यानी लोग एम्प्लॉयड हो पाते हैं। कई बार बारिश नहीं आ पाती, फसल ही नहीं उग पाती तो बेरोजगार हो जाते, कोई काम ही नहीं होता क्योंकि फसल ही नहीं उग पा रही। चलिए जी नेक्स्ट क्या है, जॉइंट फैमिली सिस्टम, की पूरा खानदान एक ही बिजनेस पे लग जाता है, चाहे गांवों में भी देख लो एग्रीकल्चर पे पूरा खानदान लग जाता है, ठीक है, जिसे डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट शहरों में भी होता है, एक फैमिली बिजनेस है, सारा खानदान उसी पे लगा हुआ है।
जरूरत से ज्यादा लोग लगे हुए हैं, ये भी होता है, ठीक है। चलिए, जिससे डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम आती है। नेक्स्ट है decline of cottage and small industries. आज हमारे देश में एम एन सीज वगैरह आ गई, मल्टीनेशनल कंपनीज आ गई, तो जो छोटी छोटी इंडस्ट्रीज हमारे देश की वो बंद होती जा रही है। और यही इंडस्ट्रीज है जो लेबर का यूज करती है, लेबर इंटेंसिव टेक्नोलॉजी का यूज करती है, लेबर इंटेंसिव टेक्नोलॉजी का यूज करती है, यानी लेबर का यूज करती है प्रोडक्शन को करते हुए, और बहुत ज्यादा एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज जनरेट करती है। और ये इंडस्ट्रीज अब बंद होती जा रही है, क्यों? क्योंकि एम एन सीज आ गई है, मल्टीनेशनल कंपनीज आ गई, लोग उनका प्रोडक्ट खरीद रहे हैं, कंपटीशन इतना बढ़ गया, लोगों को उनके प्रोडक्ट ज्यादा पसंद आ रहे हैं क्योंकि वो मशीनों से बनाते हैं, अच्छी क्वालिटी के प्रोडक्ट होते हैं, कम प्राइस पे मशीनों से बनाते हैं, ठीक है, ज्यादा प्रोडक्शन कर पाते हैं वो, ठीक है जी। और ये ये क्या है, लेबर का यूज करती है, ये ज्यादा प्रोडक्शन नहीं कर पाती, मान रहे हो? तो वही है, आज हमारे देश में एम एन सीज आने की वजह से लोग उनके प्रोडक्ट ज्यादा पसंद कर रहे हैं, इनके प्रोडक्ट पसंद नहीं कर रहे, ये नुकसान में जा रही है, लॉसेस में जा रही है, तो बंद होती जा रही है। और यही इंडस्ट्रीज है जो लेबर का यूज करती है, लेबर इंटेंसिव टेक्नोलॉजी का यूज करती है, ठीक है। और यही कारण है अब ये बंद होती जा रही है तो कितने लोग बेरोजगार होते जा रहे हैं, क्योंकि वो तो मशीनों को यूज करती है प्रोडक्शन करते हुए। Next, low savings and investment. आज सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये भी है कि लोगों के पास पैसा ही कम है, पैसा कम है तो सेविंग्स ही कम है। जितना पैसा कमाते हैं खर्च लिया, सेव कम किया, होता है ना, जितना मैं पैसा कमाऊंगी उसका कुछ पोर्शन मैं खर्चूंगी, उसका कुछ पोर्शन मैं बचाऊंगी, सेव करूंगी, कंज्यूम करूंगी और सेव करूंगी, ठीक है। तो लोगों की सेविंग्स ही कम है, पैसा ही सेव कम है। इस चक्कर में जब पैसा ही कम है उनके पास तो वो इन्वेस्ट कम कर पा रहे, अपने बिजनेस में कम इन्वेस्ट कर पा रहे। बिजनेस में इन्वेस्ट कम करने का मतलब है रॉ मटेरियल वगैरह कम खरीद पा रहे। अब जब रॉ मटेरियल वगैरह कम खरीद रहे तो प्रोडक्शन कम, प्रोडक्शन कम तो कितने लोग जो है बेरोजगार हो जाते हैं, निकाल दिए जाते हैं क्योंकि प्रोडक्शन ही नहीं होती। तो वही बात है, बहुत सारे बिजनेसमैन हैं जिनके पास पैसा ही नहीं है, सेविंग्स ही नहीं है, इसलिए वो इन्वेस्टमेंट भी कम कर रहे हैं, लो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। लो इन्वेस्टमेंट करने का मतलब रॉ मटेरियल वगैरह कम खरीद रहे हैं, रॉ मटेरियल कम खरीद रहे हैं तो प्रोडक्शन कम हो रही है, प्रोडक्शन कम हो रही है तो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज भी कम होगी, लोगों के पास काम धंधा भी कम, और कितने लोग हैं बेरोजगार भी हो जाते हैं क्योंकि प्रोडक्शन कम हो रही है तो बहुत लोगों को निकाल दिया जाता है। Next, limited mobility of labour. आज हमारे देश में बहुत सारे लोग हैं जो मोबिलिटी मतलब जो माइग्रेट ही नहीं हो रहे, शिफ्ट ही नहीं हो रहे एक जगह से दूसरी जगह। मोबिलिटी मतलब मूवमेंट करना, शिफ्ट होना एक जगह से दूसरी जगह। बहुत सी लेबर है जो मोबिलिटी मतलब नहीं कर पाती, मतलब शिफ्ट नहीं कर पाती एक जगह से दूसरी जगह, स्पेशली गांवों के लोग, क्योंकि उनको लगता है यार शहरों में जाऊंगा पता नहीं एडजस्ट कर पाऊंगा नहीं कर पाऊंगा, शहरों का कल्चर मैं अडॉप्ट कर पाऊंगा, ठीक है। उनको लगता है यार अपना परिवार छोड़ के जाने का मन नहीं करता। तो बहुत सारे लोग हैं जो शिफ्ट ही नहीं कर पाते एक जगह से दूसरी जगह इन सर्च ऑफ जॉब। इस चक्कर में वो गाँवों में पड़े रह जाते हैं और बेरोजगार रह जाते हैं। बहुत सारे लोग हैं गाँवों के जो शहर में शिफ्ट नहीं कर पाते, गाँवों में पड़े रह जाते क्योंकि फैमिली को छोड़ने का मन नहीं करता है, जो भी रीजन से नहीं जा पाते, इस चक्कर में बेरोजगार रह जाते हैं, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रही है। Next, capital intensive technology. आज हमारी जो इंडस्ट्रीज है वो कैपिटल इंटेंसिव टेक्नोलॉजी पे फोकस कर रही है, मशीनों को ज्यादा यूज कर रही है प्रोडक्शन को करते वक्त, ना कि लेबर, ठीक है जी, सीधी सी बात है। और इस चक्कर में बहुत सारे लोग हैं जिनको एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज नहीं मिल पाती, और हमारे देश में अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ने का सबसे बड़ा कारण ये भी है कि लोगों के पास काम क्यों नहीं है, क्योंकि मशीनों से प्रोडक्शन हो रही है, लेबर से नहीं हो रही, ठीक है।
चलिए, तो ये आपके कुछ पॉइंट्स थे जो हमने डिस्कस कर लिए। अब जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बड़े ध्यान समझ लीजिए, ठीक है, जल्दी जल्दी करते हैं खत्म, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। आगे जो बेटा आपका सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है आपका role of government to reduce unemployment, यानी अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम को खत्म करने के लिए गवर्नमेंट क्या रोल प्ले करती है, गवर्नमेंट ऐसा क्या काम करती है कि देश में अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम, जो बेरोजगारी है हमारे देश में, उसको कंट्रोल कर सके, उसको खत्म कर सके। तो गवर्नमेंट बहुत तरीके से एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज जनरेट करती है। एक करती है डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट, एक करती है इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करती है गवर्नमेंट, और तीसरा बहुत सारी गवर्नमेंट ने पॉलिसीज वगैरह निकाली है, बहुत सारे प्रोग्राम्स वगैरह गवर्नमेंट ने निकाले ताकि एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज को जनरेट कर सके। तो सबसे पहले गवर्नमेंट डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट कैसे जनरेट करती है देश में, direct employment by the government मतलब कैसे government direct employment opportunity generate करती है। बहुत सारी सरकारियां नौकरियां निकालती है, वैकेंसीज वगैरह निकालती है सरकारी डिपार्टमेंट्स वगैरह में, चाहे टीचर की वैकेंसीज निकालती है या कोई भी कहीं पे भी गवर्नमेंट जॉब्स की बहुत सारी वैकेंसीज वगैरह निकालती है। तो इससे गवर्नमेंट क्या है, एक डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करती है, ठीक है जी, समझ गए। तो वही है, तो गवर्नमेंट प्रोवाइड डायरेक्ट रिक्रूट करती है, डायरेक्टली रिक्रूट करती है by employing people in various department, different different departments के लिए, डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स के लिए बहुत से लोगों को क्या करती है, रिक्रूट करती है, बहुत से लोगों को एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज क्या करती है, प्रोवाइड करती है। और इस टाइप के एम्प्लॉयमेंट को हम क्या कहते हैं, direct employment by the government. Directly recruit करती है नौकरियों के लिए डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स के लिए। पहला हो गया डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करती है। दूसरा इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट कैसे क्रिएट करती है? इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट का मतलब है कि डायरेक्टली नौकरी नहीं निकाल रही, डायरेक्टली नौकरी निकालना मतलब सरकारी नौकरियां वगैरह निकालना, वैकेंसीज वगैरह निकालना। इनडायरेक्ट तरीके से लोगों को कैसे काम प्रोवाइड करती है? तो कई बार क्या होता है कि मान लो एक गवर्नमेंट की इंडस्ट्रीज है, मान लो एक गवर्नमेंट की इंडस्ट्रीज है, कहाँ पे लिखूं मैं, यहाँ पे लिखती हूँ। मान लो एक गवर्नमेंट की इंडस्ट्रीज है, अब गवर्नमेंट की इंडस्ट्रीज है, फैक्ट्रीज है, तो अब गवर्नमेंट को रॉ मटेरियल वगैरह तो चाहिए होगा, प्रोडक्शन करनी है, प्रोडक्शन करनी है, तो गवर्नमेंट पता क्या करती है, रॉ मटेरियल कहाँ से खरीदती है, किसी प्राइवेट सेक्टर से खरीद लेती है, किसी प्राइवेट फैक्ट्रीज वालों से, प्राइवेट सेक्टर से खरीद लेती है रॉ मटेरियल। अब रॉ मटेरियल खरीद रही है, ज्यादा प्रोडक्शन कर रही है, तो बहुत सारे लोगों को एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज मिलेगी, पहली चीज। दूसरा, किसी प्राइवेट सेक्टर से खरीद रही है तो प्राइवेट सेक्टर की सेल बढ़ गई, प्राइवेट सेक्टर की सेल बढ़ गई, सीधी सी बात है। तो प्राइवेट सेक्टर वाले भी और ज्यादा एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज जनरेट करेंगे ताकि वो ज्यादा से ज्यादा रॉ मटेरियल बना पाए। तो इनडायरेक्ट तरीके से एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज जनरेट करती है, डायरेक्ट नहीं करी, इनडायरेक्ट। कि गवर्नमेंट ने क्या किया, रॉ मटेरियल किसी प्राइवेट सेक्टर से खरीदा प्रोडक्शन को करने के लिए। अब प्राइवेट सेक्टर से खरीद रहे हैं तो प्राइवेट सेक्टर की सेल बढ़ गई। अब प्राइवेट सेक्टर क्या करेगा, ज्यादा ज्यादा रॉ मटेरियल बनाने के लिए ज्यादा ज्यादा एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज जनरेट करेगा। तो गवर्नमेंट ने इनडायरेक्ट तरीके से एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज जनरेट करी। तो इस तरीके से गवर्नमेंट इनडायरेक्ट तरीके से एम्प्लॉयमेंट इनडायरेक्ट तरीके से एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज जनरेट करती है। जैसे कि गवर्नमेंट क्या करती है, कई बार also buys raw material from the private enterprises. कई बार जो है गवर्नमेंट प्राइवेट कंपनी वाले से, प्राइवेट फैक्ट्रीज या प्राइवेट एंटरप्राइजेस से क्या करती है, रॉ मटेरियल खरीद लेती है for increasing their production, production को बढ़ाने के लिए। अब होता कैसे, as a result the number of employment opportunities in the economy will increase. देखो सीधी सी बात है, गवर्नमेंट ने रॉ मटेरियल किससे खरीदा, प्राइवेट सेक्टर से। अब प्राइवेट सेक्टर की क्या बढ़ेगी, सेल बढ़ेगी, तो प्राइवेट सेक्टर और ज्यादा एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करेगा। मानते हो, रॉ मटेरियल ज्यादा ज्यादा बनाएगा ना तो और ज्यादा एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करेगा, जिससे हमारे देश में एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज बढ़ेगी। तो वही बात करें, जिससे होगा क्या, नंबर ऑफ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज हमारे देश में क्या होगी, बढ़ेगी। और इसी को this increase in employment को हम क्या बोल देते हैं, indirect employment by the government भी बोल देते हैं। जो हमारे देश में एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज बढ़ रही है, बढ़ रही है ना, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर और ज्यादा एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी जनरेट करेगा, उससे क्या होगा, हमारे देश में इनडायरेक्ट तरीके से जो गवर्नमेंट है वो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज को जनरेट कर रही है। डायरेक्टली नहीं कर रही, इनडायरेक्ट तरीके से कर रही। डायरेक्टली समझ गए, इनडायरेक्ट समझ गए, ठीक है। तीसरा, कैसे गवर्नमेंट एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी जनरेट करती है, गवर्नमेंट बहुत सारे प्रोग्राम्स वगैरह लेके आई है। कौन कौन से प्रोग्राम्स है, government has launch various employment generation programme, जैसे कि एमजी नरेगा हो गया, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee M G NREGA, Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana, पता नहीं कितनी सारी योजनाएं, कितने सारे प्रोग्राम्स वगैरह लेके आई है ताकि देश में एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज को जनरेट कर सके। जब हम आगे डिस्कस करेंगे, एक एक प्रोग्राम को डिस्कस करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, अब कुछ रिसेंटली इनिशिएटिव लिया गवर्नमेंट ने, कुछ रिसेंटली कुछ प्रोग्राम्स वगैरह लेके आई है। वो कौन कौन से रिसेंटली आए हैं, एक है आपका आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना, make in India, startup India, skill India, ये सारे कुछ प्रोग्राम्स हैं जो recent are the are some recent initiatives taken by the government. Recently अभी अभी गवर्नमेंट ने, मतलब कुछ साल पहले ही, मतलब बहुत ज्यादा समय नहीं हुआ, रिसेंटली गवर्नमेंट ने कुछ इनिशिएटिव्स लिए हैं ताकि देश में एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज को क्या किया जा सके, जनरेट किया जा सके। तो आप ये जरूर लिख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार मार्क कर लीजिए कि गवर्नमेंट ऐसा क्या करती है ताकि एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज को जनरेट कर पाए। यानी अगर मैं बात करूं अनएम्प्लॉयमेंट प्रॉब्लम को खत्म करने के लिए गवर्नमेंट क्या करती है, तो सबसे पहले डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट जनरेट करती है, इनडायरेक्ट तरीके से भी एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी जनरेट करती है। बहुत सारे प्रोग्राम्स लेके आई है गवर्नमेंट ताकि एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज को जनरेट करे। अब कुछ रिसेंट इनिशिएटिव्स भी गवर्नमेंट ने लिए ताकि एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज को जनरेट कर सके, ठीक है। चलिए जी, अब क्या क्या प्रोग्राम्स हैं अब हम बात करेंगे। अगर आप देखोगे बिल्कुल चैप्टर के एंड में बहुत सारे प्रोग्राम्स होंगे, ठीक है, अब हम उसकी बात करते हैं। तो सबसे पहले क्या है, कुछ एग्जिस्टिंग प्रोग्राम जो गवर्नमेंट ने बनाए थे लेकिन वो आज एक्टिव नहीं है, आज एक्टिव नहीं है, तो बस आपको सिर्फ नाम याद रखना है, इसको डिटेल नहीं करना, इसमें तो कोई क्वेश्चन नहीं आएगा, सिर्फ नाम पढ़ लेना क्योंकि ये प्रोग्राम्स एक्टिव नहीं है, आज नहीं चल रहे, ठीक है। ये पहले लेके आए थे, एम्प्लॉयमेंट को बढ़ाना इनका ऑब्जेक्टिव था, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज को बढ़ाना ही इन प्रोग्राम्स का ऑब्जेक्टिव था, लेकिन ये आज प्रोग्राम जो है वर्किंग नहीं है, ठीक है। क्या क्या प्रोग्राम्स है बस नाम नाम पढ़ लेना, नाम नाम जरूर पढ़ लेना। जैसे कि प्राइम मिनिस्टर रोजगार योजना था जो गवर्नमेंट लेके आई थी एम्प्लॉयमेंट को जनरेट करने के लिए।
लेकिन आज एक्टिव नहीं है। स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना हो गया, ठीक है, नाम नाम पढ़ लेना बस। Rural employment generation programme, rural areas में employment को जनरेट करने का प्रोग्राम था, ठीक है, ये सारी चीजें। शहरी मतलब शहरों के लिए रोजगार मतलब employment जनरेट करने का था ये, ठीक है, ये सारी चीजें। रोजगार का मतलब employment को जनरेट करने के लिए गवर्नमेंट ने योजना निकाली थी, यानी employment को जनरेट करने के लिए। स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना, ये सारे जो योजनाएं हैं, गवर्नमेंट का जो ऑब्जेक्टिव था वो सिर्फ सिर्फ employment अपॉर्चुनिटीज को ही जनरेट करना था। बस नाम नाम पढ़ लेना, बस अंदर की डिटेल आपको नहीं करनी। अब जो आगे हम पढ़ रहे हैं, गवर्नमेंट ने कुछ प्रोग्राम्स लेके आई थी लेकिन वो आज एक्टिव है, यानी वो आज भी चल रही है। ऐसी प्रोग्राम जो गवर्नमेंट लेके आई थी जो आज भी चल रही है, तो हम उसको डिस्कस करेंगे। वो वाली नहीं कर रहे क्योंकि वो एक्टिव नहीं, ये वाली हम करेंगे। और कुछ इनिशिएटिव जो गवर्नमेंट ने लिए, रिसेंट इनिशिएटिव, उसको भी हम डिस्कस करेंगे, एक एक करेंगे। चलिए, सबसे पहला एमजी नरेगा आया था, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act M G NREGA, ये तो आपको पता ही। ये मेन ऑब्जेक्टिव क्या था? गांवों में employment अपॉर्चुनिटीज जनरेट करना, रूरल एरियाज में employment अपॉर्चुनिटीज को जनरेट करना। गवर्नमेंट क्या करती थी, सौ दिनों तक, हंड्रेड डेज तक गारंटेड employment अपॉर्चुनिटीज या फिर गारंटेड employment अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करती थी लोगों को। कौन से लोगों को? गांवों में लोगों को हंड्रेड डेज तक गारंटेड employment अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करती थी। और किस वेज पे प्रोवाइड करती थी? जो मार्केट में चल रहा है ना वेज रेट, उस वेज रेट पे प्रोवाइड करती थी, ठीक है। तो वही है। तो एमजी नरेगा आया कब था, लॉन्च कब हुआ था, तो याद रख लेना, ईयर्स वगैरह अच्छे से याद कर लेना बेटा, आ जाता है। सीयूईटी के लिए भी इंपॉर्टेंट है और बोर्ड्स के एग्जाम में भी कई बार आ जाता है, ठीक है। तो एमजी नरेगा कब आया था? दो हज़ार पांच में आया था, but came into force on second Feb दो हज़ार छह। केम इनटू फोर्स का मतलब है कि लॉन्च तो दो हज़ार पांच में हो गया था गवर्नमेंट के द्वारा, लेकिन लोगों को employment अपॉर्चुनिटीज मिलना कब शुरू हुई थी इस इस योजना के थ्रू अगर मैं बात करूं तो वो कब से शुरू हुई थी? सेकेंड फेब दो हज़ार छह से शुरू हो गई थी लोगों को नौकरियां मिलना, काम मिलना। अंडर this act, इस एक्ट के थ्रू क्या होता है, ऐसे लोग जो काम करना चाहते हैं at the minimum wage rate, जो भी wage rate, minimum wage rate जो भी गवर्नमेंट डिसाइड करती है वेज रेट, उस वेज रेट पे काम करने के लिए तैयार है, उनको गवर्नमेंट क्या ऑफर करती है? Guaranteed minimum period of hundred days, guaranteed employment provide करती है मिनिमम पीरियड ऑफ सौ दिन, कम से कम सौ दिनों के लिए उनको गारंटेड employment अपॉर्चुनिटीज गवर्नमेंट क्या करती है, प्रोवाइड करती है। चलिए जी, नेक्स्ट क्या है आपका? नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन, जिसको हम बोलते हैं N R L M, national rural livelihood mission. तो देखो रूरल एरियाज की था, रूरल एरियाज में employment अपॉर्चुनिटीज को जनरेट करना था ताकि लोग क्या है अपना लाइवलीहुड कर सके, अपना सर्वाइवल कर सके, ठीक है, सीधी सी बात। तो ये क्या है, इस स्कीम का एक और नेम था, याद रख लेना, क्वेश्चन आ जाता है, N R national rural livelihood mission is also known as option, याद रख लेना आजीविका बोला जाता है इसका। हम एक और नेम है वो क्या है, आजीविका। मेन ऑब्जेक्टिव क्या था इस एन आर एल एम का? मेन ऑब्जेक्टिव क्या था? सेल्फ employment को क्रिएट करना। सेल्फ employment का मतलब क्या है, लोग आत्मनिर्भर हो जाए, मतलब सेल्फ एम्प्लॉयड हो जाए। गवर्नमेंट क्या करती थी, लोगों को, ऐसे लोग जो अपना खुद का कोई बिजनेस खोलना चाहते हैं, सेल्फ एम्प्लॉयड होना चाहते हैं, उनको लोन वगैरह प्रोवाइड करती थी, बहुत ही कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पर उनको लोन वगैरह प्रोवाइड करती थी, ताकि वो जो लोग हैं अपना कोई छोटा मोटा बिजनेस खोल सके और सेल्फ एम्प्लॉयड हो सके। कौन से लोगों को? गांवों में लोगों को, गांवों में जो लोग हैं अपना कोई छोटा मोटा बिजनेस खोलना चाहते हैं तो उनको लोन वगैरह प्रोवाइड करती थी बहुत ही कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे, ताकि लोग जो अपना कोई छोटा मोटा बिजनेस खोल सके और सेल्फ एम्प्लॉयड हो सके। तो गवर्नमेंट का मेन ऑब्जेक्टिव ही यही था, सेल्फ EMPLOYMENT को जनरेट करना। कितने लोगों को सेल्फ एम्प्लॉयड करना? टू नाइंटी लाख पीपल, गांवों में नब्बे लाख लोगों को सेल्फ एम्प्लॉयड करना, नब्बे लाख लोगों को जो भी फाइनेंशियल हेल्प प्रोवाइड करना ताकि वो कोई छोटा मोटा बिजनेस खोल सके और सेल्फ एम्प्लॉयड हो सके। उसके बाद क्या हुआ? The program has now been renamed as Deen Dayal Antyodaya Yojana. अब ये जो एन आर एल एम है यानी नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन है, इसका नया नाम रख दिया गया है, वो क्या है? दीन दयाल अंत्योदय योजना। याद रखना, नेशनल रूरल लाइवलीहुड का एक और नेम है आजीविका, इसको रीनेम कर दिया गया है, उसका नया नाम क्या रख दिया गया है? दीन दयाल अंत्योदय योजना। ये चीजें थोड़ा सा याद कर लेना, आ जाती है सी यू ई टी के लिए तो स्पेशली याद कर लेना, ठीक है, सी यू ई टी के लिए तो स्पेशली इसको याद कर लेना। चलिए नेक्स्ट क्या है? प्रधानमंत्री। ऑब्वियसली यहां से पता चल रहा है ये जो योजना है वो किसने निकाली है? प्रधानमंत्री के द्वारा ये योजना निकाली गई है। प्रधानमंत्री ग्राम, ग्राम का मतलब क्या है? रूरल एरिया, सड़क मतलब रोड्स के लिए। जो गांवों में बहुत से गांव हैं जहां पे प्रॉपर रोड्स कनेक्टिविटी नहीं है, ऑल वेदर रोड्स नहीं है, मतलब ऑल वेदर रोड्स का मतलब है कि हर मौसम में हर वेदर में चलने वाली रोड्स नहीं है, बारिश आ जाए दलदल मच जाता था, ये हालत होती थी सड़कों की, ठीक है। तो रोड्स कनेक्टिविटी नहीं है कि जिसकी वजह से गांवों के लोग शहरों तक आ सके, मुश्किल होती थी। तो उनका मेन ऑब्जेक्टिव क्या था गवर्नमेंट का कि रोड्स बनाना, रोड्स की कनेक्टिविटी लेके आना रूरल से अर्बन एरिया में, ताकि जिससे अब रोड्स बनेंगी तो कितने लोगों को काम मिलेगा, यानी कितने ज्यादा लोगों को एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज जनरेट होगी। तो वही है, गांवों में सड़कें बनवाना ताकि लोगों को काम मिले उससे, ठीक है। तो it was launch, कब हुआ था? दिसंबर दो हज़ार में जो है लॉन्च हुआ था। मेन ऑब्जेक्टिव क्या था इसको? मेन ऑब्जेक्टिव था प्रोवाइड करना single all weather road connectivity को प्रोवाइड करना। ऑल वेदर रोड कनेक्टिविटी मतलब ऐसी सड़कें बनाना जो हर मौसम में हर वेदर में चल सके, चाहे बारिश का मौसम है, चाहे सर्दियों का, चाहे गर्मियों का। टू अनकनेक्टेड एरियाज, क्योंकि गांव में बहुत ज्यादा अनकनेक्टेड एरियाज यानी रूरल और अर्बन एरियाज कनेक्टेड ही नहीं थे, लोगों को दिक्कत आती थी गांवों से शहरों तक जाने में। तो एक ऑल वेदर रोड बनवाना गांवों से शहरों तक, ताकि लोग इजिली गांवों से शहरों तक जा सके, ठीक है। अब सड़कें बनेगी तो कितने ज्यादा लोगों को एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज मिलेगी। सो जनरेशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट ही जो था वो एक मेन ऑब्जेक्टिव था इस प्रोग्राम का। मेन ऑब्जेक्टिव इस प्रोग्राम का क्या था कि एम्प्लॉयमेंट को क्या करना, जनरेट करना। इस प्रोग्राम का या इस योजना का मेन ऑब्जेक्टिव क्या था? एम्प्लॉयमेंट को जनरेट करना, लोगों को काम देना। तो हम वही बात कर रहे हैं, वही हम बात कर रहे हैं। अगर आपको याद हो मैंने जो बात करी कि क्या क्या गवर्नमेंट कर रही है, ताकि देश में अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम खत्म हो। डायरेक्ट EMPLOYMENT समझ गए, इनडायरेक्ट समझ गए। इसके अलावा मैंने क्या बोला था, बहुत सारी प्रोग्राम्स वगैरह गवर्नमेंट बनाती है, ये सारी प्रोग्राम गवर्नमेंट बनाती है ताकि देश में लोगों को काम मिले, EMPLOYMENT मिले, ठीक है। अब कुछ रिसेंट इनिशिएटिव्स लिए गवर्नमेंट, कुछ रिसेंटली गवर्नमेंट ने इनिशिएटिव्स लिए ताकि देश में गवर्नमेंट के द्वारा कुछ रिसेंटली इनिशिएटिव लिए गवर्नमेंट ने ताकि देश में क्या हो, EMPLOYMENT अपॉर्चुनिटीज बढ़े। तो क्या क्या इनिशिएटिव्स लिए जल्दी जल्दी देख लेते हैं। सबसे पहले आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना, जिसको ए बी आर वाई भी बोलते हैं, आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना। देखो ये ध्यान समझिए, ये योजना आई कब थी? दो हज़ार बीस के अंदर गवर्नमेंट लेके आई थी। सुना भी होगा आपने इसका नाम, अभी आई है रिसेंटली, ज्यादा समय नहीं हुआ, कोरोना के समय में आई थी। देश को आत्मनिर्भर बनाना, यानी जो हमारा देश है वो सेल्फ रिलायंट हो जाए, सेल्फ सफिशिएंट हो जाए, हमें किसी भी और कंट्रीज पे डिपेंड ना होना, हम अपना कोई खुद का बिजनेस वगैरह खोले, सेल्फ रिलायंट हो, ठीक है। आत्मनिर्भर भारत बोलती थी ना गवर्नमेंट, आत्मनिर्भर भारत है ना, आत्मनिर्भर भारत रोजगार मतलब EMPLOYMENT अपॉर्चुनिटीज को जनरेट करना मेन ऑब्जेक्टिव था गवर्नमेंट का। तो मेन ऑब्जेक्टिव क्या था इस योजना का? न्यू EMPLOYMENT को जनरेट करना, नए नए लोगों को EMPLOYMENT अपॉर्चुनिटी जनरेट करना, जो हमारे देश की युवा पीढ़ी है, यूथ है, फ्रेश टैलेंट है, नया टैलेंट है, जो अभी स्किल्ड लोग हैं, उनको नई नई EMPLOYMENT अपॉर्चुनिटी जनरेट करना गवर्नमेंट का मेन ऑब्जेक्टिव था। दूसरा, restoration of loss of employment during COVID nineteen pandemic. बहुत सारे लोग थे कोरोना के समय में, कोविड नाइनटीन मतलब बहुत सारे लोग थे कोरोना के समय में जिन्होंने अपनी नौकरियां खोई थी, उनको रिस्टोर करना, उनको वापस से नौकरियां देना। आपको पता है कितने लोग थे जिन्होंने नौकरियां खो दी थी कोरोना के चक्कर में, कोरोना के समय में, तो उनको रिस्टोर करना, उनको वापस से नौकरियां मिलना, ये जो था गवर्नमेंट का मेन ऑब्जेक्टिव था। तो इस इस योजना का गवर्नमेंट का ऑब्जेक्टिव था न्यू EMPLOYMENT जनरेट करना, नए नए लोगों को काम देना, फ्रेश टैलेंट को काम देना। दूसरा, restoration of loss of employment, मतलब जो भी कोविड नाइनटीन के समय में, कोरोना के समय में जितने लोगों ने अपना काम धंधा खो दिया था, यानी जितने लोग बेरोजगार हो गए थे, उनको रिस्टोर करना, उनको वापस से काम देना, ये ऑब्जेक्टिव था ताकि देश में EMPLOYMENT अपॉर्चुनिटीज बढ़े देश में, ठीक है। और कौन कौन सी योजनाएं लेके आई थी गवर्नमेंट? दूसरा, ये रिसेंट इनिशिएटिव्स है, बहुत समय नहीं हुआ, ये अभी अभी कुछ गवर्नमेंट ने कुछ योजनाएं निकाली है ताकि देश में जो है EMPLOYMENT अपॉर्चुनिटीज जनरेट कर सके गवर्नमेंट। दूसरा, बड़े ध्यान से समझना इसको। दूसरा है प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री है मतलब देश के प्रधानमंत्री के द्वारा ये योजना लाई गई है, रोजगार प्रोत्साहन योजना। रोजगार मतलब EMPLOYMENT को प्रोत्साहन करना, EMPLOYMENT को बढ़ाने के लिए, प्रोत्साहन मतलब बढ़ाने के लिए योजना लेके आई थी, ठीक है। इस योजना का भी जो मेन ऑब्जेक्टिव क्या था, न्यू EMPLOYMENT को जनरेट करना था। इस योजना का जो मेन ऑब्जेक्टिव था बेटा, वो न्यू EMPLOYMENT को जनरेट करता था। न्यू EMPLOYMENT मतलब नए टैलेंट को हायर करना, फ्रेश टैलेंट को हायर करो, जो हमारे देश की युवा पीढ़ी है, जो अभी अभी पढ़ के आई है, उनमें ज़्यादा स्किल्स है, ज़्यादा कैपेबिलिटीज़ है, नॉलेज अच्छी है, वो ज़्यादा पढ़े लिखे भी हैं, ठीक है, नई टेक्नोलॉजी से पढ़े हैं, तो वो उन फ्रेश, उन युवा पीढ़ी को हायर करना, मैं बात करूं न्यू EMPLOYMENT को जनरेट करना इसका मेन ऑब्जेक्टिव था। अब बड़े ध्यान से समझना, इसके लिए एक प्रॉपर फ्लो चार्ट लेके आई हूँ, क्या है इसके अंदर, वो ध्यान से समझ लेना, बच्चे कंफ्यूज होते हैं, एक प्रॉपर तरीके से समझा। गवर्नमेंट पता है क्या कहती है? गवर्नमेंट कहती है इंडस्ट्री वालों को, या जो भी, अगर मैं बात करूं, गवर्नमेंट कहती है जनरली इंडस्ट्रीज वगैरह को, या जो भी एम्प्लॉयर है, जो भी कंपनियां वगैरह, अगर मैं बात करूं इंडस्ट्रीज ले लेते चलो, गवर्नमेंट कहती है इंडस्ट्री वालों को कि तुम है ना न्यू EMPLOYMENT जनरेट करो, न्यू EMPLOYMENT को जनरेट करो। अभी मैं समझाऊंगी ये क्या है, ये पूरा चिट्ठा किट्टा खोलूंगी, टेंशन मत लो कि मैम आपने यहाँ पढ़ाया नहीं, सब पढ़ाऊंगी, टेंशन मत लो, एक एक लाइन बताऊंगी क्या है इसमें। अब समझ लो, पूरी कहानी समझा रही हूँ यहाँ पे, पहले कहानी समझा रही हूँ फिर मैं वहां पे चलूँ। गवर्नमेंट कहती है एक न्यू EMPLOYMENT को जनरेट करो, जो फैक्ट्रीज की जो एम्प्लॉयर्स है ना, जो मालिक है, उनको कहती है कि तुम नए नए टैलेंट को हायर करो यार, क्योंकि ये ज्यादा स्किल्ड है, युवा पीढ़ी हमारी देश के फ्रेश टैलेंट है, नया टैलेंट है, ताजा खून है, अगर मैं बात करूं गर्म खून है, मतलब ज्यादा मेहनती होते हैं लोग, समझ गए हो? कहते हैं ना इस उम्र में खून गर्म होता है, मतलब एक तरह से कैपेबिलिटी ज्यादा होती है, बोलते हैं ना कैपेबिलिटी ज्यादा है, स्किल्स भी थोड़ी ज्यादा रहती है, तो काम अच्छे से कर पाते हैं। फ्रेश टैलेंट जो नए युवा पीढ़ी है वो ज्यादा अच्छे से एक्टिव रहते हैं, एक्टिव लोग होते हैं, ठीक है। तो गवर्नमेंट कहते हैं न्यू EMPLOYMENT को जनरेट करो, नई युवा पीढ़ी है उनको फ्रेश टैलेंट को जनरेट करो, ज्यादा हायर करो। गवर्नमेंट कहती है इन फैक्ट्रीज वालों को कि इनको अगर आप जनरेट करो, अगर तुम एक नए टैलेंट को जनरेट करते हो तो हम तुम्हें फायदा देंगे। कैसे फायदा देंगे? मान लो जिस भी एम्प्लॉयर को हायर करती है ना, ये फैक्ट्रीज वाले जिस भी एम्प्लॉयर को हायर करते हैं, तो आपको पता है पी एफ दिया जाता है उनको, पी एफ दिया जाता है। तो एक बार देख लो यहाँ पे, contribution to be paid under employee provident fund, E P F मतलब एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड। तो आपको पता है जिस भी एम्प्लॉय को हायर किया जाता है तो जो भी प्रोविडेंट फंड होता है उसका एम्प्लॉय भी कुछ परसेंट कॉन्ट्रीब्यूट करता है, यानी जो उनकी सैलरी होती है ना उसका बारह परसेंट जो है एम्प्लॉय अपनी सैलरी में से कुछ कटवाता है और पी एफ में उसका अमाउंट डल जाता है। वो पी एफ का अमाउंट उसको कब मिलता है? At the time of retirement मिलता है, या अगर वो नौकरी छोड़ देता है तो उस टाइम पे उसको पी एफ का अमाउंट, उसका पैसा मिल जाता है। तो जो भी नौकरी, अगर कोई भी है, कोई भी जो जॉब करता है, आपने देखा होगा कोई भी जो जॉब करता है, जो भी नौकरी करता है, तो उसके सैलरी का कुछ पोर्शन कटता है और पी एफ में डलता है, और जितना वो कटवाता है उतना ही जो एम्प्लॉयर है, जो मालिक है कंपनी का, या जिस भी इंडस्ट्री भी जहां पे भी वो काम कर रहे हैं, जो भी मालिक है, उतना वो भी डालता है। अगर मेरा बारह परसेंट मेरी सैलरी का कट रहा है ना, तो बारह परसेंट मालिक भी डालता है उसमें, और ये जो अमाउंट इतना सारा इकट्ठा हो जाता है ना, ये उसको at the time of retirement मिलता है, या एट the time of जब वो कंपनी छोड़ देता है तो उसको वो अमाउंट तब मिलता है।
ठीक है, तो बड़े ध्यान से समझ लो। गवर्नमेंट कहती है कि अगर तुम नए टैलेंट को हायर करते हो तो जनरली क्या होता है, एम्प्लॉय जितना भी, अगर किसी भी एम्प्लॉय को हायर करते हो तो बारह परसेंट जो है एम्प्लॉय अपना पी एफ में डालता है, कटवाता है सैलरी में से, और उतना ही एम्प्लॉयर को देना पड़ता है बारह परसेंट, उतना ही एम्प्लॉयर को बारह परसेंट इसमें डालना पड़ता है। जो एम्प्लॉय बारह परसेंट डालता है वो दो तरीके से डालता है, एक होता है ई पी एफ में डालता है, ई पी एफ आता है employ provident fund three point six seven डालता है, three point six seven percent में डालता है पैसा, और दूसरा एम्प्लॉय पेंशन पेंशन स्कीम के थ्रू, ठीक है, जो कितना है eight point three three percent, eight point three three percent, इस तरीके से वो टोटल बारह परसेंट जो है डालता है। और ये जो पैसा है पूरा का पूरा हर महीने उसको मिलता रहता है, मतलब हर महीने कटता रहता है कटता रहता है। कुछ पोर्शन जो एम्प्लॉय है वो डालता है और कुछ पोर्शन जो एम्प्लॉयर है, जो मालिक है वो डालता है बारह परसेंट, और ये जो है इकट्ठा होता रहता है हर महीने हर महीने हर महीने इकट्ठा रहता है, और उसका at the time of retirement या जब वो नौकरी छोड़ता है तो उसको वो पैसा देता है। तो गवर्नमेंट अब क्या बोलती है, ये तो जनरली होता है, ये तो बेटा जनरली होता है, ठीक है, ये तो जनरली होता है, ठीक है, जिस भी किसी भी एम्प्लॉय को हायर करेगी तो ये होता है। गवर्नमेंट कहती है कि कंपनी वालों को या इंडस्ट्री वालों को कि अगर तुम, स्पेशली इंडस्ट्रीज वालों को मैं बात करूं, गवर्नमेंट कहती है इंडस्ट्रीज वालों को कि अगर तुम फ्रेश टैलेंट को हायर करते हो, नए एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज जनरेट करते हो, तो देखो भाई जो तुम बारह परसेंट डालते हो ना, जो तुम बारह परसेंट एम्प्लॉय के पी एफ अकाउंट में डालते हो डालते हो दो तरीके से डालते हो, ई पी एफ के थ्रू भी और ई पी एस के थ्रू भी, three point six seven E P F के थ्रू और eight point three three percent E P S के थ्रू ये डालते हो। तो गवर्नमेंट कहती है देखो भाई सीधी सी बात है, एम्प्लॉय अपना तो डालेगा ही डालेगा, ठीक है, और तुम जो बारह परसेंट डालते हो थ्री पॉइंट सिक्स सिक्स तो थ्री पॉइंट सिक्स सेवन तो तुम डाल लेना, बाकी का जो eight point three three percent है ना जो मेजर है वो गवर्नमेंट कहती है ये जो पैसा है ना ये हम बियर करेंगे। गवर्नमेंट कहती है ये पैसा आने वाले तीन साल तक bear by the government for for three years. Government कहती है ये पैसा, अरे ये पैसा गवर्नमेंट कहती है आने वाले तीन साल तक हम डालेंगे, आने वाले तीन साल तक जो है गवर्नमेंट कहती है ये वाला जो अमाउंट है वो हम बियर करेंगे, तुम नहीं बियर करो। तो गवर्नमेंट चाहती है कि देश में न्यू एम्प्लॉयमेंट को जनरेट करना, एक फ्रेश टैलेंट को जनरेट करना, ताकि देश में ज्यादा प्रोडक्शन हो, क्योंकि जितनी ज्यादा प्रोडक्शन होगी देश में उतना ज्यादा देश का जी डी पी बढ़ेगा, उतने ज्यादा देश में ग्रोथ और डेवलपमेंट आएगी। गवर्नमेंट मेन ये चाहती थी। तो गवर्नमेंट ने उनको एक एक उनको लालच दिया, फैक्ट्री वालों को एक लालच दिया कि भाई देखो सीधी सी बात है, बारह परसेंट एम्प्लॉय अपना डालेगा, बाकी का बारह परसेंट तुम डालोगे, तो देखो थ्री पॉइंट सिक्स सेवन तो तुम डाल देना, बाकी का जो एट पॉइंट थ्री थ्री है ना गवर्नमेंट कहती है वो खर्चा हम उठा लेंगे, वो पी एफ का जो पैसा है वो हम डालेंगे आने वाले तीन सालों तक। लेकिन एक कंडीशन ये है, हम तभी डालेंगे अगर आप एम्प्लॉयमेंट को जनरेट कर रहे हो एक अप्रैल दो हज़ार सोलह से इकतीस मार्च दो हज़ार उन्नीस तक अगर आप employment को जनरेट कर रहे हो तो उसके आने वाले तीन साल तक जो ई पी एस का अमाउंट है वो हम बियर करेंगे, हम बियर करेंगे। ये अमाउंट गवर्नमेंट कहती है हम बियर करेंगे आने वाले तीन साल तक, लेकिन शर्त यह है कि आपको इस पीरियड के अंदर फ्रेश टैलेंट को हायर करना होगा। अगर आप इकतीस मार्च दो हज़ार सॉरी यहाँ पे दो हज़ार उन्नीस आएगा बेटा, नाइनटीन, यहाँ गड़बड़ होगी, दो हज़ार उन्नीस, ठीक है। इकतीस मार्च अगर आप दो हज़ार उन्नीस तक भी हायर करते हो, लास्ट दिन भी अगर तुम हायर कर लेते हो ना, तो आने वाले तीन साल कितने हो गए, इकतीस मार्च दो हज़ार बीस, इक्कीस, बाईस, तीन साल हो गए। तो इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस तक ये जो हमारा, ये जो आपका ई पी एस का अमाउंट है ना, eight point three three percent जो अमाउंट है वो हम बियर करेंगे। गवर्नमेंट कहती है आने वाले तीन साल तक हम करेंगे, लेकिन शर्त यह है कि आपको जो हायरिंग है, फ्रेश टैलेंट को जो हायर करना है, जो न्यू employment अपॉर्चुनिटी जनरेट करनी है, वो इस पीरियड के बीच में न्यू employment अपॉर्चुनिटीज को जनरेट करना है। और आ, आने वाले तीन साल तक अगर तुम लास्ट दिन भी करते हो ना, तो भी आने वाले तीन साल, मतलब तीन साल कितना हुआ, इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस तक हम ये अमाउंट को क्या करेंगे, इस अमाउंट को eight point three three percent इस अमाउंट को हम क्या करेंगे, बियर करेंगे। बाकी पढ़ते तो और क्लियर हो जाएगा, समझते हैं। चलिए जी, तो ये योजना लॉन्च कब हुई थी, ये कब योजना आई थी, एक अप्रैल दो हज़ार सोलह को आई थी, तभी तो इस पीरियड से शुरू हो रहा है, ठीक है। Like A B R Y मतलब लाइक आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना, इस योजना का भी मेन ऑब्जेक्टिव क्या था, नए employment को जनरेट करना, न्यू employment को जनरेट करना, यानी फ्रेश टैलेंट को हायर करना। So however in this program the government कहती है the government has to bear the burden of employers E P S contribution. Government कहती है कि मैं एम्प्लॉयर्स का जो ई पी एस का बर्डन है ना eight point three three percent का, ये बियर करने के लिए तैयार हूं, ठीक है। गवर्नमेंट कहती है, इसमें क्या करती है, गवर्नमेंट बियर करती है एम्प्लॉयर्स का ई पी एस कंट्रीब्यूशन जो eight point three three percent था बारह परसेंट में से, क्योंकि थ्री पॉइंट सिक्स सेवन तो मालिक खुद करेगा बियर, बाकी का जो eight point three three percent है वो गवर्नमेंट कहती है हम बियर करने के लिए तैयार है अगर तुम न्यू टैलेंट को न्यू employment अपॉर्चुनिटी जनरेट करते हो इस पीरियड के अंदर, ठीक है। चलिए जी, कहाँ गया यार, ठीक है। वो कहती है कि एम्प्लॉय गवर्नमेंट कहती है कि मैं एम्प्लॉयर्स का जो कंट्रीब्यूशन है, ई पी एस का जो कंट्रीब्यूशन है eight point three three percent बारह परसेंट में से, वो जो है फर्स्ट थ्री इयर्स तक, आने वाले जो तीन साल तक, आने वाले तीन साल तक हम बियर करेंगे, गवर्नमेंट कहती है हम बियर करेंगे। और ये जो स्कीम ये जो स्कीम है वो सेमी स्किल्ड और स्किल्ड वर्क अनस्किल्ड वर्कर्स को ही कवर करती है, यानी ऐसे लोग जो बहुत ज्यादा पढ़े लिखे नहीं है या फिर बिल्कुल अनपढ़ है, बिल्कुल पढ़े लिखे नहीं, क्योंकि इनकी सैलरी कम होती है। अब सैलरी कम है तो पी एफ में कंट्रीब्यूशन भी कम होगा, तो ही गवर्नमेंट तीन साल तक बियर कर पा रही है। पढ़े लिखे लोगों की सैलरी ज्यादा ज्यादा सैलरी इतना ज्यादा गवर्नमेंट नहीं उठा पाएगी। ये जो सैलरी है इनकी कम होती है और इनकी सैलरी जो है पंद्रह हजार से कम ही होती है, तो गवर्नमेंट जो है ईजिली ये पी एफ का जो खर्चा आने वाले तीन साल तक उठा लेती है उनका।
एम्प्लॉयर्स का, ठीक है, ठीक है। The beneficial registered up to thirty first March दो हज़ार उन्नीस, वही बोल रहे हैं कि जो भी आप फ्रेश टैलेंट को हायर कर रहे हो वो एक अप्रैल दो हज़ार सोलह से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार उन्नीस तक आप कर लो, ये पीरियड अगर आप हायर करते हो नए टैलेंट को, will continue to receive the benefit for the three years from the date of registration under the scheme that is up to thirty first March दो हज़ार बाईस। कह रही है कि आप अगर इस पीरियड तक हायर करते हो ना, जिस भी दिन हायर किया उससे अगले तीन साल तक, मान लो let's say उस एम्प्लॉय को हायर किया हमने एक अप्रैल दो हज़ार सतारह में, मान लो दो हज़ार सतारह में किया, तो आने वाले तीन साल कौन से हो गए, ठीक है, आने वाले तीन साल तक वो करेंगे, ठीक है जी, समझ गए। अगर आप उन्नीस में हायर करते हो, मान लो इकतीस मार्च दो हज़ार उन्नीस में भी हुए ना, तो तो भी देख लो आने वाले तीन साल कितने हुए, इकतीस मार्च दो हज़ार बीस, इक्कीस, बाईस, तीन साल, मतलब इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस तक गवर्नमेंट एक खर्चा उठाएगी। अगर आपने एक अप्रैल दो हज़ार सतारह में किया तो सतारह, अठारह, उन्नीस, बीस, एक अप्रैल दो हज़ार बीस तक गवर्नमेंट एक पी एफ का जो खर्चा उठाएगी, ठीक है, वो वाला एम्प्लॉयर्स का जो कॉन्ट्रीब्यूशन है ई पी एस में जो eight point three three percent वाला, वो खर्चा गवर्नमेंट उठाएगी। बाकी का जो थ्री पॉइंट सिक्स सेवन था ना, जो बाकी का बाकी का जो बेटा थ्री पॉइंट सिक्स सेवन है वो तो एम्प्लॉयर ही उठाएगा, ये वाला पोर्शन जो है गवर्नमेंट उठाने के लिए तैयार है, वही बात कर, ठीक है। एम आई क्लियर? यही मैं समझा रही थी आपको और कुछ भी नहीं। यही बोला हुआ है कि अगर लास्ट दिन भी हम वो लेते हैं ना तो भी मान लो इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस तक गवर्नमेंट उठाने के लिए तैयार है। बस यही है कि इस पीरियड में ही हायरिंग होनी चाहिए, ठीक है। चलिए, ऑब्जेक्टिव था नए नए फ्रेश टैलेंट को ताकि देश में हायर किया जा सके, ताकि देश में प्रोडक्शन बढ़े, जी डी पी बढ़े और देश में ग्रोथ हो सके। थोड़ा ज्यादा लग गया ना टाइम, चलिए कोई नहीं। नेक्स्ट क्या, नेक्स्ट पॉइंट क्या है, फटाफट से देखिए। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण रोजगार अभियान, गवर्नमेंट एक अभियान लेके आई थी, प्रधानमंत्री के द्वारा लेके आया गया था, गरीबों के लिए लेके आया गया था, गरीबों का कल्याण करने के लिए, ताकि उनको एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज मिले, रोजगार मिले, उसके लिए एक अभियान लेके आई थी। एक सौ पच्चीस दिनों का अभियान था, एक सौ पच्चीस दिनों का अभियान था गवर्नमेंट लेके आई थी, जो हमारे देश के प्रधानमंत्री के द्वारा लेके आया गया था अभियान। कब लेके आया था? बीस जून दो हज़ार बीस में लाया गया था, कोरोना के समय में ये अभियान लेके आई थी। मेन ऑब्जेक्टिव क्या था, मिशन क्या था इनका? मिशन था the issue of returning migrant workers and similarly affected rural population by COVID nineteen pandemic. देखो बहुत सारे लोग थे, उनका मेन ऑब्जेक्टिव क्या था? रिटर्निंग माइग्रेंट वर्कर्स को काम देना। देखो एक बात, कोरोना के टाइम में क्या हुआ था, बहुत सारे जो लोग हैं जनरली क्या होता है, शहरों में लोग काम करने जाते हैं, लेकिन कोरोना आ गया था तो हर कोई क्या हो गया था, अपने घरों में आ गया था। रूरल एरियाज में बहुत सारे गांवों के लोग जो है शहरों में कामों की तलाश में जाते हैं, लेकिन कोरोना के चक्कर में उनको घर आना पड़ा, वापस आना पड़ा, अपने गांवों में आना पड़ा। तो कितने रिटर्निंग मतलब जो अपने वापस आ गए, वापस रिटर्न हो गए, जो माइग्रेंट हुए थे, माइग्रेंट वर्कर थे, वो कामों की तलाश के लिए बाहर गए थे, ठीक है, शहरों में गए थे लेकिन उनको वापस आना पड़ा, नौकरियां छूट गई उनकी, उनको काम देना गवर्नमेंट का ये ऑब्जेक्टिव था। जो कोरोना के टाइम में कितने लोग जो है माइग्रेट हो, पहले जो माइग्रेट होते थे शहरों में जाते थे काम के लिए, अब लेकिन वो रिटर्न आ गए, वापस आ गए गांवों में, अब काम नहीं उनके पास, उनको काम देना। और बहुत से जो लोग गांवों के लोग हैं जो जिन्होंने बहुत सा कोविड नाइनटीन के टाइम में, कोरोना के समय में नौकरियां नहीं थी उनके पास, कोई काम धंधा नहीं था, उनको उनको काम देना, उनको एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करना, ठीक है। तो a multi prong strategy was launch, ठीक है, मतलब बहुत सारी स्ट्रैटेजीज करी गवर्नमेंट ने, ठीक है जी, मल्टीपल मतलब मल्टीपल स्ट्रैटेजीज गवर्नमेंट ने करी। और क्या प्रोवाइड करना, इमीडिएट एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करना उनको। जो लोग गांवों के पीड़ित लोग थे जिन्होंने बहुत सा नो काम नहीं है उनके पास कोरोना के समय में, ठीक है जी। दूसरे वो लोग जो कोरोना के समय में वापस अपने गांवों में आ गए थे, जनरली काम नहीं है, रिटर्न हो गए थे, रिटर्निंग माइग्रेट वर्कर्स, उनको एक इमीडिएट उससे टाइम मतलब इमीडिएट एम्प्लॉयमेंट जितनी जल्दी हो सके उनको एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करना इनका मेन ऑब्जेक्टिव था, ताकि वो अपना लाइवलीहुड कर सके, ठीक है जी। And livelihood opportunities to the distress. Distress का मतलब क्या है? स्ट्रेस मतलब बहुत ज्यादा परेशान थे लोग, उनको डिस्ट्रेस करना, उनका परेशानी को खत्म करो, उनको एक इमीडिएट एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करो ताकि वो अपना लाइवलीहुड कर सके, समझ गए, उनको लाइवलीहुड कर सके, अपना सर्वाइवल कर सके, उनको एक इमीडिएट एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी जनरेट करना ही इस अभियान का ऑब्जेक्टिव था। एक सौ पच्चीस दिनों का अभियान गवर्नमेंट ने निकाला। चलिए जी, नेक्स्ट क्या है आपका, दीनदयाल अंत्योदय योजना। ये तो पढ़ा पड़ा था, क्या था ये, क्या था ये दीनदयाल अंत्योदय योजना? ये था ना नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन को भी दीनदयाल अंटा योजना, अंटा अंत्योदय योजना बोलते हैं ये, लेकिन गांवों के लिए होती थी। इसका एक और नेम, मतलब इसको रिप्लेस कर दिया गया था इससे, ठीक है जी। अब ये जो है ना, ये जो गवर्नमेंट ने निकाली एक नई पॉलिसी, एक नई योजना, ये जो गवर्नमेंट ने एक नई योजना निकाली ना, वो नेशनल रूरल नहीं अर्बन है, नेशनल अर्बन लाइवलीहुड मिशन, जैसे इसको हम बोलते हैं डे नुल्म, डे मतलब दीनदयाल अंत्योदय योजना, national urban livelihood mission. Main objective क्या था? अर्बन एरियाज में एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी जनरेट करना ताकि लोग अपना लाइवलीहुड कर सके, सर्वाइवल कर सके। तो मेन ऑब्जेक्टिव यहाँ पे क्या था? गरीबी को खत्म करना। शहरों में जो लोग अनएम्प्लॉयड है, शहरों में लोग बहुत से लोग बेरोजगार है, काम धंधा नहीं है, उनको गरीबी खत्म करना, उनको एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करना, उनके पास पैसा आएगा तो गरीबी खत्म होगी, ठीक है जी। और क्या ऑब्जेक्टिव था? सेल्फ एम्प्लॉयमेंट को जनरेट करना। रूरल वाले में तो क्या था, खाली सेल्फ एम्प्लॉयमेंट जनरेट करना नब्बे लाख लोगों को। यहाँ पे सेल्फ एम्प्लॉयमेंट तो जनरेट करना था ही, यानी ये लोगों को लोन वगैरह देते थे, बहुत ही कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे गवर्नमेंट प्रोवाइड करती थी ताकि लोग अपना कोई छोटा मोटा बिजनेस खोल सके और सेल्फ एम्प्लॉयड हो सके। सेल्फ एम्प्लॉयमेंट तो था ही क्रिएट करना, इसके साथ साथ क्या था, स्किल्ड वेज एम्प्लॉयमेंट को भी जनरेट करना। स्किल्ड मतलब पढ़े लिखे लोगों को एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज जनरेट करना ताकि वो वेजेस वगैरह कमा सके। पढ़े लिखे लोगों को, वर्कर्स को एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज जनरेट करना, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज देना ताकि वो वेजेस वगैरह कमा वेजेस वगैरह कमा सके, ये भी इसका मेन ऑब्जेक्टिव था। याद रख लेना, अलग अलग है। वो नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन था, जिसमें सिर्फ सेल्फ EMPLOYMENT क्रिएट करना था। ये अर्बन वाला है, नेशनल अर्बन लाइवलीहुड मिशन, उसके नाम आगे है दीनदयाल अंटा योग्य अंटा योद्धा योजना। ये अर्बन एरियाज में EMPLOYMENT अपॉर्चुनिटी जनरेट करना है। दो ऑब्जेक्टिव है, सेल्फ EMPLOYMENT क्रिएट करना और दूसरा क्या था, स्किल्ड वेज EMPLOYMENT अपॉर्चुनिटीज को जनरेट करना, यानी स्किल्ड लोगों को EMPLOYMENT अपॉर्चुनिटीज देना ताकि वो वेजेस वगैरह कमा सके। ये इनका ऑब्जेक्टिव था। चलिए जी, एक ये रह गया, उसके बाद अच्छा दो रह गए भाई, उसके बाद startup India make in India, ये तो आप कर ही लोगे, make in India startup India. चलिए जी एक बार ये भी पढ़ लेते क्या है। नेक्स्ट है प्रधानमंत्री मुद्रा योजना। क्या है, इसको शॉर्ट लिख देते हैं प्रधानमंत्री मुद्रा योजना, ये आप अपने आप देख लेना। प्रधानमंत्री के द्वारा ये योजना निकाली गई। मुद्रा क्या है, मुद्रा का फुल फॉर्म यहाँ देख लो, मैं आपके लिए लेके आई हूँ स्पेशली। मुद्रा योजना, मुद्रा योजना का मतलब है, मुद्रा की फुल फॉर्म है माइक्रो यूनिट डेवलपमेंट। ये देखो, micro unit development and refinance agency. Micro, micro का मतलब क्या, स्मॉल यूनिट्स को डेवलप करना। इनका मेन ऑब्जेक्टिव था जो छोटे छोटे बिजनेस है उनको डेवलप करना। और वो कैसे डेवलप होंगे, अगर उनको रीफाइनेंस किया जाए, यानी उनको पैसा प्रोवाइड करो, उनको लोन वगैरह प्रोवाइड करो, कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे उनको फाइनेंस प्रोवाइड करो, पैसा प्रोवाइड करो, ताकि जो छोटे छोटे बिजनेस है हमारे देश के वो क्या हो सके, डेवलप कर सके। ये उनका ऑब्जेक्टिव था। मुद्रा योजना, मुद्रा योजना का मतलब है जो हमारे देश के छोटे छोटे बिजनेस है उनको डेवलप करने के लिए गवर्नमेंट क्या प्रोवाइड करे, उनको फाइनेंस प्रोवाइड करे, पैसा प्रोवाइड करे, ताकि वो छोटा मोटा कोई बिजनेस खोल सके, ठीक है, और छोटे छोटे जो बिजनेस है वो क्या हो सके, डेवलप हो सके हमारे देश में, ठीक है। गवर्नमेंट ने बोला कि इन इन छोटे छोटे बिजनेस को, इन माइक्रो यूनिट्स को जो है डेवलप करने के लिए उनको पैसा दो, लोन दो। गवर्नमेंट ने बोला, वो भी कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे। अब बात यह थी कि इनको लोन देता कौन है, तो बहुत सारे इंस्टीट्यूट से जो हम बात करेंगे जिनको लोन देते हैं, तो एक बार देख लेते हैं। This scheme किसने लॉन्च करी थी, हमारे देश के ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर के द्वारा ये स्कीम लाई गई थी। कब लाई गई थी, अप्रैल आठ दो हज़ार पच्चीस दो हज़ार पंद्रह में लाई गई थी, ठीक है, अप्रैल आठ दो हज़ार पंद्रह में लाई गई थी। और उनको लोन दिया जाता था। इस स्कीम में क्या होता था, जो छोटे छोटे बिजनेस है ना उनको गवर्नमेंट क्या प्रोवाइड करती थी, लोन वगैरह प्रोवाइड करती थी बहुत ही कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे। लोन की लिमिट क्या थी, कितने तक का लोन दिया जाता था, up to ten lakh rupees तक का लोन दिया जाता था। किनको लोन दिया जाता, कोई भी जो नॉन कॉर्पोरेट मतलब कंपनियां नहीं है, छोटे छोटे बिजनेस, जो छोटे छोटे बिजनेस है, स्मॉल या फिर माइक्रो एंटरप्राइज, जो छोटे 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 बिजनेस है उनको लोन वगैरह प्रोवाइड किया जाता था, बहुत ही कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे प्रोवाइड किया जाता था। लोन की लिमिट क्या थी, up to ten lakh rupees. अब गवर्नमेंट ने तो बोल दिया लोन प्रोवाइड करो, लोन गवर्नमेंट तो नहीं प्रोवाइड करेगी, लोन कौन प्रोवाइड करता है, तो जो लोन है वो किसके द्वारा दिया जाता था, कमर्शियल बैंक्स के द्वारा, यानी एस बी आई वगैरह हो गए इनके द्वारा, पी एन बी वगैरह, रीजनल रूरल बैंक्स के द्वारा, small finance banks, small amount of, ये ऐसा बैंक है जो स्मॉल अमाउंट ऑफ मनी को फाइनेंस करती है, फाइनेंस मतलब पैसा देती है, जो स्मॉल अमाउंट ऑफ पैसा प्रोवाइड करती है इन छोटे छोटे एंटरप्राइजेस को ताकि वो डेवलप हो सके, ठीक है। नेक्स्ट है नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज के द्वारा जो है लोन वगैरह प्रोवाइड किया जाता था इन छोटे छोटे बिजनेस को, इन छोटे छोटे एंटरप्राइजेस को, ताकि ये क्या हो सके, डेवलप हो सके।
क्लियर है। और कितने तक का लोन दिया जाता था? Up to ten lakh rupees तक का जो है मैक्सिमम लिमिट क्या थी, up to ten lakh rupees तक का लोन दिया जाता था। और कब आई थी? आठ अप्रैल दो हज़ार पंद्रह में, आठ अप्रैल दो हज़ार पंद्रह। चलिए जी, एक ये रह गया, उसके बाद तो बस make in India, startup India, बस जल्दी से चैप्टर को खत्म करते हैं। देखो मैं मानती हूँ जा रहा है लंबा, बट मैं आपको एक एक चीज करा रही हूँ, ऐसा नहीं कि मैंने आपको कुछ छुड़वा दिया, हर एक टॉपिक मैं कवर कर रही हूँ, ठीक है, ठीक है। चलिए जी, नेक्स्ट क्या है बेटा आपका? और नेक्स्ट है प्रधानमंत्री कुशल विकास योजना, जो कि दो हज़ार पंद्रह में गवर्नमेंट लेके आई थी। अब ये ऐसी योजना है जो किसके द्वारा लाया गया है? देश के प्रधानमंत्री के द्वारा लाया गया, ठीक है। इसमें होता क्या, ऐसी योजना है कुशल विकास। कुशल विकास का मतलब है लोगों में स्किल डेवलप हो, जो हमारे देश की युवा पीढ़ी है, यंगस्टर्स है, जो हमारे देश का फ्रेश टैलेंट है, हमारे देश की जो युवा पीढ़ी है उनमें स्किल डेवलप हो। तो गवर्नमेंट पता क्या लेके आई थी? गवर्नमेंट ने बोला जो बच्चे टेंथ पास आउट है, गवर्नमेंट ने बहुत सारे कोर्सेज निकाले इंडस्ट्री से रिलेटेड, पता नहीं बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज निकाले, ठीक है। और जो बच्चे टेंथ पास आउट है वो इन इन कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है जी। इन कोर्सेज में उनको प्रॉपर ट्रेन किया जाता है, उनके स्किल्स वगैरह डेवलप करे जाते हैं, एक प्रॉपर ट्रेनिंग होता है, एक सेशंस होता है जिसमें उनको काम वगैरह सब कुछ सिखाया जाता है, ट्रेनिंग वगैरह दी जाती है। ट्रेनिंग खत्म होने के बाद उनको एक सर्टिफिकेट दिया जाता है। ये आप देख पा रहे हो, एक तरह का सर्टिफिकेट होता है, ठीक है, ठीक है, सर्टिफिकेट होता है। देखो बेसिकली क्या है, गवर्नमेंट बहुत सारे कोर्सेज लेके आती है, जो टेंथ पास आउट का बच्चा है वो इन कोर्सेज को ज्वाइन कर सकता है, और बहुत ज्यादा ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होती है, फ्री ऑफ कॉस्ट में, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई पैसा नहीं लेती गवर्नमेंट इन कोर्सेज के लिए, ठीक है, फ्री में उनको कोर्सेज दिए जाते हैं। इवन गवर्नमेंट तो पैसे देती है उनको, लगभग कुछ आठ हजार के कुछ करीबन उनको कुछ पैसा मिलता है, और कुछ इंश्योरेंस वगैरह भी दिया जाता है बच्चों को, लोगों को कि अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए उनको इंश्योरेंस वगैरह भी दिया जाता है, ताकि लोग ये कोर्सेज को ज्वाइन करें जिससे उनकी स्किल्स बढ़े। कुशल, कुशल क्या है, कुशल विकास का मतलब क्या है, उनके लिए स्किल्स बढ़े। बाहर गवर्नमेंट चाहती थी स्किल इंडिया को क्रिएट करना, लोगों में स्किल्स बढ़े, उनको ट्रेनिंग वगैरह देती थी इन कोर्सेज में, ठीक है, ताकि लोगों के स्किल्स बढ़े, क्योंकि जितने ज्यादा उनमें स्किल्स बढ़ेंगे देश में वो उतना ज्यादा प्रोडक्शन में कंट्रीब्यूट कर पाएंगे, जितनी ज्यादा प्रोडक्शन होगी देश में उतना ज्यादा जी डी पी बढ़ेगा और उतना ज्यादा हमारे देश का, उतना ज्यादा हमारा देश ग्रो करेगा। तो गवर्नमेंट क्या ये कोर्सेज लेके आई, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में कोर्सेज लेके आए। टेंथ क्लास के बाद के बच्चे जो हैं उनको ज्वाइन कर सकते थे, प्रॉपर ट्रेनिंग दी जाती थी, प्रॉपर सेशंस होता था उनके लिए, ठीक है। और ट्रेनिंग खत्म होने के बाद, मतलब वो कोर्स खत्म होने के बाद उनको एक सर्टिफिकेट दिया जाता था। और ये सर्टिफिकेट कोई ऐसा वैसा सर्टिफिकेट नहीं होता था, बहुत बढ़िया सर्टिफिकेट है। इस सर्टिफिकेट के थ्रू जो भी पर्सन ने वो कोर्स कर लिया, कोई भी बच्चे ने वो कोर्स कंप्लीट कर लिया, उसको सर्टिफिकेट मिल गया, उस सर्टिफिकेट के थ्रू वो किसी भी गवर्नमेंट जॉब में नौकरी कर सकता है, किसी भी प्राइवेट सेक्टर में नौकरी कर सकता है। इवन सिर्फ इतना नहीं, सिर्फ भारत में नहीं, बाहर की कंट्रीज में भी अगर वो जाना चाहता है, नौकरी करना चाहता है, तो ये सर्टिफिकेट वहां पे भी वैलिड है। सिर्फ हमारे देश में वैलिड नहीं है सर्टिफिकेट, बाहर की कंट्रीज में भी वैलिड है। तो ये कोई छोटा मोटा सर्टिफिकेट नहीं है, बहुत बड़े स्केल का सर्टिफिकेट है कि सिर्फ भारत में नहीं, बाहर की कंट्रीज में भी अगर वो इंसान नौकरी करना चाहता है तो उस सर्टिफिकेट के थ्रू उसको कोई ना कोई नौकरी मिल जाती है।
अच्छी नौकरी मिल जाती, अच्छी तनख्वाह पे मिल जाती, ठीक है। तो यही है बेटा। तो एक बार पढ़ लेते हैं क्या है। So this is the flagship, ये ऐसी स्कीम है, scheme of ministry of skill development and entrepreneur. तो अगर आप देख पाओगे एंटरप्रेन्योर, तो अगर आप ये गूगल कर लोगे ना तो आपको एक फॉर्म ढंग से दिख जाएगा, मे बी आपको ब्लर दिखे यहाँ पे, गूगल कर लेना P M K V Y Pradhan Mantri Kushal Vikas Yojana certificate करके आप सर्च कर लेना, आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप देख रहे हो ये जो ये जो अगर मैं बात करूं, ये जो स्कीम है किसके द्वारा लाई गई है, ये मिनिस्ट्री ऑफ, ये लिखा हुआ है ministry of skill development and entrepreneurship के द्वारा लाई गई है। और किसके द्वारा इंप्लीमेंट किया गया है, national skill development corporation N S D C, ये लिखा हुआ है N S D C, national skill development corporation के द्वारा ये जो है, ये जो अगर मैं बात करूं ये जो योजना इंप्लीमेंट करी गई है, आप सर्टिफिकेट में भी देख पा रहे होगे उसको। मेन ऑब्जेक्टिव क्या था, लोगों में स्किल्स डेवलप करना, कोर्सेज वगैरह करवाए जाते थे, बच्चे जो हैं इस कोर्स को ज्वाइन करें ताकि बच्चों में स्किल्स एनहांस हो, बड़े स्किल्स, स्किल्स एनहांस हो, स्किल इंडिया क्रिएट करना था, स्किल भारत बनाना था हमें, ठीक है, कुशल भारत, कुशल स्किल्स इंक्रीज हो, तो ये सर्टिफिकेट दिया जाता था। तो ये जो स्किल सर्टिफिकेट, स्किल क्यों बोला गया, ताकि बच्चों में स्किल्स बढ़े, वो कोर्स वगैरह ज्वाइन करते थे, उसके बाद उनको ये सर्टिफिकेट दिया जाता। Skill certification scheme is enable Indian youth to take up uh, to take up industry relevant skills training at free of cost. तो बेसिकली क्या होता था, ये ये कोर्स वगैरह जो है बच्चे जो है ज्वाइन कर सकते थे, ठीक है जी, और जिससे उनको एक स्किल ट्रेनिंग दी जाती थी, मतलब स्किल्स एनहांस होते थे उनसे उन बच्चों के, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट में उनको दिया जाता था, और उसके बाद उनको एक सर्टिफिकेट भी दिया जाता था, वो कोर्स करने के बाद उनको ये सर्टिफिकेट भी दिया जाता, ठीक है। और ये हेल्प क्या करता है, ये सर्टिफिकेट उनके लिए क्यों इतना ज्यादा हेल्पफुल है, that will help them to get a government job, किसी भी गवर्नमेंट जॉब अगर उनको करनी है या कोई प्राइवेट जॉब करनी है, and help in securing a better livelihood, एक अच्छा लाइवलीहुड, एक अच्छा सर्वाइवल कर पाएंगे, अच्छी नौकरी मिलेगी, अच्छा पैसा कमा पाएंगे और अपना एक अच्छा सर्वाइवल कर पाएंगे इस सर्टिफिकेट के थ्रू। इस सर्टिफिकेट के थ्रू उनको अच्छी नौकरी मिलेगी, अच्छा पैसा कमाएंगे और अपना सर्वाइवल कर पाएंगे। तो आसान भाषा में अगर मैं बात करूँ, गवर्नमेंट क्या करती है, बहुत सारे कोर्सेज लाती है, इंडस्ट्रीज वगैरह से रिलेटेड हो गए, ठीक है, टेक्नोलॉजी, मतलब बहुत सारे कोर्सेज लाती है, बच्चे जो है ज्वाइन कर सकते हैं इन कोर्सेज को, फ्री ऑफ कॉस्ट में ज्वाइन, फ्री ऑफ कॉस्ट में होता है, कोई पैसा नहीं लेती गवर्नमेंट, बल्कि पैसा देती है, कुछ आठ एक हज़ार के पास आसपास होता है, कुछ इंश्योरेंस भी देती है, ठीक है, ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोग ज्वाइन करें, ताकि लोगों में स्किल्स बढ़े। खत्म होने के बाद कोर्स उनको एक सर्टिफिकेट दिया जाता है, सर्टिफिकेट का यूज़ करके वो कोई भी नौकरी कर सकते हैं, किसी सरकारी डिपार्टमेंट में गवर्नमेंट जॉब या फिर कोई प्राइवेट जॉब कर सकते हैं, इवन बाहर की कंट्रीज में भी इस सर्टिफिकेट के थ्रू वो नौकरी कर सकते हैं, ताकि अपना एक बेटर सर्वाइवल कर सके वो, ठीक है। चलिए जी, लास्ट टॉपिक, तो हाँ, रिलैक्स, लास्ट टॉपिक। चलिए जी, मेक इन इंडिया और स्टार्टअप इंडिया, ये गवर्नमेंट लेके आई थी make in India. Make India मतलब अपने भारत में बनाओ, बाहर की कंट्री से मत खरीदो, अपने देश में बनाओ ताकि हमारे देश में प्रोडक्शन बढ़े, हमारे देश के लोगों को काम मिले, ताकि हमारे देश में एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज जनरेट हो। मेक इन इंडिया, अपने देश में बनाओ, बाहर की कंट्री से मत खरीदो। स्टार्टअप इंडिया, अपने देश में स्टार्टअप खोलो, नई नई कंपनियां हमारे देश में खोलो। आपने तो अब सुना ही होगा शार्क टैंक में, है ना, स्टार्टअप्स खुलने लगे, बहुत खुले हमारे देश में स्टार्टअप्स खुलने लगे, हमारे देश में लोग अपनी छोटी मोटी इंडस्ट्री कंपनियां वगैरह लोग खोलने लगे, अपने देश में स्टार्टअप्स खोलने लगे। और आज के टाइम में कितने स्टार्टअप्स हैं जो बहुत ज्यादा हाई स्केल पे बहुत प्रॉफिट कमा रहे हैं, मिलियनियर बिलियनियर कंपनीज बन चुकी है जो स्टार्टअप थे, लेकिन आज वो इतने लार्ज स्केल पे बिजनेस कर रही है। तो स्टार्टअप्स खोलो हमारे देश में, इससे होगा क्या, एक तो जो इंसान अपना स्टार्टअप खोलेगा, अपना बिजनेस खोलेगा, वो सेल्फ एम्प्लॉयड होगा, खुद का एक स्टार्टअप खोल रहा है तो खुद तो एम्प्लॉयड होगा, प्लस वो कंपनी खोली उसने तो कितने सारे लोगों को हायर करेगा, तो कितने सारे लोगों को एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज जनरेट होगी, तो इससे देश में एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज भी जनरेट होगी। ठीक है, तो गवर्नमेंट इसलिए कहती है मेक इन इंडिया। तो मेक इन इंडिया और स्टार्टअप इंडिया दो मिशनरी स्कीम्स थे जो लॉन्च कब हुए थे हमारे देश में, गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च किए गए। अभी कुछ सालों में इसको लॉन्च किया गया। कब लॉन्च किया? सितंबर पच्चीस दो हजार चौबीस दो हजार चौदह में। मैं बारी बारी चौबीस बोल देती हूँ, दो हजार चौदह में, पच्चीस सितंबर दो हज़ार चौदह में जो है इसको आ, क्या कहते हैं, लॉन्च किया गया। मेक इन इंडिया का मेन ऑब्जेक्टिव क्या था कि अपने देश में प्रोडक्शन करो, अपने देश में प्रोडक्शन करो, अपने देश में प्रोडक्शन करेंगे तो हमारे देश में प्रोडक्शन होगी तो कितने सारे लोगों को एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज मिलेगी। दूसरा, स्टार्टअप इंडिया मतलब अपने देश में नए नए स्टार्टअप्स लेके आओ। तो इससे होगा क्या, अब मैं अपना बिजनेस खोल रही हूँ, स्टार्टअप कर रही हूँ, कंपनी खोल रही हूँ, तो खुद तो एम्प्लॉयड होगी, अब बहुत सारे लोगों को हायर करूंगी तो कितने सारे लोगों को एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज देश में मिलेगी। तो स्टार्टअप करो। सो स्टार्टअप इंडिया एक अलग फ्लैगशिप, ये ऐसा इनिशिएटिव जो गवर्नमेंट ने लिया to explore entrepreneurial skills in the country. बहुत सारे लोग हैं जिनमें एक बिजनेस रिलेटेड स्किल्स है, वो एक बिजनेस कर सकते हैं, तो लोगों को बोला अपना खुद का एक बिजनेस खोलो, खुद का एक स्टार्टअप वगैरह खोलो। इससे होगा क्या, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी जनरेट होगी, हमारे देश में सेल्फ एम्प्लॉयमेंट होगा। एक तो जो बंदा खुद का बिजनेस खोल रहा है खुद तो एम्प्लॉयड होगा, एंड और क्या होगा, opportunities of employment for other, दूसरों को भी एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज मिलेगी, क्योंकि मैंने खुद का एक कंपनी खोली तो खुद तो एम्प्लॉयड हुई हूं, अब कितने सारे वर्कर्स, कितने सारे लोगों को मैं हायर करूंगा, तो कितनी ज्यादा हमारे देश में एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज जनरेट होगी। तो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट भी होगा और दूसरे लोगों को भी एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज मिलेगी। तो यही है मेक इन इंडिया, अपने देश में बनाओ, बाहर की कंट्री से ना खरीदो, खुद के देश में प्रोडक्शन करो, खुद के देश में एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज बढ़ेगी इससे। स्टार्टअप इंडिया, अपने देश में स्टार्टअप्स खोलो, बिजनेस खोलो, तो खुद तो सेल्फ एम्प्लॉयड होगे और कितने लोगों को काम मिलेगा। तो लो जी, बस यही हमारा चैप्टर समाप्त होता है। फटाफट से देख लीजिए, ये सारे टॉपिक्स हमने बहुत ही बेहतरीन तरीके से कर लिया है। तो बस आपसे यही शुक्रिया लूंगी, बहुत बहुत शुक्रिया लास्ट तक बने रहने के लिए, इतना सारा प्यार देने के लिए। ठीक है, बस ऐसे ही पढ़ते रहो, मुस्कुराते रहो, खुश रहो। Love you all.